Hello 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 hello, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Ummeed NEET बैच के अंदर और competition wallah चैनल पे। मेरा नाम है तनुज बंसल और आप आज देखने वाले हैं चैप्टर वन शॉट सेमीकंडक्टर्स, आपका ट्वेल्थ क्लास के सिलेबस का लास्ट चैप्टर, या फिर हम कहें कि नीट की पूरी पूरी नीट की प्रिपरेशन का आपका लास्ट चैप्टर है, जिसको आज हम वन शॉट में खत्म करेंगे। तो जल्दी से भाई हेलो बोल के, दिल बना के, थम्स अप बना के बता दो कि आप लोग आ गए हो, और ये भी बता दो कि क्या आप लोगों को मेरी आवाज सुनाई दे रही है अच्छे से। जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ। Good evening, good evening, good evening, good evening, good evening. Sir basic से, बिल्कुल भैया बेसिक से पढ़ाया जाएगा, बिल्कुल बेसिक से पढ़ाया जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। हाँ बेसिक से ही पढ़ाया जाएगा, कोई परेशानी नहीं। जी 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 जी, hello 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 hello. <coughs> एक कह रहा है दस घंटे से कम ना पढ़ाएँ। अरे भैया चैप्टर अगर दस घंटे का होगा तो दस घंटे पढ़ाएँगे ना, फालतू में दस घंटे थोड़ी पढ़ाएँगे। फाइनली सर आप आ गए। जी हाँ बिल्कुल हम आ गए यार, गए हुए थे लेकिन अब आ गए। चलो चलिए भाई करते हैं शुरुआत आज के इस धुआंधार लेक्चर की। नाम है सेमीकंडक्टर्स और मेरा नाम है तनुज बंसल। और चैप्टर में हम करने क्या वाले हैं एक बार देख लेते हैं। इंट्रिंसिक एंड एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर्स के बारे में बात करेंगे, पीएन जंक्शन उसकी बायसिंग के बारे में देखेंगे, रेक्टिफायर्स को डिस्कस करेंगे, रेक्टिफायर्स क्या होते हैं, स्पेशल पर्पस डायोड्स एक ऐसे डायोड जिनका स्पेशल पर्पस होता है, कौन कौन से, जीनर डायोड आ जाता है इसके अंदर, एलईडी आ जाती है, फोटो डायोड आ जाता है, सोलर सेल आ जाते हैं। फिर बात करेंगे ट्रांजिस्टर की और उसके बाद बात करेंगे लॉजिक गेट्स की। तो ये हमारे आज के यहाँ पे टॉपिक्स रहने वाले हैं घूम फिर के। जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ। तो क्या हम शुरुआत करें, क्या हम शुरुआत करें? बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। तो चलिए भाई करते हैं शुरुआत। वॉइस लो आ रही है, वॉइस वॉइस लो आ रही है क्या भाई? देखो एक बार वॉइस थोड़ी सी लो है क्या? Hello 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 hello. चलो भाई शुरू करते हैं।
हैं हम वॉइस को। चलो भाई, हाँ जी भाई, सेमीकंडक्टर्स, सेमीकंडक्टर्स होते क्या हैं भाई? सेमीकंडक्टर्स वो मटेरियल्स हैं जिनकी कंडक्टिविटी कंडक्टर्स और इंसुलेटर्स के बीच में आती है भाई। इनकी जो कंडक्टिविटी है वो कंडक्टर्स और इंसुलेटर्स के बीच में आती है, ना कंडक्टिविटी बहुत कम ना कंडक्टिविटी बहुत ज्यादा। कंडक्टर्स की कंडक्टिविटी बहुत ज्यादा होती है, चार्ज को अच्छे से कंडक्ट करते हैं, इंसुलेटर्स बिल्कुल नहीं करते, तो ये उनके बीच में आ जाते हैं भाई, ठीक है जी, इनके बीच में आ जाते हैं। कंट्रोल्ड फ्लो होता है चार्ज कैरियर्स का। जी हाँ, यहां पे चार्ज कैरियर्स यानी कि इलेक्ट्रॉन्स एंड होल्स होते हैं, इसके अंदर charge carriers electrons and holes होते हैं, उनका कंट्रोल्ड फ्लो होता है। कंट्रोल्ड फ्लो का मतलब कि हम अपने तरीके से कंट्रोल कर सकते हैं उसको, यानी कि कंडक्टर के अंदर तो देखो बहुत सारे फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं भाई, ठीक है जी, बहुत सारे चार्ज कैरियर्स होते हैं, उनको हम कंट्रोल नहीं कर सकते, बहुत ज्यादा मात्रा में होते हैं, लेकिन semiconductor के अंदर जो है हम उसको कंट्रोल कर सकते हैं भाई। क्या कर सकते हैं? कंट्रोल कर सकते हैं। Semiconductors are generally elements having four valence electrons, इनके अंदर चार वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, जनरली वो होते हैं जैसे सिलिकॉन हो गया, जर्मेनियम हो गया, इसके अंदर आपको चार वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स देखने को मिलेंगे। जैसे सिलिकॉन का अगर एटॉमिक नंबर आप देखोगे तो ये 14 होगा भाई, एटॉमिक नंबर इसका क्या है 14, तो इसके हिसाब से इसकी आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख सकते हो। फर्स्ट में 2 होंगे, सेकंड में 8 होंगे और 3 में 4 होंगे भाई। ठीक है जी, वन एस टू ये हमारे पास बन जाएगा वन एस टू, ये हमारे पास बनेगा two S two, two P six और यहां पे बनेगा three S two, three P two. तो इसके आउटर मोस्ट शेल में चार इलेक्ट्रॉन्स होंगे, जिसकी वजह से ये बॉन्डिंग स्टेट में आएगा या दूसरे के साथ बॉन्ड बनाएगा भाई। ठीक है जी, चलिए अब आते हैं आगे, एनर्जी बैंड डायग्राम। अब सेमीकंडक्टर्स के अंदर जो एनर्जी बैंड बनते हैं या एनर्जी की जो डायग्राम बनती है वो किस तरीके से दिखाई जाएगी, अब हम वो देखते हैं। ठीक है जी, <laughs> क्योंकि वही डायग्राम जो है वो सबसे मेन है। मान लीजिए कि मैं आपके सामने सिलिकॉन का स्ट्रक्चर बना रहा हूं, ठीक है जी, ये आपके सामने सिलिकॉन का एलिमेंटल स्ट्रक्चर मैंने ड्रॉ किया, that is the elemental structure of silicon, जो कि हमने यहां पे ड्रॉ किया है। सिलिकॉन, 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 ये सिलिकॉन का एलिमेंटल स्ट्रक्चर मैंने आपके सामने यहां पे ड्रॉ कर दिया है। इस सिलिकॉन के एलिमेंटल स्ट्रक्चर में आप देख पा रहे होगे कि चार आउटरमोस्ट शेल के इलेक्ट्रॉन्स हैं इसके, कितने हैं? चार आउटरमोस्ट शेल के इलेक्ट्रॉन्स हैं, और ये चारों के चारों इलेक्ट्रॉन्स, जी हाँ, चारों के चारों इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो <laughs> बॉन्ड बना रहे हैं।
अदर सिलिकॉन एटम्स के साथ। कोई भी एक सिलिकॉन एटम आप देख लो तो उसका ऑक्टेट कंप्लीट हो रहा है, चार इलेक्ट्रॉन्स हैं और चारों के चारों इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो क्या बना रहे हैं, बॉन्ड बना रहे हैं, और इनका ऑक्टेट क्या हो रहा है, कंप्लीट हो रहा है। क्या हो रहा है, कंप्लीट हो रहा है। अच्छा जी, इसी को एनर्जी के तौर पे कैसे दिखाया जा सकता है? सेमीकंडक्टर्स में दो बैंड्स के थ्रू इलेक्ट्रॉन्स को शो किया जाता है। सेमीकंडक्टर्स में दो बैंड्स के थ्रू इलेक्ट्रॉन्स को शो किया जाता है। ये होता है नीचे वाला बैंड जिसको कहते हैं वैलेंस बैंड। ये कोई बैंड बाजे वाला बैंड नहीं है भैया, ये semiconductor का बैंड है और इसको बोलते हैं वैलेंस बैंड। क्या बोलते हैं? वैलेंस बैंड बोलते हैं। और ऊपर वाला होता है कंडक्शन बैंड। कौन सा कंडक्शन बैंड भैया? कंडक्शन, कंडक्शन जो आप बोलना चाहें वो आप बोल सकते हैं। कंडक्शन बैंड शॉर्ट फॉर्म में सीबी, जमाना है शॉर्ट फॉर्म लिखने का, तो वैलेंस बैंड की शॉर्ट फॉर्म वीबी और कंडक्शन बैंड की शॉर्ट फॉर्म सीबी। तो वैलेंस बैंड और कंडक्शन बैंड, जो इलेक्ट्रॉन्स बॉन्डेड होते हैं, जो इलेक्ट्रॉन्स बॉन्डेड स्टेट में होते हैं, उनको हम वैलेंस बैंड के अंदर दिखाते हैं। जो इलेक्ट्रॉन्स बॉन्डेड स्टेट में होते हैं, यानी कि जिन इलेक्ट्रॉन्स ने बॉन्ड बनाया होता है, बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन्स, उनको हम वैलेंस बैंड के अंदर दिखाते हैं। वैलेंस बैंड के अंदर दिखाते हैं। जितने भी, जैसे एक सिलिकॉन एटम के पास कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, चार, चारों के चारों ने बॉन्ड बनाया हुआ है। दूसरा सिलिकॉन एटम है उसके पास भी चार हैं, चारों के चारों ने बॉन्ड बनाया हुआ है। जितने भी सिलिकॉन एटम होंगे सबके जो है बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन्स को मैं वैलेंस बैंड में शो कर सकता हूं। ऊपर से फिर हायर एनर्जी लेवल पे यहां पे मैं फ्री इलेक्ट्रॉन्स को दिखाऊंगा। जो कंडक्शन बैंड है उसके अंदर हम फ्री इलेक्ट्रॉन्स को दिखाते हैं, यानी कि जो इलेक्ट्रॉन्स फ्री हो जाएंगे। मान लो कि अगर मैं इस बॉन्ड को ब्रेक कर दूं, ध्यान से सुनना मेरी बात को, मान लो कि अगर मैं इस बॉन्ड को किसी तरीके से ब्रेक कर दूं तो इलेक्ट्रॉन फ्री हो जाएगा। बॉन्ड ब्रेक करने से इलेक्ट्रॉन फ्री हो जाएगा, फिर उस इलेक्ट्रॉन को मैं कंडक्शन बैंड के अंदर शो करूंगा। बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन की जो एनर्जी होती है वो कम होती है मेरे भाई। ऐसा मैं कर क्यों रहा हूं वो सुनिएगा। बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन्स की जो एनर्जी होती है वो कम होती है क्योंकि वो इधर उधर भाग नहीं सकते, उनको रिस्ट्रिक्ट किया जाता है। जैसे किसी को पकड़ के बिठा दिया भाई, पकड़ के बिठा दिया, वो इधर उधर मूवमेंट नहीं कर सकता, तो उनकी बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन्स की एनर्जी होती है कम। और अगर मैंने किसी तरीके से बॉन्ड तोड़ के हमने जो है इलेक्ट्रॉन्स को फ्री करवा दिया तो उन इलेक्ट्रॉन्स की एनर्जी हो जाएगी ज्यादा। ठीक है जी, मोर एनर्जी, और मोर एनर्जी वाले इलेक्ट्रॉन्स को मैं शो करूंगा किसमें, कंडक्शन बैंड के अंदर। किसमें, कंडक्शन बैंड के अंदर। तो कम एनर्जी वाले इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो हमारे वैलेंस बैंड में होंगे और ज्यादा एनर्जी वाले इलेक्ट्रॉन जो कि फ्री होंगे वो कंडक्शन बैंड के अंदर होंगे। दोनों के बीच में डिफरेंस होता है भाई, दोनों के बीच में डिफरेंस होता है, उसको कहते हैं EG, EG, EG that is energy band gap, energy band gap, energy band gap या फिर फॉरबिडन गैप, या फिर फॉरबिडन गैप। देखो टर्मिनोलॉजी बहुत इंपॉर्टेंट है, semiconductor का चैप्टर इजी है, थ्योरेटिकल चैप्टर है, मेरी बात ध्यान से सुनना, चैप्टर थ्योरेटिकल है, थ्योरी बेस्ड क्वेश्चंस इसमें से आपको काफी आएँगे, ठीक है जी, जो डायरेक्टली थ्योरी बेस्ड होंगे, जिसमें आपको कोई कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं होगी। लेकिन थ्योरी बेस्ड क्वेश्चंस के साथ पंगा क्या रहता है ना कि आपको चीजों का मीनिंग पता होना चाहिए कि कौन सी लाइन लिखी है उसका मीनिंग क्या है, कौन सा वर्ड लिखा है उसका मीनिंग क्या है। फॉरबिडन गैप लिखा हुआ है तो मतलब आपको पता होना चाहिए कि इस गैप की बात हो रही है। एनर्जी बैंड गैप वैलेंस और कंडक्शन बैंड के बीच का जो एनर्जी गैप है उसे कहते हैं, या इसे फॉरबिडन गैप कहते हैं। फॉरबिडन मतलब मनाही है, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स के आने की मनाही है, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स नहीं आ सकते, या तो यहाँ होंगे या फिर यहाँ होंगे। <clears throat> अगर मैं मटेरियल्स के बेसिस पे क्लासिफाई करूँ, अगर कंडक्टर्स की बात करूँ, कंडक्टर्स के अंदर ये बैंड गैप या तो जीरो होगा या बहुत कम होगा, या तो जीरो होगा या फिर बहुत कम होगा। इंसुलेटर्स के अंदर अगर मैं बात करूँ, इंसुलेटर्स के अंदर अगर मैं बात करूँ तो ये बैंड गैप तीन इलेक्ट्रॉन वोल्ट से ज्यादा होगा, ये बैंड गैप तीन इलेक्ट्रॉन वोल्ट से ज्यादा होगा, यानी कि इलेक्ट्रॉन को फ्री करवा के कंडक्शन बैंड में लेके जाना यहां पे मुश्किल होगा। क्या होगा? मुश्किल होगा। और अगर मैं सेमीकंडक्टर्स के लिए बात करूँ तो इसके लिए बैंड गैप जो है वो तीन इलेक्ट्रॉन वोल्ट से कम होगा। जनरली वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट रहता है, वन पॉइंट वन होता है, वन पॉइंट टू होता है, इस रेंज में रहता है, तीन इलेक्ट्रॉन वोल्ट से कम होता है। यानी कि यहां पे हम इलेक्ट्रॉन को फ्री करवा के कंडक्शन बैंड में लेके जा सकते हैं, थोड़ी सी एनर्जी देनी पड़ेगी। <clears throat> कंडक्टर्स में ये बैंड गैप बहुत कम होता है, यानी कि इलेक्ट्रॉन्स को फ्री करवाना बहुत ईजी है। कंडक्टर्स में इलेक्ट्रॉन्स को फ्री करवाना बहुत ईजी है, इसीलिए कंडक्टर्स की कंडक्टिविटी बहुत ज्यादा होती है, क्योंकि कंडक्टिविटी तभी आ सकती है जब इलेक्ट्रॉन्स मूव करें। इलेक्ट्रॉन्स वैलेंस बैंड में रहते हुए मूव नहीं कर सकते, क्योंकि वैलेंस बैंड के अंदर वो इलेक्ट्रॉन शो किए जाएँगे जो कि बॉन्डेड होंगे। तो बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन्स कभी भी कंडक्टिविटी में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे भाई, नहीं करेंगे, नहीं करेंगे, नहीं करेंगे।
सिर्फ कौन से करेंगे? कंडक्शन बैंड वाले करेंगे। और कंडक्शन बैंड वाले कैसे करेंगे? जब वो फ्री हो जाएंगे। जैसे इलेक्ट्रॉन्स फ्री हो गए, इधर उधर उछल कूद मचा सकते हैं, पूरी जगह कहीं पे भी जा सकते हैं, उनको कंडक्शन बैंड में शो किया जाएगा। तो कंडक्टर्स के अंदर ये बैंड गैप बहुत कम, इंसुलेटर्स में बहुत ज्यादा, सेमीकंडक्टर्स में ठीक ठाक होता है, वन, वन पॉइंट फाइव, वन पॉइंट टू, इस रेंज में आपको बैंड गैप देखने को मिलेगा। क्या ये चीज क्लियर हो रही है? बोलो भैया, पूरा क्लियर होना चाहिए भाई मेरे। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, चलो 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 चलो। अब अगर मैंने टेम्परेचर बढ़ा दिया तो तब क्या होगा सर? अगर मैंने टेम्परेचर बढ़ा दिया तब क्या होगा? देखो भैया, ये है बेचारा हमारा सिलिकॉन स्ट्रक्चर, ये है बेचारा हमारा सिलिकॉन स्ट्रक्चर, ठीक है जी, ये है सिलिकॉन का structure, silicon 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 silicon. Sir कितना सिलिकॉन बनाओगे, क्या करें भाई, यही जिंदगी है, यही सिलिकॉन है। चलो <clears throat> सिलिकॉन का स्ट्रक्चर बना दिया। अब मैं क्या करने वाला हूं, देखो यहां पे बॉन्ड बने हुए हैं, यहां पे बॉन्ड बने हुए हैं भाई, इलेक्ट्रॉन्स के क्या बने हुए हैं, बॉन्ड बने हुए हैं। और इनको किसमें दिखा रहे हैं, दोबारा वही डायग्राम बना रहा हूं। अब मैंने कहा अभी शॉर्ट फॉर्म में लिखूंगा मैं, वीबी और सीबी, वीबी और सीबी, वीबी और सीबी। अब सुनिएगा, <clears throat> सुनना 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 ध्यान से। अब मैंने इसको एनर्जी दी, एनर्जी कैसे दी? मैंने इस सिस्टम को, इस स्ट्रक्चर को एनर्जी दी, एनर्जी दी, एनर्जी दी, तो उससे क्या होगा, टेम्परेचर बढ़ेगा, टेम्परेचर बढ़ेगा। मैंने इसको एनर्जी दी, ठीक है ना, हीट दी, तो इससे इसका टेम्परेचर बढ़ेगा। टेम्परेचर बढ़ने की वजह से बॉन्ड के टूटने की आशंका हो सकती है, ठीक है जी, क्योंकि उथल पुथल मचेगी, टेम्परेचर बढ़ने से, एनर्जी देने से उथल पुथल मचेगी, बॉन्ड टूटेगा, बॉन्ड टूटेगा, बॉन्ड ब्रेक होगा भाई, यहां से हो सकता है, यहां से हो सकता है, यहां से हो सकता है, यहां से हो सकता है। और अगर बॉन्ड ब्रेक हुआ, बॉन्ड ब्रेक हुआ तो इलेक्ट्रॉन क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन हो जाएगा फ्री, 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 ठीक है जी। बॉन्ड ब्रेक जैसे ही हुआ इलेक्ट्रॉन हो जाएगा फ्री, और फ्री इलेक्ट्रॉन को मैं वैलेंस बैंड में शो नहीं कर सकता हूं। तो अब भैया यहां पे सुनिएगा, ये मैंने इलेक्ट्रॉन्स पहले यहां पे शो किए थे, ये देखो डॉट डॉट डॉट, ये जो मैं डॉट बना रहा हूं ना, ये जो मैं डॉट बना रहा हूं ये इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक। अब ये पहले इधर खाली है, कंडक्शन बैंड खाली था, वैलेंस बैंड भरा हुआ है, ठीक है। अब मैंने बॉन्ड ब्रेक किया, सपोज करो एक बॉन्ड टूट गया, सपोज करो एक बॉन्ड टूट गया, तो यहां पे एक खाली जगह क्रिएट हो गई और एक इलेक्ट्रॉन कंडक्शन बैंड में चला गया, दूसरा बॉन्ड टूटा तो दूसरा इलेक्ट्रॉन कंडक्शन बैंड में दिखा दो, यहां पे एक खाली जगह क्रिएट हो गई, समझ पा रहे हो। फिर तीसरा बॉन्ड तोड़ो तो तीसरा इलेक्ट्रॉन यहां पे क्रिएट हो गया, यहां पे एक खाली जगह क्रिएट हो गई भैया। क्या क्रिएट हो गई? खाली जगह क्रिएट हो गई। तो यहां पे आप देख पा रहे हो कि भैया अब जितने बॉन्ड टूटते जाएंगे उतने इलेक्ट्रॉन्स कंडक्शन बैंड में आते जाएंगे, ठीक है जी। जितने बॉन्ड टूटते जाएंगे उतने ही हमारे पास जो है कंडक्शन बैंड में यहां पे इलेक्ट्रॉन शो होते चले जाएंगे भाई, ठीक है जी। कंडक्शन बैंड में इलेक्ट्रॉन शो होते चले जाएंगे, ठीक है जी। और यहां पे होल्स क्रिएट हो रहे हैं, यहां पे क्या क्रिएट हो रहे हैं? होल्स क्रिएट हो रहे हैं भाई। भाई विजिबिलिटी में दिक्कत आ रही है। हाँ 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 जी भाई, दिख रहा है क्लियर? एक बार बताना, दिख रहा है क्लियर? हम्म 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 ओके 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 ओके, देखते हैं भाई कौन सा कलर आपको दिख रहा है। ये तो दिख ही रहा होगा आपको। टेम्परेचर बढ़ाने से बॉन्ड ब्रेक हो रहा है और इलेक्ट्रॉन्स फ्री हो रहे हैं भाई। यहां पे दिखा देता हूं मैं, दोबारा बना देता हूं भाई। वैलेंस बैंड, कंडक्शन बैंड, ठीक है। तो यहां पे मैं आपको क्या कह रहा था, सुनो ध्यान से। जो इलेक्ट्रॉन्स मैं दिखा रहा हूं वो वैलेंस बैंड में है, ये वो वाले इलेक्ट्रॉन्स हैं जो कि बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है जी। उसके बाद जैसे ही मैं टेम्परेचर बढ़ाऊंगा, जैसे ही मैं टेम्परेचर बढ़ाऊंगा तो यहां पे होल क्रिएट होंगे क्योंकि बॉन्ड टूटेंगे और उतने ही फ्री इलेक्ट्रॉन्स क्रिएट हो जाएंगे, उतने ही फ्री इलेक्ट्रॉन्स क्या हो जाएंगे, क्रिएट हो जाएंगे भाई, ठीक है जी। उतने ही फ्री इलेक्ट्रॉन्स हमारे पास क्रिएट हो जाएंगे।
ठीक है जी। तो जितने बॉन्ड टूटे उतने ही फ्री इलेक्ट्रॉन्स हमारे पास क्रिएट हुए और उतने ही होल क्रिएट हुए। उतने ही क्या क्रिएट हुए? होल क्रिएट हुए, खाली जगह क्रिएट हुई, क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स फ्री हो गए। जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं वो कंडक्शन बैंड में शो किए जा रहे हैं और उतनी ही खाली जगह क्रिएट हुई, यानी कि उतने ही होल क्रिएट हो गए। इलेक्ट्रॉन्स फ्री हो गए and holes are created, and holes are created. Holes क्या हो गए? क्रिएट हो गए भाई। होल्स क्या हो गए? क्रिएट हो गए। क्या ये चीज क्लियर हो रही है? ठीक है जी, होल्स क्रिएट हो गए। देखो भाई दिख रहा है क्या? ये नहीं दिख रहा है, ग्रीन कलर नहीं दिख रहा है ना। अरे ब्लैक से नहीं लिख रहा हूं भैया, लोग कह रहे हैं सर ब्लैक से मत लिखो, ब्लैक से नहीं लिख रहा हूं, ग्रीन से लिख रहा हूं, लेकिन ग्रीन कलर ही नहीं दिख रहा है भाई। हाँ अभी ठीक है, यहां पे होल दिखा रहा हूं भाई, यहां पे होल दिखा रहा हूं, ठीक है, यहां पे होल दिखा रहा हूं। हाँ जी भाई ठीक है, अभी दिख रहा है क्लियर? अभी दिख रहा है क्लियर? ठीक है। हाँ जी भाई, तो अब यहां पे आप देख पा रहे हो कि जितने, ध्यान देना, जितने फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं उतने ही होल्स होंगे। जितने फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं उतने ही होल्स होंगे भाई। Number of free electrons, number of free electrons, ठीक है जी, जितने फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं उतने ही होल्स होंगे, जितने फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं उतने ही होल्स होंगे भाई, ठीक है जी, जितने फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं उतने ही होल्स होंगे जो कि यहां पे आपको दिखाई दे रहे हैं, ठीक है जी। वो थोड़ी सी बोर्ड की प्रॉब्लम है, तो अभी हमें पता चल गया कि हमें कौन से कलर यूज करने हैं और कौन से नहीं करने, तो अभी आपको सब सही दिखेगा, ठीक है जी। हाँ तो नंबर ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स जो आपको दिखाने हैं वो कंडक्शन बैंड में दिखाने हैं और उतने ही होल्स आपको यहां पे शो करने हैं भाई। इसी से कंडक्टिविटी आएगी। कंडक्टिविटी में कौन-कौन पार्टिसिपेट करेगा? कंडक्टिविटी में पार्टिसिपेट करेंगे ये जो कि फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है जी, ये फ्री इलेक्ट्रॉन्स जो कि पार्टिसिपेट करेंगे यहां पे कंडक्टिविटी में, और होल्स, और होल्स कंडक्टिविटी में पार्टिसिपेट करेंगे फ्री इलेक्ट्रॉन्स, और साथ में कौन पार्टिसिपेट करेंगे? होल्स। ये वाले इलेक्ट्रॉन नहीं बेटा, बॉन्डेड वाले इलेक्ट्रॉन कंडक्टिविटी में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, ठीक है जी, वो कंडक्टिविटी में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। <clears throat> चलो भाई, अब सेमीकंडक्टर्स किस किस टाइप के होते हैं वो यहां पे हम देख लेते हैं भाई। सेमीकंडक्टर्स यहां पे टाइप है इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर्स और दूसरे होंगे एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर्स। इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर्स कौन से होते हैं? Pure, without any impurity, without any doping, बिल्कुल शुद्ध, बिल्कुल शुद्ध इलेक्ट्रॉन्स जिसमें कोई मिक्सिंग नहीं है, ठीक है जी। ऐसे सेमीकंडक्टर्स जो हैं <clears throat> वो हमारे पास इंट्रिंसिक होंगे, प्योर होंगे। चार्ज कैरियर्स इसमें कौन होते हैं? Electrons and holes. Electrons and holes charge carriers होते हैं। Also called intrinsic charge carriers. Intrinsic मतलब जो प्योर होते हैं, तो इन्हीं को हम प्योर चार्ज कैरियर्स कह देते हैं। यहां पे चार्ज कैरियर्स जो हैं वो इलेक्ट्रॉन्स एंड होल्स हैं। यहां पे आप देखिएगा कुछ वर्डिंग मैं यूज कर रहा हूं, N E that is number density. एक स्मॉल एन वर्ड होता है बेटा, आपने करंट डेंसिटी, करंट इलेक्ट्रिसिटी में भी पढ़ा होगा, वर्ड होता है नंबर डेंसिटी। नंबर डेंसिटी का मतलब होता है कि number divided by volume. Number density का मतलब होता है नंबर डिवाइडेड बाय वॉल्यूम। तो ये हमारे पास N E that is the number of free electrons per unit volume, that is N E. N H number of holes per unit volume, और एक वर्ड में लिखूंगा N I number of intrinsic charge carriers, intrinsic charge carriers per unit volume, number of intrinsic charge carriers per unit volume. तो नंबर डेंसिटी यहां पे इलेक्ट्रॉन्स की, होल्स की, या फिर मैं एन आई कहूं तो वो सब बराबर है बेटा।
इंट्रिंसिक चार्ज कैरियर्स या इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर्स में जितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं फ्री उतने ही होल्स भी होते हैं, जितने फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उतने ही होल्स भी होते हैं भाई। तो एन ई, एन एच या एन आई दोनों तीनों सेम ही बात है भाई। एन ई, एन एच और एन आई तीनों सेम ही बात है। जितने फ्री इलेक्ट्रॉन्स उतने ही होल्स, और उसी को आप एन आई भी बोल सकते हो। नंबर डेंसिटी तीनों की सेम है। नंबर डेंसिटी का मतलब क्या है? Number divided by volume, number divided by volume. और जो करंट होता है, जो करंट होता है वो electron current plus hole current दोनों का सम आएगा बेटा। कंडक्टर्स के अंदर सिर्फ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, होल्स नहीं होते। कंडक्टर के अंदर होल्स नहीं होते, तो वहां पे जो करंट आता है सिर्फ इलेक्ट्रॉन्स की वजह से आता है। यहां पे जो करंट आता है वो इलेक्ट्रॉन्स की वजह से आता है और होल्स की वजह से आता है। तो जो भी करंट आपको देखने को मिलेगा वो इलेक्ट्रॉन और होल्स के का क्या होगा? सम होगा भाई। दोनों के करंट का क्या होगा? सम होगा भाई। क्लियर? बहुत अच्छे। अब ध्यान से सुनो यार, इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर्स में क्या है ना, जब तक इलेक्ट्रॉन्स बॉन्डेड स्टेट में हैं तब तक कंडक्टिविटी वो ला नहीं सकते, तब तक वो इधर उधर मूव कर नहीं सकते, तब तक करंट आ नहीं सकता। तो उनकी कंडक्टिविटी के लिए आपको टेम्परेचर बढ़ाना पड़ेगा, यानी कि टेम्परेचर पे डिपेंडेंसी काफी है। तो इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर्स की <clears throat> अगर मुझे कंडक्टिविटी बढ़ानी है, ठीक है जी, इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर्स की अगर मुझे कंडक्टिविटी बढ़ानी है तो उसके लिए मैं करता हूं डोपिंग। और जब मैं डोपिंग करता हूं यानी कि इंप्योरिटी ऐड करता हूं, डोपिंग करना यानी कि इंप्योरिटी ऐड करना, तो उससे कंडक्टिविटी बढ़ जाती है भाई, उससे सेमीकंडक्टर्स की कंडक्टिविटी बढ़ जाती है। तो कंडक्टिविटी बढ़ाने के लिए प्योर को इंप्योर किया जाता है, प्योर को इंप्योर किया जाता है, और उसमें कंडक्टिविटी कैसे बढ़ाई जाती है? दो तरीकों से, एन टाइप semiconductor और पी टाइप semiconductor. तो इसमें जो इंप्योरिटी ऐड की जाती है वो पेंटावेलेंट इंप्योरिटी ऐड की जाती है भाई, पेंटावेलेंट इंप्योरिटी एडेड। इसमें पेंटावेलेंट इंप्योरिटी ऐड की जाती है जिसमें पांच वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स हों। <clears throat> जैसे एग्जांपल के तौर पे फास्फोरस है ना, एग्जांपल के तौर पे फास्फोरस, सिलिकॉन में फास्फोरस ऐड कर दिया, पेंटावेलेंट इंप्योरिटी। पी टाइप में ट्राइवेलेंट इंप्योरिटी ऐड की जाती है, ट्राइवेलेंट इंप्योरिटी ऐड की जाती है।
एग्जाम्पल के तौर पे एल्यूमिनियम, एग्जाम्पल के तौर पे एल्यूमिनियम, तो इसमें पाँच वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स हैं मेरे भाई, फास्फोरस में पाँच वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स हैं और एल्यूमिनियम में तीन वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स हैं। चार इलेक्ट्रॉन्स तो बॉन्ड बना लेंगे, आप देखो ध्यान से, ठीक है जी। फास्फोरस के चार इलेक्ट्रॉन्स तो सिलिकॉन के साथ बॉन्ड बना लेंगे, एक इलेक्ट्रॉन बचेगा, एक इलेक्ट्रॉन बचेगा और एल्यूमिनियम में एक इलेक्ट्रॉन कम है। यहां पे फास्फोरस, जितने आप फास्फोरस ऐड करते जाओगे, जितने आप फास्फोरस ऐड करते जाओगे उतना एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा आता चला जाएगा। फास्फोरस अपने साथ एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन लेके आ रहा है, वहीं पे एल्यूमिनियम अपने साथ एक एक्स्ट्रा होल लेकर के आता है। तो यहां पे क्योंकि इलेक्ट्रॉन कम होता है एक, तो यहां पे एक एक्स्ट्रा होल जनरेट होता है और यहां पे एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन जनरेट होता है जो कि कंडक्टिविटी बढ़ाता है भाई। जितनी आप इंप्योरिटी ऐड करोगे उतना बढ़िया है, ठीक है जी, जितनी आप इंप्योरिटी ऐड करोगे उतना बढ़िया है। आपने मान लो दो फास्फोरस एटम ऐड कर दिए तो आपको दो एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन मिल गए जो कि कंडक्टिविटी बढ़ाएँगे। आपने दो एल्यूमिनियम एटम ऐड कर दिए तो आपको दो होल एक्स्ट्रा मिल गए जो कि इसकी कंडक्टिविटी को क्या करेंगे, बढ़ाएँगे। तो कंडक्टिविटी को बढ़ाने के लिए हम इंप्योरिटी ऐड करते हैं और इंप्योरिटी दो तरीकों से ऐड की जा सकती है। तो पी टाइप semiconductor और एन टाइप semiconductor यहां पे हम ऐड करते हैं, ठीक है जी। I think यहां तक आपको क्लियर होगा, क्लियर है भाई? चलो अब इनके बारे में डिटेल में बात करेंगे हम, ठीक है जी। अब हम डिटेल में बात करेंगे N type semiconductor, N type semiconductor के बारे में डिटेल में बात होगी। देखो, extra electron provided by the pentavalent impurities almost free requires very less energy to become free. ध्यान से सुनना मेरी बात। सिलिकॉन एटम में मैंने फास्फोरस ऐड कर दिया, ठीक है जी, सिलिकॉन एटम में मैंने फास्फोरस ऐड कर दिया, <clears throat> ठीक है जी। फास्फोरस के चार तो बॉन्ड बना गए, चार इलेक्ट्रॉन्स ने तो बॉन्ड बना लिया, क्या बना लिया, बॉन्ड बना लिया है भाई, और एक इलेक्ट्रॉन बच गया, एक इलेक्ट्रॉन बच गया जो बॉन्ड बेचारा नहीं बना पाया। बस यही सारी कहानी है। अब आप सुनिएगा, वैलेंस बैंड, कंडक्शन बैंड, जो बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन्स हैं, वो तो आप वैलेंस बैंड में दिखाओगे, जितने भी बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन्स हैं उनको आपको वैलेंस बैंड में दिखाना है, वो तो दिखा दिए। अच्छा, ये जो एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन बच गया इसको कहां दिखाओगे? मेरी बात ध्यान से सुनना। ये जो एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन होता है ना, ये इतना फ्री भी नहीं होता कि आप इसको कंडक्शन बैंड में दिखा दो। कंडक्शन बैंड में उस इलेक्ट्रॉन को दिखाना है जो बिल्कुल फ्री है, बिल्कुल फ्री है, ठीक है जी, जो इधर उधर उछल कूद कहीं पे भी मचा सकता है, उसको कंडक्शन बैंड में शो करना है। वैलेंस बैंड के अंदर उस इलेक्ट्रॉन को शो करना है जो बिल्कुल बॉन्डेड है, ठीक है जी, जो बिल्कुल बॉन्डेड है। लेकिन यहां पे जो इलेक्ट्रॉन है, ये जो फास्फोरस के पास है, ये अभी भी देखो, भले ही ये बॉन्ड नहीं बना रहा, भले ही ये बॉन्ड नहीं बना रहा, लेकिन फ्री भी नहीं है, फास्फोरस के साथ ही अटैच है, फास्फोरस के साथ ही अटैच है, फ्री भी नहीं है। लेकिन इसको फ्री करना ज्यादा आसान है। अब मैं आपसे पूछूं, बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन को फ्री करना ज्यादा आसान है या ये जो एक्स्ट्रा बचा हुआ इलेक्ट्रॉन है इसको फ्री करना ज्यादा आसान है? सोचो सोचो सोचो। हाँ, जो ये एक्स्ट्रा बचा हुआ है इसको फ्री करना ज्यादा आसान है, है ना। तो इसका एक एनर्जी लेवल जो है यहां पे शो किया जाता है, इसका एनर्जी लेवल यहां पे शो किया जाता है भाई, यहां पे कंडक्शन बैंड के काफी करीब इसका एनर्जी लेवल शो किया जाता है और इस इलेक्ट्रॉन को यहां पे शो किया जाता है, और इस एनर्जी लेवल को हम कहते हैं donor energy level, donor energy level, donor energy level. इस एनर्जी लेवल को हम कहते हैं डोनर एनर्जी लेवल। यह है वैलेंस बैंड वाला एनर्जी लेवल, कंडक्शन बैंड वाला, यह है डोनर एनर्जी लेवल। ये, ये इलेक्ट्रॉन इतना फ्री भी नहीं है कि इसको कंडक्शन बैंड में शो किया जाए, इतना भी नहीं है, इतना बॉन्डेड भी नहीं है कि इसको वैलेंस बैंड में शो किया जाए। तो इसकी एनर्जी बीच में आती है, कंडक्शन बैंड के बेहद करीब, यानी कि इसको बड़ी कम एनर्जी चाहिए, requires very less energy to become free. इसे फ्री होने के लिए <clears throat> बहुत कम एनर्जी चाहिए, इसे फ्री होने के लिए बहुत कम एनर्जी चाहिए, और ये फ्री होके कंडक्शन बैंड में इजीली चला जाएगा। यानी कि इसको फ्री होने के लिए बहुत ही कम एनर्जी चाहिए, बहुत कम एनर्जी चाहिए, और ये फ्री होके बड़ी इजीली कंडक्शन बैंड में जा सकता है। ये देखो मैंने इसमें तीन दिखाए हैं, इसका मतलब मैंने तीन फास्फोरस एटम ऐड किए हैं। जितने मैं यहां पे शो करूंगा उतने ही इसका मतलब मैंने फास्फोरस एटम यहां पे क्या किए हैं, ऐड किए हैं। एक फास्फोरस एटम एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन लाएगा, दो लाए, दो फास्फोरस एटम दो लाएंगे, तीन फास्फोरस एटम तीन लाएंगे। <clears throat> अच्छा जी, अब सुनिएगा, ये इलेक्ट्रॉन इधर आ गए, क्या कंडक्टिविटी बढ़ गई? क्या बिना बॉन्ड ब्रेक किए आपको फ्री इलेक्ट्रॉन मिल गए? क्या बिना बॉन्ड ब्रेक किए आपको फ्री इलेक्ट्रॉन मिल गए? बहुत अच्छे। तो बिना बॉन्ड ब्रेक किए आपको फ्री इलेक्ट्रॉन्स यहां पे मिल गए हैं भाई, ठीक। अब बॉन्ड भी तो ब्रेक हो सकते हैं, ठीक है, बॉन्ड तो इसमें भी आप ब्रेक कर सकते हो। लो बॉन्ड ब्रेक करो, जितने बॉन्ड ब्रेक करोगे उतना और फायदा। देखो एक फायदा, एक फायदा तो ये हो गया कि इंप्योरिटी ऐड कर दी, एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन जो कि डोनर एनर्जी लेवल पे आ गया, जो कि donor energy level conduction band के बहुत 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 पास है, ठीक है जी। इसको फ्री करना बेहद आसान है, बेहद आसान है, ठीक है जी, बड़ी आसानी से कंडक्शन बैंड में जा सकता है। और दूसरा फायदा बॉन्ड ब्रेक करने का, जितने बॉन्ड ब्रेक करोगे, लो बॉन्ड ब्रेक किए, मान लो तीन बॉन्ड ब्रेक किए, तीन होल क्रिएट हो गए, तीन बॉन्ड ब्रेक किए, तीन होल क्रिएट हो गए, और तीन एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन यहां पे दिखा दो। जितने होल क्रिएट हुए उतने इलेक्ट्रॉन क्रिएट हो गए, और तीन एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन थे क्योंकि तीन इंप्योरिटी ऐड करी थी मैंने। समझ पा रहे हो? तो कंडक्टिविटी बढ़ गई कि नहीं बढ़ गई? कंडक्टिविटी बढ़ गई कि नहीं बढ़ गई? ये सारा कुछ लिखा हुआ है मैंने, जो आपको बताया है ये सारा कुछ लिखा हुआ है, ठीक है जी। तो इसमें क्या होता है, एन टाइप semiconductor में नंबर डेंसिटी जो होती है इलेक्ट्रॉन्स की बहुत ज्यादा होती है एज कंपेयर टू होल। आप देखो फ्री इलेक्ट्रॉन कितने दिखाई दे रहे हैं, छह, होल कितने दिखाई दे रहे हैं, तीन। फ्री इलेक्ट्रॉन कितने हैं, छह, होल कितने दिखाई दे रहे हैं, तीन। बाकी नंबर डेंसिटी मेरे आ, मतलब कितनी इंप्योरिटी ऐड कर रहा हूं उस पर डिपेंड करती है। अगर मैं इंप्योरिटी बहुत ज्यादा ऐड कर रहा हूं तो इलेक्ट्रॉन्स की संख्या बेहद ज्यादा हो जाएगी और होल्स की संख्या उसके मुकाबले में बेहद कम रहेगी। तो इसमें नंबर डेंसिटी इलेक्ट्रॉन्स की होल्स के मुकाबले में बेहद ज्यादा रहती है। यह है P type sorry N type semiconductor, जिसमें एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन क्रिएट हो जाता है भाई। क्या क्रिएट हो जाता है? एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन क्रिएट हो जाता है। उसके बाद आते हैं पी टाइप semiconductor. उसके बाद आते हैं पी टाइप semiconductor भैया। पी टाइप सेमीकंडक्टर्स में क्या होता है, एक एक्स्ट्रा होल आता है, क्योंकि आपने एल्यूमिनियम एटम सपोज करो ऐड किया सिलिकॉन के स्ट्रक्चर में, आपने एक एल्यूमिनियम एटम ऐड किया तो इधर से बॉन्ड ही नहीं बना। आप देखो, आपको स्ट्रक्चर दिखा रहे हैं हम यहां पे।
देखो यहां पे, यहां पे तीसरा, यहां पे इलेक्ट्रॉन है ही नहीं इसके पास चौथा बॉन्ड बनाने के लिए, तो यहां पे क्या क्रिएट हो गई, एक खाली जगह क्रिएट हो गई। ये चौथा बॉन्ड बन ही नहीं पाया। देखो चौथा मैंने यहां पे डॉटेड शो किया है, चौथा मैंने यहां पे डॉटेड शो किया है, चौथा बॉन्ड बन ही नहीं पाया, तो एक एक्स्ट्रा होल क्रिएट हो गया भाई। क्या क्रिएट हो गया, एक एक्स्ट्रा होल क्रिएट हो गया है भाई। अब उस एक्स्ट्रा होल को एनर्जी लेवल डायग्राम में कैसे दिखाया जाए बबुआ, सुनो भाई मेरे, उस एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन को एनर्जी लेवल डायग्राम में कैसे दिखाया जाए। ये है कंडक्शन बैंड, ये है वैलेंस बैंड, उसको यहां पे दिखाया जाता है एक्सेप्टर एनर्जी लेवल। यहां पे वैलेंस बैंड के बहुत करीब, वैलेंस बैंड के बहुत करीब जो है एक एक्सेप्टर एनर्जी लेवल दिखाया जाता है। वैलेंस बैंड के बहुत करीब एक एक्सेप्टर एनर्जी लेवल दिखाया जाता है, ठीक है जी। और एक्स्ट्रा होल को जो है वहां पे हम शो कर सकते हैं। कैसे शो करेंगे मैं आपको समझाता हूं, देखो सुनिएगा, ठीक है। ये इलेक्ट्रॉन्स जो बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन्स हैं हमने यहां पे शो कर दिए, ठीक है जी। अब जैसे ही मैंने एक एल्यूमिनियम एटम ऐड किया, जैसे ही मैंने एक एल्यूमिनियम एटम ऐड किया तो वहां पे एक्सेप्टर एनर्जी लेवल क्रिएट हो गया। अब इलेक्ट्रॉन जैसे ही यहां से एक्सेप्टर एनर्जी लेवल पे जाएगा, यहां पे एक होल क्रिएट हो जाएगा। जैसे ही इलेक्ट्रॉन नीचे से सिर्फ एक्सेप्टर एनर्जी लेवल पे जाएगा तो एक होल क्रिएट हो जाएगा, यानी कि अब इलेक्ट्रॉन को कंडक्शन बैंड में जाने की जरूरत नहीं है। अब इलेक्ट्रॉन को कंडक्शन बैंड में जाने की जरूरत नहीं है। अगर इलेक्ट्रॉन सिर्फ एक्सेप्टर एनर्जी लेवल तक ही चला जाए तो फिर वहीं से एक होल क्रिएट हो जाएगा। जितने आप एल्यूमिनियम एटम ऐड करते जाओगे उतने ही होल यहां पे एक्स्ट्रा क्रिएट होते चले जाएंगे। तो एक्सेप्टर एनर्जी लेवल यहां पे एक क्रिएट हो गया है जो कि इलेक्ट्रॉन्स को एक्सेप्ट करता है। क्या करता है? इलेक्ट्रॉन्स को एक्सेप्ट करता है। इलेक्ट्रॉन्स उसके अंदर जाते हैं, यहां पे होल क्रिएट होते हैं। It is called acceptor energy level, ठीक है जी। होल क्रिएट हो गए, इलेक्ट्रॉन ऊपर चले गए, ठीक है जी, खाली जगह क्रिएट हो गई। क्या ये बात क्लियर हो रही है? उसके अलावा जितने बॉन्ड तोड़ोगे, उसके अलावा जितने बॉन्ड तोड़ोगे, जितने भी बॉन्ड तोड़ोगे, ठीक है जी, जितने बॉन्ड तोड़ोगे उतने तो फ्री इलेक्ट्रॉन क्रिएट होने ही है। मान लो तीन बॉन्ड तोड़ दिए तो यहां पे तीन होल क्रिएट हो गए, तीन बॉन्ड तोड़ दिए, तीन होल क्रिएट हो गए, तीन फ्री इलेक्ट्रॉन आ गए, ठीक है जी। और होल कितने हो गए? पांच। अब आप देखो फ्री इलेक्ट्रॉन कितने हैं, ध्यान से देखो, फ्री इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं भाई? तीन, और होल कितने हैं? पांच। फ्री इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं? तीन, और होल कितने हैं? पांच, ठीक है जी। तो आप यहां पे देख पा रहे हो, यहां पे नंबर डेंसिटी होल की इलेक्ट्रॉन के मुकाबले में ज्यादा होगी भाई, ठीक। यहां पे कौन सा एनर्जी लेवल आता है? एक्सेप्टर एनर्जी लेवल, ठीक है जी। कौन सा एनर्जी लेवल आता है? एक्सेप्टर एनर्जी लेवल आता है भाई, एक्सेप्टर एनर्जी लेवल। <clears throat> अरे भैया पढ़ लो, क्या चैटिंग वैटिंग चल रही है भैया इसमें? अरे पढ़ने आए हो, टाइम पास करने आए हो यार। मोहम्मद समीर जी कह रहे हैं कि sir I got 96 marks because of you, thank you so much, बहुत बहुत शुक्रिया भाई, हाँ बहुत बहुत शुक्रिया। चलो भैया क्लियर हो गया एन टाइप और पी टाइप semiconductor किस तरीके से जो है कंडक्टिविटी को इंप्रूव करते हैं, ठीक है जी। आई थिंक आपको पूरा क्लियर होना चाहिए, पूरा क्लियर होना चाहिए भाई। आइए 2019 में ये सवाल आया था, एक क्वेश्चन करते हैं। जी हाँ, 2019 में सवाल आया था, आइए देखते हैं। जी हाँ, for a P type semiconductor which of the following statement is true? बताइए भाई, पी टाइप semiconductor के लिए कौन सी स्टेटमेंट ट्रू है? फटाफट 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 जवाब दो भैया, जवाब दो। Electrons are majority carriers and trivalent atoms are the dopants. Holes are majority carriers, holes are majority, electrons are, देखो यार पी टाइप semiconductor में कौन ज्यादा होता है? होल ज्यादा होते हैं, तो इसमें इलेक्ट्रॉन्स आर मेजॉरिटी गलत है, इलेक्ट्रॉन्स आर मेजॉरिटी गलत है, होल्स आर मेजॉरिटी सही है, होल्स मेजॉरिटी में होते हैं। और कौन से एटम डोपेंट होते हैं? कौन से एटम डोपेंट होते हैं भैया? अरे बता दो, ट्राइवेलेंट। जी हाँ, ट्राइवेलेंट एटम डोपेंट होते हैं। आप देखो कितना आसान क्वेश्चन, कितना आसान क्वेश्चन। बी आंसर दिया है काफी सारे लोगों ने, अर्चना ने, सारू ने, शनाया, जुनैद, गौरव, बहुत बढ़िया भाई, ठीक है जी, बहुत बढ़िया। सबके नाम नहीं ले पा रहा हूं लेकिन सबको मुबारकबाद। देखो मैंने आपको कहा था कि थ्योरी बेस्ड क्वेश्चंस काफी आते हैं और थ्योरी बेस्ड क्वेश्चंस इजी आते हैं भाई इसमें, ठीक है जी, इजी आते हैं, मुश्किल नहीं आते। लो एक और क्वेश्चन आ गया, 2013 का सवाल है ये, ये 2013 का सवाल है, इसका भी जवाब दे दो फटाफट, फटाफट जवाब दे दो।
जी हाँ, जवाब दीजिए। In a N type semiconductor which of the following statement is true? N type semiconductor में कौन सी स्टेटमेंट यहाँ पे ट्रू है भाई? बताओ बताओ बताओ। एन टाइप semiconductor में कौन होता है मेजॉरिटी में? मेजॉरिटी में कौन होता है? इलेक्ट्रॉन होते हैं। हैं जी, बहुत सारे लोग सी ऑप्शन दे रहे हैं, बी भी कह रहे हैं, डी भी कह रहे हैं। अरे भैया इतने, भैया देखो इलेक्ट्रॉन मेजॉरिटी होते हैं और होल माइनॉरिटी होते हैं। तो देखते हैं यहाँ पे होल मेजॉरिटी लिखा है गलत, इलेक्ट्रॉन्स मेजॉरिटी लिखा है सही बात है, इलेक्ट्रॉन्स माइनॉरिटी लिखा है गलत, होल्स माइनॉरिटी लिखा है सही है। इलेक्ट्रॉन्स मेजॉरिटी में होते हैं, होल्स माइनॉरिटी में होते हैं, तो ए और सी ऑप्शन तो कट गए, बी और डी बचे। ओके, कौन सी डोपिंग होती है? पेंटावेलेंट। क्या ट्राइवेलेंट होती है? नहीं। क्या पेंटावेलेंट होती है? बिल्कुल सही बात है। आंसर डी फॉर दिल्ली है, आंसर डी फॉर दिल्ली है। अरे भैया सी कहाँ, कहाँ सी कर रहे थे? सी कैसे हो जाएगा? हाँ भाई majority minority, majority minority, D option है डी। पता चल रहा है कि नहीं चल रहा? हाँ डी ऑप्शन है भैया ये, D D D D for Delhi. ओहो, ओ दिल्ली, ओ दिल्ली, समझ गए? चलो, एक होता है law of mass action. Law of mass action ये एक फॉर्मूला होता है, number density of electron, number density of hole is equals to N I का square. Number density of electron into number density of hole is equals to N I का स्क्वायर। इसमें इन बातों का क्या मतलब होता है मैं आपको समझाता हूं भाई, इन चीजों का मतलब क्या है। देखो एन आई का यहां पे मतलब होता है number of intrinsic charge carriers, number of intrinsic charge carriers जो कि बॉन्ड टूटने की वजह से बनते हैं, ड्यू टू बॉन्ड ब्रेक। ये किसकी वजह से होते हैं? बॉन्ड के टूटने की वजह से, due to bond break, number of intrinsic charge carriers. ये वो इलेक्ट्रॉन्स एंड होल्स हैं जो कि बॉन्ड टूटने की वजह से बनते हैं, और ये किसकी वजह से हैं? डोपिंग की वजह से। डोपिंग अगर हमने कर दी तो इलेक्ट्रॉन्स एंड होल्स अब कितने हो गए? जब हमने डोपिंग नहीं करी थी, ध्यान से सुनो, जब हमने डोपिंग नहीं करी थी तब जितने इलेक्ट्रॉन और होल थे उन दोनों को एनआई बोल सकते हो, number of electron number of hole, दोनों को आप एनआई बोल सकते हो। जब हमने डोपिंग नहीं करी थी, सिर्फ बॉन्ड ब्रेक किए थे, उनको बोलते हैं number of intrinsic charge carriers. जब हमने डोपिंग कर दी, डोपिंग करने के बाद नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने हो गए, नंबर ऑफ होल कितने हो गए, ये आफ्टर डोपिंग है। ये क्या है? After doping.
क्या ये बात क्लियर हो गई है? क्या ये बात क्लियर हो गई है फॉर्मूले के बारे में? बहुत अच्छे। लॉ ऑफ मास एक्शन है। आइए आपके सामने एक सवाल आ गया है, अब फटाफट इस फॉर्मूले पे सवाल, फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है, फॉर्मूला पता होना चाहिए, और इस फॉर्मूले पे आपके लिए सवाल आ गया है भाई मेरे। सवाल आ गया, अच्छा है, बहुत अच्छा है। जी हाँ सर, हमारे पास सवाल आ गया है। सवाल देखिए, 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 देखिए। Pure silicon at, uh, 500 Kelvin, equal number of electron and hole concentrations to 1.5 into 10 की power 16. Doping by indium increases NH to 4.5 into 10 की पावर 22. The doped semiconductor is of, पहली बात तो ऑप्शंस में ये बताना है कि पी टाइप है, एन टाइप है, और फिर इलेक्ट्रॉन की कंसंट्रेशन बतानी है। ठीक है जी, सॉल्व करो इसे फटाफट। जी हाँ, काफी सारे लोगों ने जवाब देना भी शुरू कर दिया है, काफी सारे लोगों ने जवाब देना भी शुरू कर दिया है। जी हाँ, देखिएगा भैया, सिलिकॉन 500 केल्विन पे है, number of electron number of hole शुरू में बराबर हैं, शुरू में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन और नंबर होल ऑफ होल दोनों बराबर हैं, तो इसका मतलब एन आई की वैल्यू कितनी है, 1.5 इंटू दस की पावर 16। ये शुरू की वैल्यू पर मीटर क्यूब, नंबर डेंसिटी पर मीटर क्यूब में है बेटा, यूनिट जरूर चेक कर लिया करो, पता चला वो पर सेंटीमीटर क्यूब में दी हो, फिर कन्वर्ट करना पड़ेगा। उसके बाद हमने डोपिंग करी, डोपिंग करके होल बढ़ा दिए। देखो लिखा हुआ है ना, doping by indium increases N H to this, number of hole बढ़ा दिए, नंबर ऑफ होल बढ़ा दिए भाई, नंबर ऑफ होल कितने कर दिए, 4.5 इंटू दस की पावर 22। तो एक बात तो तय हो गई कि अगर होल बढ़ाए हैं तो पी टाइप semiconductor है बेटा, एन टाइप नहीं हो सकता। ठीक है जी, पी टाइप semiconductor है, ये बात तो क्लियर हो गई है क्योंकि नंबर ऑफ होल बढ़ाए हैं। ठीक है जी, बस अब इलेक्ट्रॉन की कंसंट्रेशन आपको बतानी है, तो N E N H is equals to N I का स्क्वायर, एन आई का स्क्वायर करो, 1.5 दो बार, 10 की पावर 16 भी दो बार, क्योंकि एन आई का स्क्वायर किया है बेटा, एन आई का स्क्वायर और अपॉन एन एच से डिवाइड कर दो, 4.5 इंटू दस की पावर 22। ठीक है, लो सॉल्व कर लेते हैं इसको। ये 3 पे, ये 10 की पावर 6, और ये 1.5 बाई थ्री और ये 10 की पावर 10 बचेगा बेटा ऊपर, 10 की पावर 6 है, ये 10 की पावर 16 है, ये पॉइंट फाइव बचेगा इंटू 10 की पावर 10, तो 5 इंटू दस की पावर 9 कहाँ है, कहाँ है मेरे भाई, कहाँ है, ये रहा 5 इंटू दस की power 9, option A, A for apple, जी हाँ ए फॉर एप्पल आ गया है, जी हाँ, समझ में आया, आसान है भाई। सेट योर हार्ट अबलेज, जी हाँ, सेट योर हार्ट अबलेज का मतलब अपने हार्ट में आग लगा दो, यही है। अरे क्यों भैया अपने दिल में आग क्यों लगा रहे हो, हम्म, क्यों अपने दिल में आग लगा रहे हो, फालतू में लगानी है क्या आग? <laughs> सेट योर हार्ट अबलेज। चलो फिर आई होप समझ गए होंगे। Electrical conductivity in semiconductors, semiconductors के अंदर जो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी होती है वो क्या होती है, उसका भी एक फॉर्मूला होता है बेटा, ध्यान से सुनिएगा, ठीक है जी। कुछ चीजें हैं जो मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूंगा। semiconductor के अंदर जो करंट आता है वो इलेक्ट्रॉन का करंट भी होता है और होल्स का करंट भी होता है, ठीक है जी। इलेक्ट्रॉन्स का करंट भी होता है और होल्स का करंट भी होता है। आपने करंट इलेक्ट्रिसिटी में फॉर्मूला पढ़ा होगा, current is equals to N E A V D, N E A V D पढ़ा है, बस तो इसको लगा दो, number density of electrons into electronic charge into area into drift velocity of electrons, फिर number density of holes into electronic charge into area into velocity of holes. यहां पे देखो कंडक्टर्स के अंदर सिर्फ इतना आता है, सिर्फ इलेक्ट्रॉन्स का, semiconductor में होल्स का भी ऐड हो जाता है, N E A V D, N E A V D दोनों का ऐड हुआ है, ठीक है जी। इसको जब हम और सॉल्व करते हैं, अब हम डेरिवेशन पे नहीं जाएंगे, इसको जब हम और सॉल्व करते हैं तो हमारे पास इसकी कंडक्टिविटी आ जाती है सिग्मा, सिग्मा होता है वन अपॉन रेजिस्टिविटी। इसको और सॉल्व करके हमारे पास इसकी कंडक्टिविटी आ जाती है, उसका डायरेक्ट फॉर्मूला लिख रहा हूं मैं, और उसमें जो चीजें मैं आपको बता रहा हूं वो भी देख लीजिएगा। Sigma is the conductivity, obviously that is one upon resistivity, जो कि साफ साफ लिखा हुआ है। ई है electronic charge, number density of electron, number density of holes. ये म्यू जो यूज किया गया बेटा, म्यू होता है मोबिलिटी, म्यू होता है मोबिलिटी। मोबिलिटी का फॉर्मूला होता है drift velocity per unit electric field. Mobility का फॉर्मूला होता है drift velocity per unit electric field. तो वहां से ये फॉर्मूला डिराइव हो जाता है, हमें डेरिवेशन पे नहीं जाना। मैंने आपको फर्स्ट स्टेप बता दिया डेरिवेशन का, ठीक है जी। फिर उसके बाद लास्ट में मैंने उसका आंसर लिखा है मोबिलिटी की फॉर्म में। Electronic charge, number density of electron, number mobility of electron, number density of hole, mobility of hole. इससे semiconductor की कंडक्टिविटी का पता चल जाता है, ठीक है। इसमें ध्यान देने वाली बात एक ये है, बहुत सबसे ध्यान देने वाली बात, देखो यहां पे भी मैंने ई लिखा है, यहां पे भी मैंने ई लिखा है, इलेक्ट्रॉन पे भी ई चार्ज है और होल पे भी ई चार्ज है। होल एक्चुअल में क्या चीज है? इलेक्ट्रॉन की कमी। तो इलेक्ट्रॉन पे जितना चार्ज नेगेटिव में होगा, होल में उतना ही चार्ज पॉजिटिव में होगा, इसीलिए दोनों में ई लिखा है। इलेक्ट्रॉन में जितना चार्ज नेगेटिव में होगा, होल में उतना ही चार्ज पॉजिटिव में होगा। इलेक्ट्रॉन्स की कमी की वजह से होल बनता है, ठीक है जी। होल पे उतना ही चार्ज पॉजिटिव है जितना इलेक्ट्रॉन पे नेगेटिव है, ठीक है जी। क्लियर? ये फॉर्मूला बस आपको याद रखना है, कहीं पे आ जाए डायरेक्ट लगाइए और कंडक्टिविटी निकालिए, और आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की आवश्यकता है ही नहीं। चलिए भैया अब आ जाओ पीएन जंक्शन डायोड पे। पी टाइप पढ़ लिया, अच्छा है सर, बहुत अच्छा है। एन टाइप भी पढ़ लिया है सर, पी टाइप भी पढ़ लिया है सर। अब पी और एन टाइप को कंबाइन करेंगे। जी हाँ, अब हम पी और एन टाइप को क्या करेंगे, कंबाइन करेंगे और बनाएंगे पीएन जंक्शन डायोड। सुनिए, when p-type semiconductor is brought in close contact with the n-type semiconductor, then PN junction or junction diode is formed. ठीक है जी। तो अब पीएन जंक्शन में होता क्या है, ध्यान से सुनिएगा। मैं यहां पे एक डब्बा बना रहा हूं, डब्बा बना रहा हूं, एक तरफ पी लिख रहा हूं, एक तरफ एन लिख रहा हूं। पी टाइप semiconductor में होल्स मेजॉरिटी में होते हैं, तो पी टाइप semiconductor में होल्स ज्यादा दिखाओ, इक्का दुक्का इलेक्ट्रॉन भी दिखा दो, इक्का दुक्का इलेक्ट्रॉन भी दिखा दो, होल ज्यादा दिखाओ। एन टाइप semiconductor में इलेक्ट्रॉन्स ज्यादा दिखाओ, इलेक्ट्रॉन्स ज्यादा दिखाओ और इक्का दुक्का होल भी दिखा दो।
ठीक है जी, इक्का दुक्का होल भी दिखा दो, इलेक्ट्रॉन ज्यादा दिखाओ और इक्का दुक्का होल भी दिखा दो। ठीक है जी, ये इसको रिप्रेजेंट करने का तरीका है। इसमें मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स कौन है? होल्स, और इसमें मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स कौन है? इलेक्ट्रॉन्स। इसमें माइनॉरिटी क्या है? इलेक्ट्रॉन्स। इसमें माइनॉरिटी क्या है? होल्स। ये क्या है? पीएन जंक्शन। जब पी टाइप और एन टाइप सेमीकंडक्टर्स को आपस में हमने क्या किया है? कंबाइन किया है। अब कंबाइन करने के बाद सर क्या ऐसे ही कंबाइन हो जाता है? ठीक है जी, पी और एन टाइप को लाके जोड़ दिया और ठीक है जी पी, पी एन जंक्शन बन गया। नहीं, इसमें कुछ प्रोसेसेस होते हैं, इसमें कुछ प्रोसेसेस होते हैं जो कि हमें यहाँ पे पढ़ने हैं। अरे भैया प्रोसेसेस सुनो, तो processes during PN junction, PN junction के दौरान क्या प्रोसेसेस होते हैं, आओ आओ हम आपके सामने यहाँ पे डिस्कस करते हैं कि पीएन जंक्शन में क्या-क्या प्रोसेसेस हमें देखने को मिलते हैं। जी हाँ, तो पीएन जंक्शन में कौन-कौन से प्रोसेसेस होते हैं आइए देखते हैं। फिर से वही बनाया डब्बा, जी हाँ डब्बा बन गया है। क्या डब्बा बन गया है? अरे डब्बा बन जा, हाँ डब्बा बन गया। पी में होल ज्यादा दिखा दो, इक्का दुक्का इलेक्ट्रॉन दिखा दो, एन में इलेक्ट्रॉन ज्यादा दिखा दो, इक्का दुक्का होल दिखा दो। ठीक है जी, ये जगह छोड़ी है, ये क्यों छोड़ी अभी आपको पता चल जाएगा। होगा क्या कि इसमें स्टार्ट होगा एक प्रोसेस, वो प्रोसेस होगा diffusion process. That process is called diffusion process. इधर होल ज्यादा है, इधर इलेक्ट्रॉन ज्यादा है, कंसंट्रेशन का डिफरेंस है। तो आपको डिफ्यूजन प्रोसेस का पता होगा, डिफ्यूजन के बारे में आपने सुना होगा, गैसेस के डिफ्यूजन के बारे में भी सुना होगा। डिफ्यूजन में क्या होता है कि कंसंट्रेशन, कोई भी चीज हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ जाती है डिफ्यूजन प्रोसेस। तो इधर होल ज्यादा है और इधर इलेक्ट्रॉन ज्यादा है भाई, तो इधर होल्स ज्यादा है तो ये इधर जाएँगे लोअर कंसंट्रेशन की तरफ, और इधर इलेक्ट्रॉन्स ज्यादा हैं तो ये इधर जाएँगे, यानी कि अपने लोअर कंसंट्रेशन की तरफ। आप देखोगे यहाँ पे कि इधर होल्स ज्यादा मात्रा में है तो होल्स हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ जाने की कोशिश करेंगे। सिमिलरली इलेक्ट्रॉन्स इधर ज्यादा हैं तो इलेक्ट्रॉन्स इधर की तरफ जाने की कोशिश करेंगे हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ। जैसे ही इलेक्ट्रॉन्स इधर आएँगे, मेरी बात ध्यान से सुनना, जैसे ही इलेक्ट्रॉन्स इधर आए, इलेक्ट्रॉन्स पी टाइप की तरफ आ रहे हैं, किसकी तरफ? पी टाइप की तरफ आ रहे हैं भाई। जैसे ही इलेक्ट्रॉन्स पी टाइप की तरफ आ रहे हैं, वो इधर के एटम से आके टकराएंगे, है ना। पी टाइप में सिर्फ, या पी टाइप या एन टाइप कोई भी semiconductor है, सिर्फ उसमें इलेक्ट्रॉन्स या होल्स थोड़ी हैं, एटम्स भी तो प्रेजेंट है ना, है ना, एटम्स भी तो प्रेजेंट है। Silicon atom, aluminium atom, phosphorus atom या कोई भी और एटम, वो भी तो प्रेजेंट है। तो जब इलेक्ट्रॉन्स उधर जाएंगे तो वो एटम से रास्ते में टकराएंगे, और जैसे ही वो रास्ते में एटम से टकराएंगे तो उन एटम्स को कर देंगे नेगेटिवली चार्ज्ड, उन एटम्स को कर देंगे नेगेटिवली चार्ज्ड, तो उन एटम्स पे नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, उन एटम्स पे नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, और इधर हो जाएगी इलेक्ट्रॉन्स की कमी, इधर हो जाएगी इलेक्ट्रॉन्स की कमी, तो इधर आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज। ध्यान से सुनिएगा, इलेक्ट्रॉन्स जब उधर गए तो उधर के एटम्स से टकराएंगे जाके, और उधर के एटम्स से जब टकराएंगे तो उसको नेगेटिवली चार्ज कर देंगे, और इधर इलेक्ट्रॉन्स की कमी हो जाएगी तो इधर आ जाएगा क्या? पॉजिटिव चार्ज। यानी कि दोनों साइड में पॉजिटिव और नेगेटिव आयंस क्रिएट हो जाएंगे, यानी कि दोनों साइड में पॉजिटिव और नेगेटिव आयंस क्रिएट हो जाएंगे बेटा। यहां पे हम यहां पे लिख सकते हैं positive and negative ions are created near the junction, near the junction. Positive and negative ions are created near the junction. This layer is called, इस लेयर का नाम रखा गया डिप्लीशन लेयर। जो ये पॉजिटिव और नेगेटिव आयंस की जो लेयर है, इस लेयर का नाम रखा गया क्या? डिप्लीशन लेयर। जी हाँ, इस लेयर का नाम रखा गया है क्या? डिप्लीशन लेयर। भाई पॉजिटिव और नेगेटिव आयंस यहां पे क्रिएट हो गए और इसकी वजह से यहां पे क्रिएट हो गई है एक डिप्लीशन लेयर जिसके अंदर पॉजिटिव और नेगेटिव आयंस हैं। दीज आयंस आर इमोबाइल, ये आयंस मूव नहीं कर सकते भैया। These ions are immobile, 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 ये मूव नहीं कर सकते। मूव कौन कर सकते हैं? इलेक्ट्रॉन्स एंड होल्स, होल्स या इलेक्ट्रॉन्स। ये बीच में जो आयंस यहां पे क्रिएट हुए हैं ये मूव नहीं कर सकते, ये सिर्फ एक डिप्लीशन लेयर क्रिएट कर रहे हैं। पीएन जंक्शन में ये डिप्लीशन लेयर क्रिएट कर रहे हैं। ये देखो, ये बीच में जंक्शन है, इधर पी है, इधर एन है, बीच में जंक्शन है, तो ये बीच में डिप्लीशन लेयर क्रिएट कर रहे हैं। ये आयंस इमोबाइल होते हैं, इमोबाइल जो कि मूव नहीं कर सकते, ठीक है जी, जो कि मूव नहीं कर सकते। तो ये जो प्रोसेस है, इस प्रोसेस को कहते हैं डिफ्यूजन।
और इस करंट को कहते हैं डिफ्यूजन करंट। इस प्रोसेस को कहते हैं डिफ्यूजन, और इसकी वजह से जो करंट आता है इसको कहते हैं डिफ्यूजन करंट, जो कि मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स की वजह से होता है। जब मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स मूव करते हैं तो उनकी वजह से होता है। होल्स जब उधर मूव करते हैं, इधर होल्स मेजॉरिटी में है, इधर इलेक्ट्रॉन्स मेजॉरिटी में है। मेजॉरिटी वाले उधर मूव करेंगे, मेजॉरिटी वाले होल्स उधर मूव करेंगे, मेजॉरिटी वाले इलेक्ट्रॉन्स इधर जाएंगे। उसकी वजह से जो करंट आता है वो है डिफ्यूजन करंट, और उसकी वजह से क्या क्रिएट होती है, एक डिप्लीशन लेयर क्रिएट होती है। क्या क्रिएट होती है? डिप्लीशन लेयर क्रिएट होती है। क्लियर हो रही है बात? बोलो भाई। ठीक है जी, डिप्लीशन लेयर क्रिएट होती है, इस प्रोसेस को क्या कहते हैं? डिफ्यूजन। करंट कौन सा है? डिफ्यूजन करंट है। किसकी वजह से? मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स की वजह से। ओके, अब सुनो आगे, ये जो डिफ्यूजन लेयर क्रिएट हुई, सॉरी डिप्लीशन लेयर क्रिएट हुई, ये अब उल्टा काम करना शुरू कर देती है। अभी मैं आपको बताता हूं कैसे। ये होल दिखा दिए, ठीक है जी, इक्का दुक्का इलेक्ट्रॉन दिखा दिया, यहां पे इलेक्ट्रॉन दिखा दिए और इक्का दुक्का होल दिखा दिए। यहां पे कौन दिखा दिए? नेगेटिव चार्ज दिखा दिया, ये पॉजिटिव चार्ज दिखा दिया। अब यहां पे देखिएगा, नेगेटिव और पॉजिटिव चार्ज यहां पे क्रिएट हो गए। इसकी वजह से यहां पे एक हाइपोथेटिकल बैटरी अज्यूम कर सकते हो आप। इस नेगेटिव और पॉजिटिव चार्ज की वजह से यहां पे डिप्लीशन लेयर के अलोंग आप एक बैटरी अज्यूम कर सकते हो, और उस बैटरी का हम नाम दे रहे हैं potential barrier, VB, potential barrier. यहां पे एक हाइपोथेटिकल बैटरी अज्यूम कर सकते हैं, ठीक है जी, लिख देता हूं कि this is the hypothetical battery. ठीक है जी, एक हाइपोथेटिकल बैटरी यहां पे अज्यूम कर सकते हैं। ये hypothetical battery as a potential barrier act कर रही है, ठीक है जी, ये as a potential barrier act कर रही है। किसके लिए, अब कैसे एक्ट करेगी ध्यान से सुनिएगा भाई। यहां पे पॉजिटिव और नेगेटिव आयंस क्रिएट हो गए, यहां पे एक आप हाइपोथेटिकल बैटरी मान सकते हो। ओके, ये बैटरी अब कर क्या रही है, इस बैटरी का इधर पॉजिटिव है, इधर नेगेटिव है, ठीक है, ये होल्स को इधर जाने से रोक रही है, होल्स को इधर जाने से रोक रही है, क्योंकि बैटरी उस तरफ पॉजिटिव है। देखो तो होल्स के पास कौन सा चार्ज है, पॉजिटिव, तो ये होल्स को उधर जाने से रोकेगी, होल्स को उधर जाने से रोकेगी क्योंकि उधर क्या है, पॉजिटिव, और इधर इलेक्ट्रॉन्स को आने से रोकेगी, इधर इलेक्ट्रॉन्स को आने से रोकेगी भाई, उधर होल्स को जाने से रोकेगी और इधर इलेक्ट्रॉन्स को आने से रोकेगी क्योंकि इधर नेगेटिव चार्ज है। ये काम करेगी उल्टा, ये सपोर्ट करती है माइनॉरिटी को। ये जो बैटरी सपोर्ट करती है ना बेटा, ये करती है माइनॉरिटी को सपोर्ट। ये कहेगी कि मेरे पास इधर नेगेटिव है, मेरे पास इधर नेगेटिव है, तो ये होल्स को इधर बुलाएगी कि आओ होल्स मेरी तरफ आओ, आओ होल्स मेरी तरफ आओ। सिमिलरली ये बैटरी इधर पॉजिटिव है तो इधर अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन्स को बुलाएगी। राइट साइड में यानी कि एन साइड में ये बैटरी पॉजिटिव है तो ये अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन्स को बुलाएगी। ये माइनॉरिटी को सपोर्ट करती है, ये सपोर्ट करती है माइनॉरिटी को, सपोर्ट्स माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स। ये माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स को सपोर्ट करती है भाई ये बैटरी। ये हाइपोथेटिकल बैटरी है जो कि माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स को सपोर्ट करती है, क्योंकि ये होल्स को इस तरफ बुलाएगी लेफ्ट में और इलेक्ट्रॉन्स को उधर बुलाएगी। ठीक है जी, इलेक्ट्रॉन्स को उस तरफ बुलाएगी। क्लियर हुआ? ठीक है जी, होल्स को इस तरफ, इलेक्ट्रॉन्स को इस तरफ, यानी कि ये माइनॉरिटी को सपोर्ट कर रही है। इससे जो करंट डेवलप होता है ना, उस करंट को कहते हैं ड्रिफ्ट करंट। उस करंट को कहते हैं ड्रिफ्ट करंट। और किसकी वजह से आता है? माइनॉरिटी की वजह से आता है। तो ये बैटरी माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स को सपोर्ट करती है और उल्टी डायरेक्शन में ड्रिफ्ट करंट शुरू हो जाता है। ठीक है जी, ये करंट उल्टा है पहले वाले करंट के। पहले वाले में क्या था, होल्स इधर जा रहे थे, इलेक्ट्रॉन्स इधर आ रहे थे। अब इसमें क्या है, इलेक्ट्रॉन उधर जा रहे हैं, होल्स इधर आ रहे हैं। तो ये करंट उल्टा करंट है और इस करंट का नाम क्या है, ड्रिफ्ट करंट। तो शुरू में इनिशियली, शुरू में अगर बात की जाए तो सिर्फ डिफ्यूजन करंट होता है। ठीक है जी, शुरू में डिफ्यूजन करंट जो है वो ड्रिफ्ट करंट से बहुत ज्यादा होता है भाई। शुरू में माइनॉरिटी को कोई नहीं पूछ रहा यहां पे, ठीक है जी, माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स को यहां पे कोई नहीं पूछ रहा। लेकिन धीरे धीरे जब इस बैटरी का प्रभाव बढ़ता जाएगा तो ये बैटरी माइनॉरिटी को सपोर्ट करेगी। तो फाइनली एट स्टेडी स्टेट, ये ग्रीन से नहीं लिखना है ना, आई थिंक, हाँ ग्रीन से नहीं लिखना है, सॉरी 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 यार, ये ग्रीन से नहीं लिखना है भाई, इससे लिखना है। Initially, initially Diffusion करंट, आई डिफ्यूजन, एक तो ये बड़ा पंगा है यार, ऐसे तो कलर मेरे को याद रखने पड़ेंगे कि इस कलर से लिख सकते हैं या इस कलर से नहीं लिख सकते हैं। हाँ, तो शुरू में डिफ्यूजन करंट जो है वो ड्रिफ्ट करंट से ज्यादा है, और फाइनली जब स्टेडी स्टेट आ जाएगी, फाइनली जब स्टेडी स्टेट आ जाएगी तो डिफ्यूजन और ड्रिफ्ट दोनों करंट बराबर हो जाएंगे। ठीक है जी, फाइनली जब स्टेडी स्टेट आ जाएगी तो डिफ्यूजन और ड्रिफ्ट करंट बराबर आ जाएंगे। तो स्टेडी स्टेट रीच हो गई, नेट करंट जीरो हो गया। स्टेडी स्टेट रीच हो गई, नेट करंट जीरो हो गया, डिफ्यूजन करंट को ड्रिफ्ट ने कैंसिल कर दिया, स्टेडी स्टेट आ चुकी है, डिफ्यूजन और ड्रिफ्ट बराबर हो चुके हैं और आपका पीएन जंक्शन में सारे प्रोसेसेस हो चुके हैं। और एक राज की बात बताऊं, ये जितना भी मैंने आपको समझाया कि ये जो प्रोसेस हो रहे हैं पीएन जंक्शन में डिफ्यूजन और ड्रिफ्ट, ये होने में कुछ माइक्रो सेकंड लगते हैं बस। जैसे ही आप पीएन जंक्शन को कंबाइन करते हो कुछ माइक्रो सेकंड लगते हैं, कुछ माइक्रो सेकंड बस, जस्ट दैट्स इट, उसके अलावा कुछ टाइम नहीं लगता। तो शुरू में प्रोसेस कौन सा हुआ है, डिफ्यूजन का। ठीक है जी, डिफ्यूजन की वजह से डिप्लीशन लेयर क्रिएट हुई, पोटेंशियल बैरियर क्रिएट हुआ, डिफ्यूजन मेजॉरिटी को सपोर्ट कर रहा था, ये बैरियर जो है ऑपोजिट यानी कि माइनॉरिटी को सपोर्ट कर रहा है, वो करंट है ड्रिफ्ट करंट। शुरू में डिफ्यूजन ज्यादा होगा, बाद में दोनों बराबर हो जाएंगे और स्टेडी स्टेट रीच हो जाएगी। ठीक है जी, और स्टेडी स्टेट क्या हो जाएगी, रीच हो जाएगी। क्लियर हो रहा है? अब ग्राफ बनाता हूं, इसका ग्राफ भी बन जाएगा बेटा, पीएन जंक्शन का ग्राफ बन जाएगा। देखो पी की तरफ नेगेटिव है और एन की तरफ पॉजिटिव है, पी की तरफ पॉजिटिव और एन की तरफ नेगेटिव है, इनके बीच का ग्राफ बन जाता है, पोटेंशियल का ग्राफ बनता है बेटा। लो पोटेंशियल का ग्राफ बनाता हूं आपके लिए। ये पोटेंशियल का ग्राफ है, इधर पी साइड है, इधर एन साइड है, और दोनों के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस है वीबी, क्योंकि इधर वाला जो एन साइड है वो हायर पोटेंशियल पे है, इधर पॉजिटिव है इधर नेगेटिव है, एन साइड की तरफ पॉजिटिव है और पी साइड की तरफ नेगेटिव है, तो एन साइड हायर पोटेंशियल पे है as compare to the P side, और दोनों के बीच में जो बैरियर है वो है potential barrier that is denoted by VB. तो एन साइड जो है वो हायर पोटेंशियल पे आपको दिखाई दे रही है और पी साइड क्या है, लोअर पोटेंशियल पे। याद रखिएगा पीएन जंक्शन में N side lower, uh, sorry higher potential पे होती है और पी साइड होती है लोअर पोटेंशियल पे। ठीक है जी, हम्म, कंगा मिल गया यार, बाल वाल सेट कर लें क्या? सही लग रहा हूँ या नहीं लग रहा हूँ बता देना भाई। हाँ वाह, कंगे का भी यही कलर है जो मैंने जिस कलर से लिखा है। कमाल भाई कमाल, वाह वाह वाह, क्या बात है। क्लियर हो रही है? हाँ जी, ग्रेट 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 ग्रेट। हाँ जी, ये सवाल आ गया, ये सवाल आ गया। आपको दिखाई दे रहा है क्या? दिखाई दे रहा है? पूरी स्क्रीन दिखाई दे रही है क्या? हम्म <laughs> शुक्रिया भाई, मस्त लग रहा हूं। ओके ओके ओके, चलो अब इधर देखिए, in an unbiased PN junction, देखो ये question, in an unbiased PN junction कौन सा ऑप्शन सही है? जी हाँ, कौन सा ऑप्शन सही है? बताओ बताओ बताओ, ऑप्शन बता दो। High potential is at N side, low potential is at P side, बिल्कुल सही। एन हाई पोटेंशियल पे होता है, एन क्या होता है? हाई पोटेंशियल पे होता है। क्लियर हो रही है बात? ठीक है जी, एन जो है वो हाई पोटेंशियल पे होता है भाई, और पी है जो लोअर पोटेंशियल पे। बहुत बढ़िया। अगला सवाल, डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड, बता दो बता दो, दिमाग लगाओ, दिमाग लगाओ भाई। मैंने कहा थ्योरी वाले क्वेश्चंस बहुत आएंगे, ठीक है जी। न्यूमेरिकल्स तो मैं आपको करवाऊंगा ही, ठीक है जी। जिस जिस चीज पे न्यूमेरिकल बन रहे हैं, जैसे लॉ ऑफ मास एक्शन पे न्यूमेरिकल बना वो भी मैंने आपको करवाया, लेकिन बीच बीच में थ्योरी वाले क्वेश्चंस जो हैं वो बहुत आ रहे हैं। जी हाँ, इस थ्योरी वाले क्वेश्चन का जवाब दीजिए भाई, इस थ्योरी वाले क्वेश्चन का जवाब दीजिए। पीएन जंक्शन डायोड में इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन क्या होती है? इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन देखो देखो देखो, आपने पढ़ा ही होगा कि इलेक्ट्रिक फील्ड हमेशा पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ होती है बेटा, पता है ना, इलेक्ट्रिक फील्ड पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ होती है। तो इधर एन है, इधर पी है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड होती है पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ। ये रही इलेक्ट्रिक फील्ड, ये रही इलेक्ट्रिक फील्ड एन से पी की तरफ। B for Bombay, O B for Bombay, ओ बम्बे बम्बे बम्बे, जी हाँ बी ऑप्शन आएगा भाई, बी फॉर बॉम्बे। क्लियर हो रही है बात? ठीक है जी। I hope that should be very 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 clear.
सर बायस कब होता है? बायस कब होता है? बायस भी अभी बताएंगे, बायस भी अभी बताएंगे। अनबायस का मतलब होता है, ये पिछले क्वेश्चन में अनबायस यूज किया था ना, कि नो बैटरी कनेक्टेड, हमने खुद से कोई बैटरी नहीं लगाई। वो पोटेंशियल बैरियर वाली बैटरी नहीं बेटा, वो तो हाइपोथेटिकल बैटरी है, वो एक्चुअल में कुछ नहीं है। हमने खुद से कोई बैटरी नहीं लगाई, ठीक है जी, उसको कहते हैं अनबायस होना, अनबायस होना। अब सुनो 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 सुनो, सिंबल फॉर पीएन जंक्शन, ये तो हो गया। हाँ, सिंबल फॉर पीएन जंक्शन, ऐसा ट्रायंगल बनाते हैं, ऐसी साइड बनाते हैं, इस ट्रायंगल को पूरा भर दो चाहे अंदर से, इस साइड पी लिखते हैं, इस साइड एन लिखते हैं, ये होता है सिंबल फॉर पीएन जंक्शन। ये पीएन जंक्शन का सिंबल है बेटा। ट्रायंगल है, ट्रायंगल की साइड पी और दूसरी साइड जो डंडी सी खींची है इस साइड एन होता है भाई, ठीक है जी, भाई लोग समझने का है भाई, ठीक है जी, हाँ ओके। अब है बायसिंग। देखो बेटा ध्यान से मेरी बात समझना, बायस वर्ड का सिंपल अंग्रेजी में मतलब पता करो आप, अंग्रेजी में, ठीक है जी। वैसे तो अंग्रेजी मेरी इतनी अच्छी नहीं है, मेरी अंग्रेजी बिल्कुल ही जो है आपको पता ही है, लेकिन फिर भी अनबायस का मतलब होता है कि मैं किसी की तरफ नहीं हूँ, मैं न्यूट्रल हूँ, मैं ना तो अपने दोस्त की तरफ हूँ ना ही मैं अपने दुश्मन की तरफ हूँ, अनबायस्ड हूँ, मतलब कोई बैटरी नहीं लगाई गई तो उसमें वो पीएन जंक्शन अनबायस्ड होता है कि ना तो उसका झुकाव पी की तरफ होता है ना ही एन की तरफ होता है। अब बायसिंग लगाई गई है, अब वो किसी एक की तरफ झुकाव उसका आएगा, ठीक है जी, तो बायसिंग कहते हैं उसे। अब वो बायस्ड हो जाएगा, ठीक है जी। तो बायसिंग का मतलब किसी एक की तरफ झुक जाना, किसी एक की तरफ झुक के निर्णय देना अपना, ठीक है जी, हाँ। फॉरवर्ड बायसिंग, फॉरवर्ड बायसिंग में क्या होता है सुनिएगा। फॉरवर्ड बायसिंग में आप काम करते हो, पी की साइड में आप पॉजिटिव और एन की साइड में आप नेगेटिव रखते हो। पी की साइड में हायर पोटेंशियल और एन की साइड में लोअर पोटेंशियल, एन की साइड में लोअर पोटेंशियल। ये जो हमने बैटरी मानी थी हाइपोथेटिकल बैटरी, इसका उल्टा हमने जो बैटरी लगाई है ये वो है। ध्यान से सुनिएगा, ठीक है जी। ये एक बैटरी तो वो है जो हाइपोथेटिकल है, वो तो अपने आप डेवलप हुई है, मैंने नहीं लगाई, मैंने नहीं लगाई। ये इधर पॉजिटिव उधर नेगेटिव है।
ये मैंने लगाई है जो P की साइड पॉजिटिव और N की साइड नेगेटिव, ठीक है जी, P की साइड पॉजिटिव और N की साइड नेगेटिव। P मतलब होल्स, मेजॉरिटी में सिर्फ होल्स दिखा रहा हूं मैं, N में सिर्फ इलेक्ट्रॉन्स दिखा रहा हूं। वैसे इक्का दुक्का होल्स भी होंगे N में, लेकिन नहीं दिखा रहे, ठीक है जी, सिर्फ मेजॉरिटी वाले दिखा रहा हूं। P में होल्स मेजॉरिटी में, N में इलेक्ट्रॉन्स मेजॉरिटी में, ठीक है जी। अब यहां पे देखिएगा हो क्या रहा है, P की साइड पॉजिटिव, N की साइड नेगेटिव। करंट इसमें जो आएगा मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स की वजह से आएगा और इसको फॉरवर्ड करंट कहा जाएगा। जी हाँ, ये बैटरी मेजॉरिटी को सपोर्ट करेगी भाई, ये बैटरी मेजॉरिटी सपोर्टिंग है। आप देखो ये बैटरी उल्टी लगी हुई है, जो पोटेंशियल बैरियर वाली बैटरी है उसका उल्टा लगी हुई है, ये उल्टा लगी हुई है ना, वो माइनॉरिटी को सपोर्ट करती है, तो ये किसको सपोर्ट करेगी, मेजॉरिटी को, ठीक है जी। ये होल्स को उधर मूव करवाएगी और इलेक्ट्रॉन्स को इधर मूव करवाएगी, होल्स को उधर मूव करवाएगी, इलेक्ट्रॉन्स को इधर मूव करवाएगी। और जो करंट आएगा वो कैसा करंट है बेटा, फॉरवर्ड करंट है। कैसा करंट है, फॉरवर्ड करंट है। ये करंट आता है मिली एम्पियर्स में and is considered large as compare to the reverse biased. ये करंट मिली एम्पियर्स में आता है और लार्ज होता है as compare to reverse biased, ठीक है जी। रिवर्स बायस में इससे भी छोटा करंट आएगा। देखो जो कंडक्टर्स में जो करंट आता है ना वो एम्पियर्स में आता है, एक एम्पियर, दो एम्पियर, तीन एम्पियर, चार एम्पियर, दस एम्पियर। जो सेमीकंडक्टर्स में करंट आता है वो आता है मिली एम्पियर्स में, माइक्रो एम्पियर्स में। सेमीकंडक्टर्स में अगर हम फॉरवर्ड बायसिंग करते हैं तो फॉरवर्ड बायसिंग के अंदर करंट मिली एम्पियर्स में आता है, मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स की वजह से होता है और फॉरवर्ड करंट कहते हैं उसे, ठीक है जी। क्या ये बात क्लियर हो रही है? मिली एम्पियर्स में और रिवर्स बायस्ड के मुकाबले में बहुत ज्यादा है। इसके केस में जो पोटेंशियल बैरियर की हाइट है वो डिक्रीज हो जाती है। ये जो पोटेंशियल बैरियर हमने बनाया था ना बेटा, ये, ये देखो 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 देखो, ये जो हमने पोटेंशियल बैरियर बनाया था इसकी हाइट यहां पे रिड्यूस हो जाती है, ठीक है जी। इस पोटेंशियल बैरियर की हाइट यहां पे क्या हो जाती है, रिड्यूस हो जाती है। अब देखो ये पोटेंशियल बैरियर, क्योंकि हमने ऑपोजिट बैटरी लगाई है तो पोटेंशियल बैरियर की हाइट अब कम हो गई, वीबी माइनस वी हो गया, क्योंकि इसको अपोज किया है इसने तो वीबी माइनस वी हो गया, पोटेंशियल बैरियर की हाइट क्या हो गई, कम हो गई। क्या हो गई, कम हो गई, ठीक है जी। और डिप्लीशन लेयर की विड्थ भी कम हो जाती है, इसकी जो विड्थ है ये भी कम हो जाती है, ठीक है जी। तो पोटेंशियल बैरियर की हाइट भी कम हो जाती है और डिप्लीशन लेयर की विड्थ भी कम हो जाती है। दोनों तरफ से ही हमें फायदा होता है, दोनों तरफ से ही हमें फायदा होता है। क्या है, forward biased, forward biased, forward biased. Clear?
फॉरवर्ड कैरेक्टरिस्टिक। अब फॉरवर्ड करंट और फॉरवर्ड वोल्टेज के बीच में ग्राफ बनाएंगे। अब हम कैरेक्टरिस्टिक का मतलब देखो, कैरेक्टरिस्टिक का मतलब होता है ग्राफ बनाना। ग्राफ किसका? करंट का, ठीक है जी। ग्राफ बनेगा किसका? करंट का ग्राफ बनेगा विद रिस्पेक्ट टू वोल्टेज, ठीक है जी। ग्राफ बनेगा किसका? ग्रीन से तो नहीं लिखा कहीं पे, हाँ डर लगता है भैया आप तो कि कहीं हम ग्रीन से ना लिख दें। तो करंट और वोल्टेज के बीच ग्राफ बनेगा, ठीक है जी। पहली बात, ये कंडक्टर्स नहीं है। कंडक्टर में करंट और वोल्टेज के बीच का जो ग्राफ होता है वो कैसा होता है? Straight line. यहाँ पे ग्राफ स्ट्रेट लाइन नहीं होगा, कर्व्ड ग्राफ होता है। फॉरवर्ड में करंट मिली एम्पियर्स में आता है, वोल्टेज आप वोल्ट्स में लगाओगे, ठीक है जी। तो उससे जो है ग्राफ आपके पास बन के आएगा कुछ ऐसा ग्राफ होता है बेटा, कर्व्ड ग्राफ होता है, कुछ ऐसा ग्राफ होता है, बढ़ता चला जाता है, वोल्टेज बढ़ाने से करंट बढ़ता है, ऑब्वियस सी बात है, लेकिन ग्राफ कर्व्ड होता है भाई, ठीक है जी। एक समय ऐसा आता है, एक वोल्टेज ऐसी आती है जहां पे जहां पे ये करंट एकदम से शार्पली राइज करता है, जहां पे ये करंट एकदम से शार्पली राइज करता है, इस वोल्टेज को बोलते हैं knee voltage. Knee voltage, knee voltage इसका नाम क्यों पड़ा? क्योंकि इसकी जो शेप है आपके घुटने की तरह है। घुटना कहाँ होता है? हाथों में। कहाँ होता है घुटना? दिमाग में है, पैरों में। जी हाँ, पैर का घुटना उसकी जैसी शेप। अब पैर का घुटना तो नहीं दिखा, दिखा पाऊंगा, अरे भैया टांग तो नहीं उठा पाएंगे हम, लेकिन हाँ मैं आपको हाथ से ये घुटना दिखा सकते हैं। ये देखो हाथ से घुटना, घुटना तोड़ वोल्टेज, ये देखो पहले ग्राफ ऐसे जा रहा है, ये इसको पैर का घुटना मानो, ठीक है जी, इसको पैर का घुटना मानो। ये हाथ वाले को शायद एल्बो कहते हैं, एल्बो कहते हैं, क्या कहते हैं, हाँ जो भी कहते हैं यार, ठीक है, अंग्रेजी नहीं पता हमें। तो ये हाथ का घुटना <laughs> देखो ऐसे जा रहा ग्राफ, फिर ऐसे जा रहा, ठीक है जी, हाँ ऐसे जा रहा है। तो ये जो है घुटना तोड़ वोल्टेज है, ये वोल्टेज है घुटना तोड़ वोल्टेज। उसके बाद करंट शार्पली इंक्रीज करता है। क्यों करता है इंक्रीज? क्योंकि पोटेंशियल बैरियर ओवरकम हो जाता है। हमारी जो लगाई जाने वाली वोल्टेज है, हमारी जो लगाई जाने वाली वोल्टेज है अगर इसके बराबर हो जाए तो पोटेंशियल बैरियर खत्म हो गया। यानी कि जो ये बैटरी हमें रोक रही थी ना, ये जो माइनॉरिटी वाली बैटरी है, ये जो जो हमारी पोटेंशियल बैरियर वाली बैटरी है, ये हमें रोक रही थी, अब इसका बैरियर खत्म हो गया, ठीक है जी। अब ये जो पोटेंशियल डिफरेंस है ये खत्म हो गया, क्योंकि हमने जो वोल्टेज लगा दी वो भी वीबी के बराबर लगा दी, तो ये पोटेंशियल बैरियर क्या हो गया? जीरो हो गया, ठीक है जी। पोटेंशियल बैरियर जीरो हो गया, अब बैरियर खत्म हो गया, इसके बाद करंट शार्पली राइज करेगा। करंट क्या करेगा? शार्पली राइज करेगा भाई।
Its value is 0.3 volt for germanium, 0.7 volt for silicon. ये कुछ वैल्यूज हैं, अगर याद रह जाए तो अच्छी बात है कि भाई पोटेंशियल बैरियर की वैल्यू कितनी है या इस घुटना तोड़ वोल्टेज की वैल्यू कितनी है। सिलिकॉन का अगर बना हुआ है तो 0.7 वोल्ट, जर्मेनियम का बना हुआ है तो 0.3 वोल्ट। क्या ये बात क्लियर है? बोलो भाई, बोलो बोलो मेरे भाई, बोलो बोलो मेरे भाई, क्या बात समझ में आई? बहुत अच्छे। उसके बाद है रिवर्स बायसिंग। रिवर्स बायसिंग में उल्टा, रिवर्स बायसिंग में माइनॉरिटी की सपोर्टिंग होगी। जैसे ये बैटरी लगी हुई है वैसे ही आप एक और बैटरी लगा दो, इस माइनॉरिटी को सपोर्ट करने के लिए एक और बैटरी लगा दो। देखो जैसे ये बैटरी है वैसे ही ये बैटरी है, माइनॉरिटी को सपोर्ट करने की वजह से बैटरी लगा दी इन्होंने। माइनॉरिटी को सपोर्ट करती है, करंट अब माइनॉरिटी की वजह से आएगा। देखो पी एन, पी में होल ज़्यादा, इलेक्ट्रॉन उक्का दुक्का, इक्का दुक्का, उक्का दुक्का नहीं इक्का दुक्का। ये डायग्राम तो अब मेरे को याद ही हो गई है। अब इसमें क्या होता है, क्या चीज होती है भाई, इसमें माइनॉरिटी की सपोर्टिंग होती है, यानी कि इलेक्ट्रॉन्स उधर जाते हैं, होल्स इधर आते हैं, इलेक्ट्रॉन इधर जाते हैं, होल्स इधर आते हैं। तो इसमें जो करंट आता है वो रिवर्स करंट होता है, माइनॉरिटी की वजह से होता है, रिवर्स करंट होता है। और क्योंकि ये माइनॉरिटी की वजह से होता है तो बड़ा कम होता है। ये करंट माइक्रो एम्पियर्स में होता है और considered very small as compare to the forward biased. Forward biased के रिस्पेक्ट में बड़ा कम करंट होता है क्योंकि बेटा ये माइनॉरिटी की वजह से है, मेजॉरिटी की वजह से नहीं है। और माइनॉरिटी की संख्या जो है वो कम होती है, ये माइनॉरिटी की वजह से हमारे पास यहाँ पे आ रहा है। The height of potential barrier increases since the battery V supports the potential barrier VB। क्योंकि हमने जो बैटरी लगाई वो भी उसी डायरेक्शन में लगाई है जैसी वीबी है, तो इससे जो पोटेंशियल बैरियर की हाइट है वो बढ़ जाती है बेटा। इससे जो पोटेंशियल बैरियर की हाइट है वो बढ़ जाती है, वीबी प्लस वी हो जाता है। ठीक है जी, वीबी प्लस वी हो जाता है भाई, वीबी माइनस वी नहीं होता यहाँ पे, वीबी प्लस वी हो जाता है। क्या क्लियर है? क्लियर, बहुत बढ़िया, great great. Reverse characteristic, reverse characteristic में अब मैंने क्योंकि ऑब्वियसली बैटरी को उल्टा कनेक्ट किया है, ठीक है जी, बैटरी को उल्टा कनेक्ट किया है, तो यहाँ पे जो ग्राफ बनेगा, करंट और वोल्टेज का जो ग्राफ बनता है ना बेटा, वो थर्ड क्वाड्रेंट में बनता है, क्योंकि इसमें वोल्टेज भी नेगेटिव, देखो वोल्टेज भी नेगेटिव और करंट भी नेगेटिव, थर्ड क्वाड्रेंट इधर बनेगा ग्राफ, इधर बनेगा, क्योंकि उल्टा लगा रहे हैं ना, बैटरी की वोल्टेज उल्टी लगा रहे हैं, करंट की डायरेक्शन भी उल्टी हो गई, तो ग्राफ थर्ड क्वाड्रेंट में बनेगा। करंट माइक्रो एम्पियर में आएगा और ये वोल्ट्स में है। ऐसा ग्राफ बनता है। एक समय तक ऐसा लगता है कि जैसे करंट लगभग कांस्टेंट सा हो गया है, वैसा नहीं बढ़ता जैसे फॉरवर्ड में बढ़ता था। मेरी बात ध्यान से सुनो, जैसे फॉरवर्ड में बड़ी आसानी से करंट बढ़ जाता था वोल्टेज के बढ़ाने से, वैसा करंट इधर नहीं बढ़ता। एक समय तक लगने लगता है कि करंट लगभग रुक सा गया है, करंट ऑलमोस्ट कांस्टेंट सा हो गया है। फिर एकदम से करंट में शार्प इंक्रीज आता है, एकदम से करंट में शार्प इंक्रीज आता है, ठीक है जी, एकदम से करंट में शार्प इंक्रीज आता है। Reverse current increases very slowly, very slowly with increase in voltage up to a critical point. After critical point there is sharp increase in current. This voltage is called breakdown voltage. जहां पे ये शार्प इंक्रीज आता है इस वोल्टेज को VBR कहते हैं, ब्रेकडाउन वोल्टेज कहते हैं। एकदम से करंट में बहुत शार्प इंक्रीज आता है, एकदम से ग्राफ नीचे की तरफ जाएगा, करंट नेगेटिव में बढ़ता चला जाएगा, वोल्टेज में कोई खास चेंज इसके बाद नहीं आता। ऐसा लगता है कि वोल्टेज ऑलमोस्ट कांस्टेंट हो गई है। ये क्यों होता है, ये अभी हम डिटेल पढ़ेंगे इसकी जीनर डायोड के अंदर, ठीक है जी, डिटेल इसकी पढ़ेंगे। ये क्यों होता है इसकी डिटेल हम जीनर डायोड के अंदर पढ़ेंगे। अभी मैं जीनर डायोड पढ़ाऊंगा कुछ देर के बाद, रेक्टिफायर्स वगैरह करने के बाद आपको जीनर डायोड पढ़ाऊंगा, तो उसमें हम इसकी डिटेल को पढ़ेंगे, ठीक है जी। तो this voltage is called what, breakdown voltage, ठीक है जी। एकदम से करंट जो है वो शार्पली इंक्रीज करता है। क्लियर हो गया, बहुत बढ़िया। हाँ जी भाई, अब यहां पे आपके सामने सवाल आ गया है, 2006 और 2017 में आया हुआ सवाल है ये। आपसे पूछा गया है कि फॉरवर्ड बायस्ड इनमें से कौन सा है और रिवर्स बायस्ड कौन सा है। भाई बेटा ब्रेक देंगे लेकिन अभी नहीं, रेक्टिफायर्स करने के बाद ब्रेक दूंगा आपको। इसके बाद हम रेक्टिफायर्स करेंगे, उसके बाद ब्रेक मिलेगा, अभी नहीं मिलेगा। हाँ, उसमें आधा घंटा तकरीबन लग जाएगा, फिर उसके बाद ब्रेक होगा, मतलब सवा आठ के करीब आप मान सकते हो। तो which one of the following represents forward bias voltage, बताओ कौन सा इनमें से फॉरवर्ड बायस्ड है। देखो फॉरवर्ड बायस्ड में क्या होता है बेटा, ध्यान से सुनो। फॉरवर्ड बायस्ड में क्या होगा, पी की तरफ पॉजिटिव होना चाहिए, मतलब पी की तरफ फॉरवर्ड बायस्ड के लिए पी की तरफ हायर पोटेंशियल और एन की तरफ लोअर पोटेंशियल, यही होता है फॉरवर्ड बायस्ड, है ना। ये देखो, ये फॉरवर्ड बायस्ड होता है बेटा, this is forward biased. P की तरफ पॉजिटिव, एन की तरफ नेगेटिव। पॉजिटिव और नेगेटिव का मतलब क्या होता है? पॉजिटिव का मतलब होता है हायर पोटेंशियल, एचपी लिखा हुआ है देखो, और नेगेटिव का मतलब होता है लोअर पोटेंशियल, पी की तरफ हायर, एन की तरफ लोअर। तो आप देखो कि किसमें ऐसा है, इसमें देखो माइनस चार और माइनस तीन, इधर पी है इधर एन है। पहले पी एन बना लो, पी एन पी एन, इसमें गलती नहीं कर देनी। ये लोअर है, ये हायर है, ये माइनस तीन हायर है बेटा, इधर लोअर है, तो लोअर पोटेंशियल थोड़ी चाहिए पी की तरफ, नहीं। देखो माइनस टू या प्लस टू, तो ये माइनस टू लोअर है, ये भी नहीं हो सकता। जी हाँ, अब सुनो यहाँ पे थ्री वोल्ट फाइव वोल्ट, कौन सा लोअर है? थ्री वोल्ट, तो पी की तरफ लोअर आ गया। अब यहाँ पे जीरो माइनस टू, जीरो और माइनस टू में से कौन सा हायर है? ये हायर है, यही ऑप्शन है बेटा। पी की तरफ क्या होना चाहिए? हायर पोटेंशियल होना चाहिए, इसको फॉरवर्ड बायसिंग कहते हैं। बात समझ में आई? डी फॉर दिल्ली। बाकी तीनों क्या है फिर? बाकी तीनों क्या है? रिवर्स। बाकी तीनों कौन से बायस्ड है? रिवर्स बायस्ड है भाई। बाकी तीनों कौन से बायस्ड हैं? Reverse biased. Reverse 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 reverse. बहुत अच्छे, आगे बढ़ो। सुनो मेरी बात, कंडक्टर्स के केस में अगर मैं कंडक्टर्स की बात करता हूं तो कंडक्टर्स के केस में जो रेजिस्टेंस होता है वो V बाय आई होता है। सिंपल ग्राफ स्ट्रेट लाइन होता है करंट और वोल्टेज के बीच का। अगर इसमें हम करंट और वोल्टेज के बीच का ग्राफ बनाते हैं तो वो स्ट्रेट लाइन बनता है, ठीक है जी। और रेजिस्टेंस आता कैसे है? वोल्टेज बाय करंट से। सेमीकंडक्टर्स में रेजिस्टेंस निकालना इतना आसान नहीं है। सेमीकंडक्टर्स में रेजिस्टेंस फिक्स नहीं होता, डायनेमिक होता है, यानी कि वेरिएबल होता है। कंडक्टर्स के केस में रेजिस्टेंस की फिक्स वैल्यू होती है, ठीक है जी, लेकिन सेमीकंडक्टर्स के केस में रेजिस्टेंस होता है वेरिएबल, कहते हैं डायनेमिक रेजिस्टेंस, उसको आर डी से लिखा जाता है। In semiconductors the resistance is always dynamic since graph is not straight line. यहाँ पे ग्राफ स्ट्रेट लाइन नहीं होता। इसके रेजिस्टेंस को delta V by delta I से लिखा जाता है, change in voltage by change in current, ठीक है जी, change in voltage by change in current, ठीक है जी, delta V by delta I, V by I नहीं कहते, delta V by delta I कहते हैं। Its value is low in forward biased and high in reverse biased. देखो बेटा, फॉरवर्ड बायस्ड के अंदर करंट ज्यादा होता है, है ना, करंट मिली एम्पियर्स में होता है, तो उसमें रेजिस्टेंस कम होगा। फॉरवर्ड बायस्ड में रेजिस्टेंस कम होगा।
हाई इन रिवर्स बायस्ड, क्योंकि रिवर्स बायस्ड के अंदर जो करंट होता है वो कम होता है, माइक्रो एम्पियर में होता है, तो इसके अंदर रेजिस्टेंस जो है आपको ज्यादा मिलेगा। ठीक है जी, रिवर्स बायस्ड के अंदर आपको रेजिस्टेंस बहुत ज्यादा मिलेगा और फॉरवर्ड बायस्ड के अंदर रेजिस्टेंस आपको कम मिलेगा। क्लियर? बहुत अच्छे। अगर मैं आइडियल डायोड्स की बात करूं, आइडियल डायोड लिखा हो, आइडियल डायोड, तो फॉरवर्ड बायस्ड के अंदर जो रेजिस्टेंस होगा वो टेंडिंग टू जीरो होगा और रिवर्स बायस्ड के अंदर जो रेजिस्टेंस होगा वो इन्फानाइट होगा। ध्यान से सुनना मेरी बात, देखो बहुत क्लियरली समझना। अगर आइडियल डायोड का केस है, मैंने क्या बोला आपको कि फॉरवर्ड बायस्ड के अंदर करंट ज्यादा होता है, रेजिस्टेंस कम होगा। रिवर्स बायस के अंदर जो है करंट कम होता है, रेजिस्टेंस ज्यादा होगा। कितना ज्यादा या कितना कम ये तो डिपेंड करता है, लेकिन अगर आइडियल डायोड है तो आइडियल डायोड के लिए फॉरवर्ड बायस्ड में रेजिस्टेंस कम से कम कितना हो सकता है, जीरो, और रिवर्स बायस के अंदर ज्यादा से ज्यादा कितना हो सकता है, इन्फिनाइट। ठीक है जी, ध्यान रहेगा, बहुत बढ़िया, क्योंकि इसी पे एक क्वेश्चन है। आ जाओ आ जाओ भाई, क्वेश्चन आ गया आपके सामने, कर दो कर दो कर दो, क्वेश्चन कर लो भाई, क्वेश्चन कर लो, क्वेश्चन करो भाई। Consider the junction diode as an, as an ideal. The value of the current flowing through AB is, AB के थ्रू कितना करंट जा रहा है बता दो मेरे भैया, कौन सा ऑप्शन है, कौन सा ऑप्शन? राधिका जी कह रही हैं कि डी ऑप्शन होगा। हम्म, और कोई कुछ कहना चाहता है? देखो देखो बताओ। रौनक कह रहे हैं सी ऑप्शन, चेतन भी कह रहे हैं सी ऑप्शन, ग्रेसी कह रही हैं डी ऑप्शन। चलो देखते हैं, देखिएगा ध्यान से सुनिएगा। पहले तो ये देखो कि ये फॉरवर्ड है या रिवर्स है। ठीक है जी, फॉरवर्ड है या रिवर्स है पहले तो ये पता करना पड़ेगा ना आपको। हाँ देखो इधर पी है, इधर एन है। ठीक है, पी की तरफ हायर पोटेंशियल है, ये हायर है प्लस चार और माइनस छह लोअर है, तो पी की तरफ हायर है तो कैसा है, फॉरवर्ड बायस्ड। ठीक है जी, डायोड कैसा है, फॉरवर्ड बायस्ड। तो फॉरवर्ड में इस डायोड का रेजिस्टेंस आप क्या मान सकते हो, जीरो। फॉरवर्ड में इस डायोड का रेजिस्टेंस आप क्या मान सकते हो, जीरो। तो इस डायोड को लगाओ या ना लगाओ, इस डायोड की जगह वायर लगा दो, बस इस डायोड की जगह वायर लगा दो। देखो मेरी बात ध्यान से सुनो, फॉरवर्ड बायस्ड है, रेजिस्टेंस जीरो है, इसका मतलब डायोड करंट को जाने दे रहा है।
रेजिस्टेंस जीरो है, इसका मतलब डायोड करंट को जाने दे रहा है। उस केस में डायोड को कहते हैं कंडक्टिंग। फॉरवर्ड बायस्ड है, रेजिस्टेंस जीरो है क्योंकि आइडियल डायोड है, इसका मतलब डायोड करंट को जाने दे रहा है, तो उस केस में डायोड को कहते हैं कंडक्टिंग। ठीक है जी, उस डायोड को वायर बना सकते हैं, उस डायोड को सीधा आप क्या बना दो, वायर। क्या बना दो, वायर। ठीक है जी, तो ये डायोड भी आपको कह रहा है कि मैं डायोड नहीं है, वायर है मैं। क्या है, वायर है मैं। तो डायोड कह रहा है कि मैं वायर है और रेजिस्टेंस अलग से लगा हुआ है वन किलो ओम का, और ए और बी के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस, ये चार है, ये माइनस छः है। बेटा करंट होता है potential difference divided by resistance, current होता है potential difference divided by resistance. Potential difference देखो चार और माइनस छः के बीच में कितना है, पोटेंशियल डिफरेंस चार और माइनस छः का फर्क डिवाइडेड बाय रेजिस्टेंस हजार ओम, वन किलो ओम यानी कि हजार ओम, तो दस बाई हजार, वन बाई सौ, टेन की power minus two ampere. Answer D for Delhi है भाई। हम्म, आंसर क्या है, डी फॉर दिल्ली। जी हाँ, डी फॉर दिल्ली। क्लियर हो रही है बात? Yes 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 yes, बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे। हम्म, अरे भैया पढ़ाई करो, पढ़ाई अच्छे से। जी हाँ, आप अपना पढ़ाई पे ध्यान देते रहिए, भले ही कमेंट्स में कुछ भी चल रहा हो, आप अपनी चैट को हाइड कर सकते हैं। आपके पास भगवान ने ये ऑप्शन दिया है, लड़ने की ज़रूरत नहीं है भैया, अपना दिमाग मत खराब कीजिए। हाँ जी, अरे भैया क्या बताएँ सर, क्या बताएँ। चलो फिर 2016 का क्वेश्चन करो, ये 2016 का क्वेश्चन आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे ये रहा। देखिए ना क्वेश्चन, देखिए क्वेश्चन क्या है। The given circuit has two ideal diodes connected as shown in the figure below. The current through the diode resistance, sorry, the current through the resistance R1 will be, R1 के थ्रू आपको जो है करंट बताना है। दो डायोड लगे हुए हैं, कैसे लगे हुए हैं आप देख लो, और दो रेजिस्टेंस यहाँ पे लगे हुए हैं, बैटरी लगी हुई है। आइए करंट निकालने की करेंगे हम महान कोशिश, महाकोशिश। करंट निकालने की हम यहाँ पे क्या करेंगे, महाकोशिश या महान कोशिश करने वाले हैं। तो आइए करते हैं कोशिश। जी हाँ, सुनिएगा।
भैया एक बात बताना, चलो इधर सुनो, ये पॉजिटिव है, मैं डायग्राम बाद में बनाऊंगा, लो अभी मिटा रहा हूं, अभी डायग्राम बाद में बनाऊंगा। इधर देखो, आपको ये देखना है, देखो तो गिवन सर्किट हैज टू आइडियल डायोड्स। अगर ना भी लिखा हो ना कि आइडियल डायोड है, तो डायोड का रेजिस्टेंस तो आपको पता नहीं होगा अनटिल अनलेस गिवन ना हो, अनटिल अनलेस गिवन ना हो डायोड का रेजिस्टेंस आपको नहीं पता होगा। यहाँ पे क्वेश्चन में दे दिया कि आइडियल डायोड्स हैं तो अच्छी बात है, अगर नहीं भी दिया तो रोने मत बैठ जाना वहाँ पे कि सर हमें दिया नहीं, तो आइडियल मान लेना भाई मेरे, है ना, मेरे को याद करना, ठीक है जी, मेरे को याद कर लोगे, हाँ याद कर लेना उस टाइम पे और उसको आइडियल मान लेना, हम्म बस ओके। तो ये प्लस है, ये माइनस है। आप देखो ये P होता है, ये N होता है, ये P होता है, ये N होता है। आप यहाँ पे देखो ये पॉजिटिव N की तरफ है, यहाँ पे N की तरफ पॉजिटिव है और इसके लिए P की तरफ पॉजिटिव है, इसके लिए P की तरफ पॉजिटिव है। तो ये वाला डायोड जो हो गया बेटा, ये वाला डायोड जो है ये रिवर्स बायस्ड हो गया और ये वाला डायोड जो है वो फॉरवर्ड बायस्ड हो गया। ये वाला डायोड रिवर्स बायस्ड हो गया और ये वाला डायोड हो गया फॉरवर्ड बायस्ड। रिवर्स वाले डायोड का रेजिस्टेंस इन्फिनाइट और फॉरवर्ड वाले का जीरो, ठीक है जी। इसका डायोड इन्फिनाइट मतलब इसका रेजिस्टेंस इन्फिनाइट, तो इस वायर में करंट ही नहीं जाएगा बेटा, इस वायर में करंट ही नहीं जाएगा, तो इस वायर को खोल दो। देखो ध्यान से सुनो, कुछ ऐसा सर्किट बन जाएगा ये, ध्यान से देखना जरा, इसमें करंट ही नहीं जाएगा क्योंकि ये वाला डायोड हो गया रिवर्स बायस्ड, तो इस वाले डायोड को खोल दो, इसमें कोई करंट नहीं जाएगा। इस वाले डायोड को ओपन कर दो क्योंकि ये वाली वायर का कोई काम नहीं है, तो ओपन कर दो इसको, इसको वायर बना दो नॉर्मली, ठीक है जी। इस वाले डायोड को क्या बना दो, वायर, बस सर्किट बन गया। अब चलो, अब ऐसे करंट जाएगा, सारा करंट बाहर से निकल जाएगा, यहां पे कोई करंट नहीं, सारा करंट बाहर से, तो करंट कितना होगा, वोल्टेज 10 डिवाइडेड बाय रेजिस्टेंस, देखो 2 प्लस 2, 2 प्लस 2 दोनों सीरीज में है, ठीक है जी, तो 2 प्लस 2 तो 10 बाय 4 यानी कि 2.5 एम्पियर, बस खत्म खत्म। 2.5 ampere, answer is C for cat, answer is C for cat. Clear हो रही है बात? आंसर सी है भाई। हम्म बोल दो, अरे बोल दो, ये क्या आ रहा भाई? <laughs> अरे गुजरात टाइटंस और मुंबई इंडियंस का मैच चल रहा, उसका लाइव स्कोर दिखा रहे हैं ये। हद है, बताओ, हमने भाई हम यहाँ पे पढ़ाई कर रहे हैं, ये स्कोर दिखा रहे हैं। <laughs> चलो, I hope that is clear to you. एक तो ये कलर्स का बहुत ध्यान रखना पड़ रहा है भाई, क्योंकि मेरे को आदत पता है क्या है, मेरे को आदत है कि रंग बिरंगे कलर से लिखूं, कभी कुछ यूज़ करूं, कभी कुछ यूज़ करूं, मेरे हाथ टिकते ही नहीं है, कलर की तरफ हमेशा चले ही जाते हैं। लेकिन अब देखना पड़ रहा है कि कलर यूज़ करूं कि ना करूं, ये करूं कि ना करूं, ये करूं कि ना करूं। हाँ चलो भैया, रेक्टिफायर्स, रेक्टिफायर्स, रेक्टिफायर्स पे आ गए भैया। रेक्टिफायर्स दो टाइप के होते हैं। रेक्टिफायर्स करते क्या है पहले ये सुन लो। रेक्टिफायर्स का काम है ऑल्टरनेटिंग करंट को डायरेक्ट करंट में कन्वर्ट करना। ऑल्टरनेटिंग करंट क्या होता है? ऑल्टरनेटिंग करंट वो करंट होता है जो अपनी डायरेक्शन रेगुलर इंटरवल पे चेंज करता है। Positive negative positive negative positive negative positive negative. Alternating current में पता क्या होता है? इलेक्ट्रॉन कभी इधर जाते हैं, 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 ऑसिलेट करते हैं। ये ऑल्टरनेटिंग करंट होता है, उसकी डायरेक्शन चेंज होती रहती है। डायरेक्ट करंट में इलेक्ट्रॉन एक ही डायरेक्शन में जाता है, इधर जा रहा है तो इधर ही जाएगा, इधर जा रहा है तो इधर ही जाएगा, है ना, ऐसे दल नहीं बदलेगा अपना, है ना, ऐसे दल नहीं बदलेगा। तो ये क्या करेंगे, ऑल्टरनेटिंग करंट को डायरेक्ट करंट में कन्वर्ट करेंगे, इनको बोलते हैं रेक्टिफायर्स। रेक्टिफायर्स में पहला है rectifier half wave rectifier. Half wave rectifier क्या करता है? A half wave rectifier is defined as a type of rectifier that only allows one half cycle of and AC voltage waveform to pass while blocking the other half cycle. देखो बनाते हैं भाई, रेक्टिफायर होते कैसे हैं समझाता हूं मैं। सुनो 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 मेरे भाई, सुनो सुनो मेरे भाई, क्या बात समझ में आई? देखो ये है इनपुट वोल्टेज, ये है इनपुट वोल्टेज, ठीक है जी। इधर हमें चाहिए आउटपुट, इधर हमें चाहिए आउटपुट, तो ये होता है हमारा आर एल, इसे कहते हैं आउटपुट या लोड रेजिस्टेंस, जिसके अक्रॉस हमें आउटपुट चाहिए होती है उसको हम कहते हैं आउटपुट या लोड रेजिस्टेंस। क्या कहते हैं? आउटपुट या लोड रेजिस्टेंस, ठीक। ये लगा हुआ है डायोड, ये लगे हुए हैं इंडक्टर्स या सोलेनॉइड कॉइल्स, इंडक्टर्स या सोलेनॉइड कॉइल्स जो मर्जी बोल लो।
ये हमारे पास जो इनपुट लगा हुआ है ये है एसी सोर्स, ऑल्टरनेटिंग करंट का सोर्स है बेटा, ये ये ऑल्टरनेटिंग करंट का सोर्स है, ठीक है जी, ओके। अब सुनो होता क्या है, मान लो ऑल्टरनेटिंग करंट का साइकिल चल रहा है, क्योंकि इनपुट वोल्टेज क्या होती है, लगातार चेंज होती रहती है, है ना, पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव, ऐसे अपना साइन चेंज करेगी, ऐसे अपना साइन क्या करेगी, चेंज करेगी। मान लो कि इधर नेगेटिव है और इधर पॉजिटिव है, सपोज करो ऊपर की साइड नेगेटिव है, नीचे की साइड पॉजिटिव है। अब इस कॉइल में से फ्लक्स पास करेगी क्योंकि करंट जाएगा, ठीक है जी, इस कॉइल में से करंट जाएगा तो क्या पास करेगी, फ्लक्स पास करेगी। फ्लक्स चेंज होगी क्योंकि करंट चेंज कर रहा है, ऑल्टरनेटिंग करंट है, फ्लक्स चेंज होगी, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन होगी। आपने म्यूचुअल इंडक्शन पढ़ी है, ईएमआई में म्यूचुअल इंडक्शन पढ़ी है, बस इसमें फ्लक्स चेंज होने की वजह से इसमें ईएमएफ इंड्यूस होगा, इसमें फ्लक्स चेंज होने की वजह से इसमें ईएमएफ इंड्यूस होगा, और वो ईएमएफ जिसकी वजह से इंड्यूस होता है उसी को अपोज करता है, और वो ईएमएफ जिसकी वजह से इंड्यूस होता है उसी को अपोज करता है। मेरी बात ध्यान से सुनो, ऑल्टरनेटिंग करंट का सोर्स लगाया, करंट आया, करंट वेरिएबल होगा, उसकी वजह से फ्लक्स वेरिएबल होगी, फ्लक्स चेंज हो रही है उसकी वजह से ईएमएफ इंड्यूस हो रहा है, ईएमएफ इसमें भी इंड्यूस होगा, इसमें भी होगा। लेंज लॉ ये कहता है म्यूचुअल इंडक्शन, ठीक है जी, ये म्यूचुअल इंडक्शन हो रही है, इसमें करंट चेंज होने की वजह से इसमें ईएमएफ इंड्यूस हो रहा है। लेंज लॉ ये कहता है कि जिसकी वजह से ईएमएफ इंड्यूस होता है उसी को अपोज करता है। अगर यहाँ पे माइनस है और नीचे प्लस है तो इसमें उल्टा आएगा, ऊपर प्लस नीचे माइनस। जैसे ही यहाँ पे ऊपर प्लस आ गया, अब आप देखो ये पी और एन है, डायोड लगा हुआ है, तो पी की तरफ प्लस है, पी की तरफ प्लस है, पी की तरफ प्लस है तो डायोड करंट को जाने देगा, क्योंकि डायोड फॉरवर्ड बायस्ड की तरह बिहेव करेगा भाई। पी की तरफ प्लस है तो डायोड फॉरवर्ड बायस्ड की तरह बिहेव करेगा और डायोड करंट को जाने देगा, करंट को जाने देगा, और आपके लोड रेजिस्टेंस में भी करंट आ जाएगा और आपको आउटपुट मिल जाएगी। लेकिन अगली ही बार, अगली ही बार अब देखो, अब मान लो उल्टा हो गया, मान लो इधर प्लस और इधर माइनस हो गया, इधर प्लस और इधर माइनस हो गया, तो यहां पे उल्टा हो जाएगा, माइनस प्लस। अब आप देखो P की तरफ माइनस हो गया, P की तरफ माइनस हो गया, तो ये डायोड अब क्या हो गया, रिवर्स बायस्ड। ये डायोड क्या हो गया अब, रिवर्स बायस्ड, क्योंकि P की तरफ माइनस हो गया। ध्यान से सुनो भाई, इसको मैं देखो गोले में दिखा रहा हूं, अभी जो मैंने साइन चेंज की है ना, अब मैं गोले में दिखा रहा हूं, इधर प्लस इधर माइनस, तो उल्टा माइनस प्लस, ये माइनस, तो ये देखो P की तरफ माइनस यानी कि रिवर्स बायस्ड, रिवर्स बायस है तो इसका रेजिस्टेंस कितना, इन्फिनाइट, इसका मतलब इसमें करंट नहीं जाएगा, इसमें करंट नहीं जाएगा, तो लोड रेजिस्टेंस में भी करंट नहीं जाएगा और आउटपुट नहीं आएगी, आउटपुट नहीं आएगी। तो इसका मतलब अगर आप आउटपुट का ग्राफ बनाओगे with respect to time, output का जब आपका ग्राफ बनेगा विद रिस्पेक्ट टू टाइम, तो वो आपको ऐसा दिखेगा भाई। देखो आधे में आउटपुट है, फिर नहीं है, फिर है, फिर नहीं है, है नहीं है, है नहीं है, है नहीं है, क्योंकि आधे साइकिल में आउटपुट आएगी। जब डायोड फॉरवर्ड बायस्ड होगा, जब डायोड फॉरवर्ड बायस्ड होगा तब आउटपुट आएगी, लेकिन जब ये डायोड रिवर्स बायस्ड हो जाएगा, थोड़े ही पल में रिवर्स बायस्ड हो जाएगा, तो आउटपुट नहीं आएगी, फिर आएगी, फिर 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 नहीं आएगी। तो ये है आपका हाफ वेव रेक्टिफायर, जो आधी इनपुट को, सिर्फ आधी इनपुट को आउटपुट में कन्वर्ट करता है, ठीक है जी। दूसरे में दूसरे आधे में जीरो देता है, दूसरे आधे में जीरो देता है। मतलब इसमें जो आउटपुट आती है वो इतनी अच्छी नहीं आती, कंटिन्यूअस आउटपुट नहीं आती, क्योंकि पहले मिली फिर नहीं मिली, फिर मिली फिर नहीं मिली, फिर मिली फिर नहीं मिली, तो आउटपुट बर्स्ट में आती है। बर्स्ट मतलब है नहीं है, है नहीं है, है नहीं है, तो आउटपुट बर्स्ट में आती है। इसलिए हाफ वेव रेक्टिफायर को उतना यूज नहीं किया जाता। हालांकि इससे हमारा पर्पस सॉल्व हो गया बेटा। देखो ऑल्टरनेटिंग करंट डायरेक्ट करंट में कन्वर्ट हो गया। किस किस को लगता है कि ये डायरेक्ट करंट है? ये डायरेक्ट करंट है बेटा। डायरेक्ट करंट की एक ही कंडीशन है कि उसकी डायरेक्शन चेंज नहीं होनी चाहिए। क्या इसमें डायरेक्शन चेंज होके वो नेगेटिव में जा रहा है? नहीं जा रहा। क्या इसमें वो डायरेक्शन चेंज होके नेगेटिव में जा रहा है? नहीं जा रहा। इसका मतलब ये डायरेक्ट करंट है। ये कौन सा करंट है? ऑल्टरनेटिंग करंट। ये कौन सा करंट है? डायरेक्ट करंट, ठीक है जी। डायरेक्ट करंट तो बन गया है, ठीक है जी, डायरेक्ट करंट तो बन गया है, लेकिन आउटपुट कंटिन्यूअस नहीं है। ये सारा कुछ मैंने लिखा हुआ है, ठीक है जी। AC source is connected to primary, it induces secondary voltage in secondary. इसको बोला हुआ है इन्होंने प्राइमरी, इसको बोला हुआ है इन्होंने प्राइमरी, और इसको बोला हुआ है सेकेंडरी। तो मैंने एसी सोर्स लगाया प्राइमरी में और उससे वोल्टेज आई सेकेंडरी में। The resistance is low in forward biased, so current is more and we get the output. जब डायोड फॉरवर्ड बायस्ड होगा तो हमें आउटपुट मिलेगी, ठीक है जी। जब, जब डायोड फॉरवर्ड बायस्ड है तो हमें आउटपुट मिलेगी। जब डायोड रिवर्स बायस्ड है, ठीक है जी, रिवर्स बायस्ड है, करंट बहुत कम होगा या होगा ही नहीं, तो हमें आउटपुट नहीं मिलेगी, हमें आउटपुट नहीं मिलेगी। आउटपुट कंटिन्यूअस नहीं है, it is available in burst. Output continuous नहीं है, ये बर्स्ट में अवेलेबल है, it is not widely used, इसे वाइडली यूज नहीं किया जाता, ठीक है जी, इसे वाइडली यूज नहीं किया जाता। सब कुछ लिखा हुआ है बेटा।
जो जो भी मैं आपको बता रहा हूँ ना, तो आपके पढ़ने के लिए, क्योंकि आपको बाद में नोट्स की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि थ्योरेटिकल चैप्टर है, ठीक है जी। आप इतना नोट्स नहीं लिख सकते, आप इतना नहीं लिख पाओगे। ऑब्वियसली शॉर्ट नोट्स आपको ज़रूर बनाने हैं जिसमें आपको बेसिक बेसिक पॉइंट्स लिखने हैं। देखो ये बात मैं हमेशा कहता हूँ, सारे बच्चों के लिए कहता हूँ कि आपको शॉर्ट नोट्स ज़रूर बनाने हैं, ठीक है जी। अभी जो आप पढ़ रहे हो, अगर आपके पहले से ही शॉर्ट नोट्स बने हुए हैं तो अच्छी बात है, लेकिन अगर आपके इस चैप्टर के शॉर्ट नोट्स नहीं बने हुए तो ये चैप्टर खत्म होने के बाद, आज रात को जब भी ये चैप्टर खत्म होगा तो उसके बाद अपने शॉर्ट नोट्स ज़रूर बना लें भाई, ठीक है जी। उस शॉर्ट नोट्स में सारी चीज़ें आप ज़रूर लिखें, बहुत ही संक्षिप्त में, मतलब दो या तीन पेज में चैप्टर खत्म हो जाए, बस ऐसे शॉर्ट नोट्स बनाने, ऐसे नहीं कि दस बारह पेज भर दिए। हाँ, ये कह रहे हैं कि नया कलर बना लो सर जी, अरे भैया नए कलर भी नहीं दिखेंगे, ये थोड़ी सी प्रॉब्लम चल रही है इस बोर्ड में। हाँ चलो, अब फुल वेव रेक्टिफायर आ जाएगा। फुल वेव रेक्टिफायर क्या करेगा, वो आधे साइकिल को, ऐसा नहीं है कि भाई आधे साइकिल को ही डीसी में कन्वर्ट करेगा, वो पूरे के पूरे साइकिल को डीसी में कन्वर्ट करेगा भाई। हम्म, पूरे के पूरे साइकिल को डायरेक्ट करंट में कन्वर्ट करेगा। कैसे करेगा सुनो जरा। लो भैया बनाते हैं। इसमें दो डायोड लगे होते हैं बेटा, इसमें दो डायोड लगे होते हैं और आउटपुट हम इधर दे देते हैं, थोड़ा दिमाग लगाते हैं हम, डायोड डी वन डी टू और आउटपुट बीच में दे देते हैं। दो डायग्राम्स बना रहा हूं मैं ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो, दो ही डायग्राम एक जैसी, एक जैसी दो डायग्राम्स बना रहा हूं आपको समझाने के लिए, ताकि आपको मैं प्रॉपर वे में समझा पाऊं। हाफ वेव रेक्टिफायर बनाने के बाद किसी भले इंसान ने दिमाग लगाया और उसने कहा कि हम फुल वेव रेक्टिफायर भी बना सकते हैं, पूरी की पूरी इनपुट को हम आउटपुट में कन्वर्ट कर सकते हैं। कैसे, सुनो। अब देखो यहाँ पे आपने लगा दिए दो डायोड डी वन डी टू, और ये जो आउटपुट है ना, ये आउटपुट हमने बीच में कनेक्ट कर दी। आउटपुट हमने क्या ला दी, बीच में। अब सुनो, मान लो कि इधर पॉजिटिव इधर नेगेटिव है, सपोज करो इधर पॉजिटिव इधर नेगेटिव है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन होगी, इधर नेगेटिव इधर पॉजिटिव आ जाएगा, ईएमआई चलेगा, ठीक है जी, म्यूचुअल इंडक्शन होगी, इधर नेगेटिव इधर पॉजिटिव, लेंज लॉ। अच्छा जी, अब देखो ये पी की तरफ नेगेटिव है और यहां पे ये पी की तरफ पॉजिटिव है।
ये P की तरफ नेगेटिव है, ये P की तरफ पॉजिटिव है, इसका मतलब ये डायोड जो होगा ये रिवर्स बायस्ड होगा, ठीक है जी, ये डायोड रिवर्स बायस्ड होगा और ये डायोड फॉरवर्ड बायस्ड होगा। तो इसका मतलब ऊपर वाले डायोड में कोई करंट नहीं जाएगा, ऊपर वाले डायोड में कोई करंट नहीं जाएगा, जो भी करंट जाएगा नीचे वाले डायोड से ऐसे निकल जाएगा। देखो जरा, पॉजिटिव है ना इधर, ये देखो नीचे वाले डायोड से ऐसे निकल जाएगा और हमें आउटपुट मिल जाएगी, क्योंकि आउटपुट वाले रेजिस्टेंस में भी करंट जा रहा है। हमारे लिए मेन बात क्या है, डायोड में जाए या ना जाए करंट, हमें आउटपुट कब मिलेगी, जब आउटपुट रेजिस्टेंस में करंट जाएगा। तो आउटपुट रेजिस्टेंस में करंट जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है ना, हाँ जा रहा है भाई, ओके। अब सुनो इधर, अब मान लो उल्टा हो गया, इधर नेगेटिव इधर पॉजिटिव हो गया, ये नेगेटिव ये पॉजिटिव, तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन इधर पॉजिटिव इधर नेगेटिव। अब आप देखो P की तरफ पॉजिटिव ये वाला और इधर वाला P की तरफ नेगेटिव, तो ये वाला ऊपर वाला डायोड जो है हमारे पास ये हो गया फॉरवर्ड बायस्ड और नीचे वाला हो गया रिवर्स बायस्ड। तो इसका मतलब नीचे वाले में करंट नहीं जाएगा, सिर्फ ऊपर वाले में जाएगा, सिर्फ ऊपर वाले में जाएगा। तो ऊपर वाले सर्किट में करंट है, पहले नीचे वाले सर्किट में करंट था। अब दोनों ही केसेस में देखो, ठीक है जी, पहले केस में ये डायोड रिवर्स था, ये फॉरवर्ड था, तो इसने करंट दे दिया आउटपुट को। पहले वाले केस में इस डायोड ने आउटपुट को करंट दे दिया, यहां पे इस डायोड ने आउटपुट को करंट दे दिया। दोनों ही केसेस में देखना क्या करंट की डायरेक्शन आउटपुट में सेम है? दोनों केसेस में देखो भाई, क्या आउटपुट में करंट की डायरेक्शन सेम है? दोनों के दोनों केसेस में देखो, देखो आउटपुट में करंट की डायरेक्शन किधर जा रही है? लेफ्ट, लेफ्ट। समझ पा रहे हो? पहले इस डायोड ने करंट दिया, अब इस डायोड ने करंट दे दिया, यानी कि मैंने दो डायोड लगाए कि आधे साइकिल में ये डायोड काम करेगा, आधे साइकिल में ये करेगा। हमें तो दोनों से ही फायदा हो रहा है, हमें तो आउटपुट में करंट चाहिए ना, वो तो मिल रहा है, इधर भी मिल रहा है, इधर भी मिल रहा है, और दोनों में सेम डायरेक्शन में मिल रहा है, दोनों में सेम डायरेक्शन में मिल रहा है, यानी कि हमारी डायरेक्शन भी चेंज नहीं हो रही है। यही चीज लिखी हुई है, यही चीज लिखी हुई है, ठीक है जी, यही चीज लिखी हुई है। तो इनपुट का अगर ग्राफ दिया हो पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव, तो यहां पे आउटपुट कंटिन्यूअस मिलेगी बेटा। यहां पे आउटपुट कैसी मिलती है? कंटिन्यूअस। ये देखो नेगेटिव में जाता ही नहीं, सेम डायरेक्शन में आपको करंट मिल गया, ठीक है जी, दोनों केसेस में आपको सेम डायरेक्शन में करंट मिल गया, लेफ्ट की तरफ लेफ्ट की तरफ, यानी कि करंट की डायरेक्शन चेंज हुई नहीं, तो आपको जो आउटपुट है वो कंटिन्यूअस मिल गई और डायरेक्ट करंट में कन्वर्ट हो गया। ये है ऑल्टरनेटिंग करंट, और डायरेक्शन चेंज नहीं हुई तो ये क्या बन गया? Direct current. डायरेक्शन चेंज नहीं हुई तो ये क्या बन गया? Direct current. क्लियर है? बोलो भाई, हम्म, बात क्लियर होनी चाहिए भाई। ओके ओके ओके, हाँ, अब उसके बाद आया है फिल्टर सर्किट। फिल्टर सर्किट क्या होता है मैं आपको समझाता हूं। देखो जो हमारे पास आउटपुट आई है ना, ये देखो, ये है तो direct, this is direct current no doubt, but variable है, बट इसकी वैल्यू वेरिएबल है नो डाउट। इसकी डायरेक्शन चेंज नहीं हो रही, इस करंट की या इस वोल्टेज की डायरेक्शन चेंज नहीं हो रही, लेकिन ये करंट वेरिएबल है। वेरिएबल है ना, बढ़ रहा है कम हो रहा है, बढ़ रहा है कम हो रहा है, बढ़ रहा है कम हो रहा है, बढ़ रहा है कम हो रहा है। हमारे जो नॉर्मली बैटरी वाले करंट होते हैं, नॉर्मली जो बैटरी वाले करंट होते हैं, अगर आपको याद हो बेटा, ये बैटरी वाले करंट होते हैं, ये कांस्टेंट होते हैं, ठीक है जी। अगर इस केस में मैं करंट का ग्राफ बनाऊं ना या वोल्टेज का ग्राफ बनाऊं विद रिस्पेक्ट टू टाइम, तो वो करंट आपको कांस्टेंट मिलेंगे, ठीक है जी। ये डायरेक्ट करंट है। जो नॉर्मली बैटरी वाले करंट होते हैं वो डायरेक्ट करंट होते हैं बट कांस्टेंट होते हैं। पूरे करंट इलेक्ट्रिसिटी में, पूरे करंट इलेक्ट्रिसिटी में जब हम बैटरी लगाते हैं करंट इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर में, तो जो करंट आता है वो डायरेक्ट करंट होता है, यानी कि वो अपनी डायरेक्शन चेंज नहीं करता और साथ ही साथ उसका मैग्नीट्यूड भी फिक्स होता है, कांस्टेंट होता है। यहां पे हमें डायरेक्ट करंट तो मिल रहा है, रेक्टिफायर से हमें डायरेक्ट करंट तो मिल रहा है, लेकिन वेरिएबल है। जो वेरिएबल करंट होता है उसको हम बोलते हैं कि उसमें रिपल कंटेंट्स हैं। वर्डिंग मैं यूज कर रहा हूं, ठीक है जी, रिपल कंटेंट्स। रिपल कंटेंट्स का मतलब क्या है कि भाई वो करंट वेरिएबल है। कैसा है? वेरिएबल करंट है। ओके, अब उसको मैं कांस्टेंट बनाना चाहता हूं, इसको मैं कांस्टेंट बनाना चाहता हूं, तो उसके लिए <clears throat> रेक्टिफायर यूज करने के बाद देखो, ये मैं आपके सामने एक ब्लॉक डायग्राम बना रहा हूं, इधर से मैं इनपुट दे रहा हूं। अब पूरा रेक्टिफायर का सर्किट मैं दोबारा ड्रॉ नहीं कर रहा भाई, ठीक है जी, दोबारा ड्रॉ नहीं कर रहा, मैं आपको फिल्टर सर्किट समझा रहा हूं सिर्फ। यहां पे रेक्टिफायर का डब्बा बना दिया, रेक्टिफायर लगाया था, उस रेक्टिफायर की जगह डब्बा दिखा दिया। रेक्टिफायर के बाद बाद में उसको पास करवाया जाता है कैपेसिटर और रेजिस्टर के सर्किट में से, यानी कि साथ में कैपेसिटर लगाया जाता है, फिर हमें फाइनल आउटपुट मिलती है।
फिर हमें फाइनल आउटपुट मिलती है। तो ये कैपेसिटर साथ में लगाया जाता है, ये कैपेसिटर साथ में लगाया जाता है भाई, ठीक है जी, ये कैपेसिटर साथ में लगाया जाता है। इस कैपेसिटर से फायदा क्या होता है बेटा, ये कैपेसिटर क्या करता है, करंट के डिक्रीज होने को डिले करता है। अब देखो मेरी बात ध्यान से सुनना, आपने आरसी सर्किट पढ़ा है, आरसी सर्किट पढ़ा है, पढ़ा है ना। आरसी सर्किट में टाइम कांस्टेंट होता है, इसको टाइम कांस्टेंट बोलते हैं, जो आर और सी का प्रोडक्ट होता है बेटा। अगर मैं इसमें सी की वैल्यू बढ़ा दूं तो टाइम कांस्टेंट बढ़ जाएगा और उससे it takes more time to discharge. मैं आपको सारी कहानी समझाता हूं कि फिल्टर सर्किट होता क्या है। फिल्टर सर्किट बेसिकली जो हमें यहां पे करंट वेरिएबल मिल रहा है, डायरेक्ट करंट तो है, डायरेक्शन चेंज नहीं कर रहा लेकिन वेरिएबल है, उसको कांस्टेंट करने के काम आता है, ठीक है जी। उसके लिए मैं सर्किट में कैपेसिटर लगाता हूं। ये कैपेसिटर करता क्या है, जितनी इस कैपेसिटेंस की वैल्यू ज्यादा होगी इस सर्किट का टाइम कांस्टेंट ज्यादा होगा। इस सर्किट का टाइम कांस्टेंट ज्यादा होने से फायदा ये होता है कि, अ, कैपेसिटर डिस्चार्ज जल्दी नहीं होता है ना, तो ये करंट के डिस्चार्ज होने को डिले कर देगा। देखो होता क्या है, जैसे करंट बढ़ा, यहां तक गया ग्राफ, ठीक है जी, आधा बना दिया। उसके बाद जैसे ही करंट नीचे आने लगेगा तो उतना नीचे नहीं जा पाएगा, फिर ऊपर चला जाएगा, उतना नीचे नहीं जा पाएगा, फिर ऊपर चला जाएगा, उतना नीचे नहीं जा पाएगा, फिर ऊपर चला जाएगा। तो ऑलमोस्ट आपको करंट कांस्टेंट लगेगा। ध्यान से सुनिएगा, <clears throat> इस कैपेसिटर के लगाने की वजह से वो करंट के नीचे जाने को डिले कर देता है, क्योंकि कैपेसिटेंस बढ़ाने से टाइम कांस्टेंट बढ़ता है, जिसकी वजह से ये जो करंट है वो नीचे नहीं जा पाता, ठीक है जी, तुरंत ऊपर उठ जाता है, फिर नीचे हल्का सा जाता है, फिर ऊपर उठ जाता है, हल्का सा नीचे जाता है, फिर ऊपर उठ जाता है। तो ये करंट आपको ऑलमोस्ट कांस्टेंट नजर आ रहा है कि नहीं आ रहा? ये फायदा है फिल्टर सर्किट लगाने का। तो बस याद रखिएगा कि फिल्टर सर्किट यानी कि कैपेसिटर लगाने से करंट का ग्राफ नीचे नहीं जा पाता या वोल्टेज का ग्राफ नीचे नहीं जा पाता, वो तुरंत वहीं से ऊपर उठ जाता है, क्योंकि इससे जो है वो ज्यादा टाइम लेता है डिस्चार्ज होने में, और उतनी देर में वो दोबारा चार्ज हो जाता है, फिर ज्यादा टाइम लेता है डिस्चार्ज होने में, उतनी देर में दोबारा चार्ज हो जाता है, तो इतना नीचे जा ही नहीं पाता, तो करंट लगभग क्या हो जाता है, कांस्टेंट हो जाता है। क्या ये बात समझ में आई? हाँ, अरे भैया फिर से वही हो गया क्या? लो अब ठीक है, दोबारा लिख रहा हूं भाई।
ध्यान से दोबारा सुनो, ठीक है जी, हाँ दोबारा सुनिएगा, हाँ हाँ दोबारा सुनिए, मैं कर रहा हूँ। देखिएगा, इनपुट लगाया, रेक्टिफायर लगाया, रेक्टिफायर के बाद कैपेसिटर लगा दिया सर्किट में, ठीक है जी। रेक्टिफायर के बाद क्या लगा दिया सर्किट में? कैपेसिटर, ठीक है जी। कैपेसिटर क्या करता है, आपने आरसी सर्किट सुना होगा, आरसी सर्किट का टाइम कांस्टेंट होता है, इसे हम टाइम कांस्टेंट कहते हैं। कैपेसिटेंस की वैल्यू जितनी ज़्यादा होती है उससे टाइम कांस्टेंट उतना ही ज़्यादा हो जाता है। टाइम कांस्टेंट के ज़्यादा होने की वजह से it takes more time to discharge, it takes more time to discharge, ये डिस्चार्ज होने में ज़्यादा समय लेता है, ठीक है जी, डिस्चार्ज होने में ज़्यादा समय लेता है, जिसकी वजह से करंट का ग्राफ नीचे जाता है, फिर ऊपर उठ जाता है, फिर हल्का सा नीचे जाता है, फिर ऊपर उठ जाता है, हल्का सा नीचे जाता है, फिर ऊपर उठ जाता है, यानी कि डिस्चार्ज हो ही नहीं पाता, यानी कि इन शॉर्ट हम कहें कि डिस्चार्ज हो ही नहीं पाता। क्या ये बात क्लियर है? बोलो भाई, बोलो मेरे भाई, क्लियर हो रही है? ठीक। कैपेसिटर लगाया, कैपेसिटर का काम है फिल्टर करना, करंट के मैग्नीट्यूड को कांस्टेंट रखना। तो कैपेसिटेंस बढ़ाने से जो है टाइम कांस्टेंट बढ़ता है, तो ग्राफ को नीचे जाने में ज़्यादा समय लगता है और उतनी ही देर में वो दोबारा चार्ज हो जाता है, फिर नीचे हल्का सा नीचे जाता है, फिर दोबारा चार्ज हो जाता है, हल्का सा नीचे जाता है, फिर दोबारा चार्ज हो जाता है। क्या सही है? बोलो। बहुत बढ़िया। ये सारा कुछ लिखा हुआ मैंने, ठीक है जी, ये सारा कुछ लिखा हुआ है जो अभी फिल्टर सर्किट के बारे में समझाया, ये सब कुछ लिखा हुआ है। हम्म, चलो अब ब्रेक ले लेते हैं। इसके बाद हम मैं आपको स्पेशल पर्पस डायोड्स पे आएंगे, एलईडी, फोटो डायोड, जीनर डायोड, ये सब पढ़ाऊंगा आपको, ठीक है। हाँ, अब ब्रेक है तो ब्रेक लेंगे। ये घड़ी हमारे पास है, घड़ी महोदय हमारे पास आएंगी, ये घड़ी जो है इस बात को बताएंगी कि कितने मिनट का ब्रेक जो है वो दिया जाएगा। अरे घड़ी चले, ज़्यादा ही बड़ी हो गई घड़ी। हाँ, तो ये घड़ी जो है, घड़ी पे टाइम सेट होगा पंद्रह मिनट, ठीक है जी, बहुत है। चलो मिलते हैं भाई पंद्रह मिनट के ब्रेक के बाद।
Hello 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 hello. स्वागत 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 फिर से आपका। मैं तनुज बंसल, आप मेरी आवाज़ को सुन ही पा रहे होंगे और अब आप मुझे देख भी पा रहे होंगे। जी हाँ, ब्रेक खत्म हो गया है, ब्रेक खत्म हो गया है, तो जल्दी से फटाफट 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 जो भी लोग गए हुए थे आ जाइए भैया, जो भी लोग गए थे गांव से वापस आ जाओ। जी हाँ, गांव से वापस आ जाइए, क्योंकि अब हम करने वाले हैं रीस्टार्ट, रीस्टार्ट चीजों को। जी हाँ, मतलब रीस्टार्ट क्या, जहां से छोड़ के गए थे वहीं से, ठीक। ओके जी, चलो फिर करते हैं शुरुआत। स्पेशल पर्पस डायोड्स, जी हाँ, स्पेशल पर्पस डायोड्स के बारे में अब हमारी बात होने वाली है। Special purpose diodes, special purpose diodes जिनका एक स्पेशल पर्पस होता है, स्पेशल काम होता है, उनके बारे में बात करेंगे। उनमें सबसे पहला है कौन सा? जीनर डायोड। सबसे पहला है जीनर डायोड। जीनर डायोड क्या करता है? कांस्टेंट वोल्टेज मेंटेन करके रखता है, act as a DC voltage regulator. ये डीसी वोल्टेज रेगुलेटर की तरह काम करता है, रिवर्स बायस्ड में वर्क करता है और ब्रेकडाउन रीजन में वर्क करता है। समझाता हूं कैसे, देखो सुनो, रिवर्स बायस्ड का ग्राफ तो आपको याद ही है, रिवर्स बायस्ड का ग्राफ आपको याद है, थर्ड क्वाड्रेंट में होता है, ठीक है जी, थर्ड क्वाड्रेंट में ग्राफ होता है भाई, कुछ इस तरीके का ग्राफ आपको देखने को मिलता है। यहां पे देखो, इस पॉइंट को देखोगे, इस पॉइंट को देखोगे, यहां पे वोल्टेज जो है ब्रेकडाउन वोल्टेज के बराबर होती है। तो जीनर डायोड काम करता है रिवर्स बायस्ड में और ब्रेकडाउन रीजन में, जहां पे वोल्टेज ब्रेकडाउन वोल्टेज से ज्यादा होती है। अगर हमारी दी हुई वोल्टेज ब्रेकडाउन वोल्टेज से ज्यादा है तो करंट का ग्राफ कुछ ऐसा बनेगा भाई। आप देख रहे हो करंट में शार्प इंक्रीज आ रहा है, करंट में शार्प इंक्रीज आ रहा है, लेकिन वोल्टेज में कोई खास चेंज नहीं आ रहा। देखो वोल्टेज तो चेंज हो ही नहीं रही क्योंकि ग्राफ उधर तो बढ़ ही नहीं रहा। आप देखो ब्रेकडाउन रीजन का मतलब कि ब्रेकडाउन रीजन में जब वोल्टेज ब्रेकडाउन वोल्टेज से ज्यादा है तो उस समय पे आप देखो वोल्टेज तो बढ़ ही नहीं रही, उधर तो ग्राफ जा ही नहीं रहा, सीधा ग्राफ नीचे जा रहा है, यानी कि करंट बढ़ रहा है भाई, ठीक है जी। सिर्फ क्या बढ़ रहा है, करंट बढ़ रहा है और वोल्टेज ब्रेकडाउन वोल्टेज से ज्यादा है। तो आप देख रहे हो वोल्टेज ऑलमोस्ट क्या है, कांस्टेंट है। वोल्टेज ऑलमोस्ट क्या है, कांस्टेंट है। और यही जीनर डायोड का काम है भाई, यही जीनर डायोड का काम है कांस्टेंट वोल्टेज मेंटेन करना। तो act as a DC voltage regulator, ये वोल्टेज रेगुलेटर की तरीके से काम करता है। ये इसका सिंबल है, डायोड पे दो सींग लगा दो, डायोड पे दो सींग लगा दो, एक सींग ऊपर की तरफ एक सींग नीचे की तरफ, तो ये इसका जो है सिंबल हो गया जीनर डायोड का। ठीक है जी, this is the symbol for the Zener diode. Reverse में काम करता है, ब्रेकडाउन रीजन में काम करता है और डीसी वोल्टेज को रेगुलेट करता है। ठीक है जी, डीसी वोल्टेज को क्या करता है, रेगुलेट करता है, यानी कि वोल्टेज की वैल्यू को फिक्स रखता है। चलो अब इसको सर्किट में यूज कैसे करते हैं, ठीक है जी, सर्किट में यूज कैसे करते हैं वो मैं आपको समझाऊंगा, लेकिन इससे पहले एक एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन आपको दे देता हूं मैं कि ये जो शार्प इंक्रीज है, जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था ब्रेक पे जाने से पहले, मैंने आपको बोला था कि शार्प इंक्रीज समझाऊंगा कि ये शार्प इंक्रीज क्यों आता है। ठीक है जी, शार्प इंक्रीज के बारे में आपको मैं समझाऊंगा। देखो सुनो, होता क्या है कि करंट एकदम से क्यों बढ़ता है, ये करंट एकदम से इंक्रीज क्यों हो रहा है, इसका रीजन मैं आपको यहां पे समझाने वाला हूं, सुनिएगा। पहली बात, हैवी डोपिंग की जाती है। हैवी डोपिंग कहने का मतलब है कि पी टाइप में होल्स की संख्या बेहद ज्यादा होगी और एन टाइप में इलेक्ट्रॉन्स की संख्या बेहद ज्यादा होगी, है ना। इलेक्ट्रॉन्स एंड होल्स की मात्रा बेहद ज्यादा होगी। हैवी डोपिंग की जाती है, यानी कि बहुत भीड़ हो जाती है। पी टाइप में किसकी भीड़ हो जाती है, होल्स की, और एन टाइप में किसकी भीड़ हो जाती है, इलेक्ट्रॉन्स की भीड़ हो जाती है, जिसकी वजह से जो डिप्लीशन लेयर की जो विड्थ है वो बड़ी कम होती है। मैं आपको समझाता हूं, ये जो डिप्लीशन लेयर हमारे पास बनती है, इधर नेगेटिव है और इधर पॉजिटिव है, ये डिप्लीशन लेयर है। ठीक है जी, इस डिप्लीशन लेयर की विड्थ बड़ी कम हो जाती है। कम क्यों हो जाती है समझाता हूं। देखो भीड़ बहुत ज्यादा है, ध्यान से सुनना मेरी बात को, भीड़ बहुत ज्यादा है, होल्स को उधर जाने में दिक्कत आएगी, उधर ज्यादा दूरी तक होल्स नहीं जा पाएंगे, उधर ज्यादा दूरी तक होल्स नहीं जा पाएंगे, इलेक्ट्रॉन्स उधर ज्यादा दूरी तक नहीं जा पाएंगे। समझ पा रहे हो कि भीड़ ज्यादा हो गई है, डोपिंग बहुत हैवी की गई है, तो होल्स एंड इलेक्ट्रॉन्स, होल्स को इधर जाना है, इलेक्ट्रॉन्स को इधर जाना है, तो वो ज्यादा दूरी तक नहीं जा पाएंगे, तो वो जंक्शन के नजदीक ही एटम से टकरा के आयंस बना देंगे। वो जंक्शन के बहुत नजदीक ही एटम से टकरा के आयंस बना देंगे। ये जो विड्थ है ये स्मॉल होगी, क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स एंड होल्स बहुत ज्यादा दूर तक ट्रेवल कर ही नहीं पाएंगे क्योंकि भीड़ बहुत ज्यादा है। तो ये जो विड्थ है डिप्लीशन लेयर की ये कम होगी, इसकी वजह से इस डिप्लीशन लेयर में इलेक्ट्रिक फील्ड बहुत ज्यादा आ जाएगी। मैंने आपको क्या बोला था, देखो कि पॉजिटिव से नेगेटिव क्या डेवलप हो जाएगी, इलेक्ट्रिक फील्ड। इलेक्ट्रिक फील्ड होती है potential difference divided by distance.
इलेक्ट्रिक फील्ड होती है potential difference divided by distance. तो ये डिप्लीशन लेयर की जो विड्थ है वो बड़ी कम होने की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड बहुत ज़्यादा होगी, क्योंकि ये कम है, electric field V by D है तो डी कम हो गया तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो गई, ज़्यादा हो गई। तो इस डिप्लीशन लेयर में इलेक्ट्रिक फील्ड बहुत हाई हो जाती है भाई, ठीक है जी। इलेक्ट्रिक फील्ड इस रीजन में बहुत हाई हो जाती है, very high electric field. Electric field इस रीजन में बहुत हाई हो जाती है, जिसकी वजह से बहुत बॉन्ड टूट जाते हैं। ये इलेक्ट्रिक फील्ड इतनी ज़्यादा हो जाती है कि ये बहुत सारे बॉन्ड को तोड़ देती है, और बहुत सारे बॉन्ड टूटने की वजह से large number of electrons and holes create होते हैं, और इसकी वजह से करंट शार्पली राइज करता है। मेरी बात ध्यान से सुनिए, दोबारा बता रहा हूं, जीनर डायोड के अंदर होता क्या है। जीनर डायोड के अंदर हैवी डोपिंग की जाती है, उस हैवी डोपिंग की वजह से इलेक्ट्रॉन और होल्स उतनी दूर तक मूव नहीं कर पाते। उतनी दूर तक मूव ना करने की वजह से ये विड्थ बड़ी कम होती है, इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड बहुत ज़्यादा होती है। ये इलेक्ट्रिक फील्ड इतनी ज़्यादा हो जाती है कि ये बॉन्ड्स को तोड़ देती है। तो बॉन्ड्स को तोड़ देने की वजह से यहाँ डिप्लीशन लेयर के अंदर बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स एंड होल्स क्रिएट हो जाते हैं, और इतने ज़्यादा हो जाते हैं कि उसकी वजह से करंट एकदम से शार्पली राइज कर जाता है। ये कारण है यहाँ पे करंट के शार्पली राइज करने का। क्या बात समझ में आ रही है? बोलो भाई, क्या ये बात क्लियर हो रही है? ठीक ठीक ठीक, ध्यान से, हाँ थम्स अप बना दीजिएगा या दिल बना दीजिएगा अगर बात क्लियर हो रही हो तो। हाँ भाई, इससे हमारा भी हौसला बढ़ता है, हमारी भी हिम्मत बढ़ती है। क्लियर हुआ? अब इसको सर्किट में यूज कैसे करते हैं वो समझाता हूं मैं आपको, ठीक है जी। फिर इस पे न्यूमेरिकल आएगा। देखो सर्किट में यूज कैसे करते हैं। सबसे पहले यहां पे इनपुट वोल्टेज हम लगाते हैं, जीनर डायोड भी लगाते हैं। जीनर डायोड के साथ पैरेलल में एक आउटपुट रेजिस्टेंस लगाते हैं, लोड रेजिस्टेंस या फिर हम कहें आउटपुट रेजिस्टेंस। मेरी बात को ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। ये हमने इनपुट वोल्टेज लगाई, इनपुट वोल्टेज के साथ एक रेजिस्टर लगाया, ठीक है जी। रेजिस्टर के साथ जीनर डायोड लगाया, ठीक है जी। जीनर डायोड के साथ पैरेलल में आउटपुट रेजिस्टेंस लगाया या लोड रेजिस्टेंस लगाया, जो भी आप इसे कह लो। मान लो कि इसकी जो ब्रेकडाउन वोल्टेज है वो 10 वोल्ट है। ये 10 वोल्ट के बाद ब्रेक हो जाता है। ब्रेक होने का मतलब है कि इसके बाद इसकी वोल्टेज नहीं बढ़ती, करंट में शार्प इंक्रीज आता है। ये 10 वोल्टेज तक झेल सकता है, ये it can bear up to 10 volt. Suppose करो हमारी वोल्टेज 12 है, सपोज करते हैं हमारी वोल्टेज 12 है, 10 इसने झेल ली तो बाकी की 2 वोल्टेज ये झेल लेगा, ठीक है जी। अब 10 इसके क्रॉस है तो इसके पैरेलल ये आउटपुट भी कितनी आएगी हमारे पास, 10।
आउटपुट भी कितनी आएगी? 10, क्योंकि पैरेलल में वोल्टेज क्या होती है? सेम होती है। देखो टोटल 12 थी, 12 में से 10 ये झेल सकता है, 10 अगर ये झेल सकता है तो आउटपुट में भी 10 ही आएगा, ठीक है जी, क्योंकि ये इसके साथ पैरेलल में है। तो बाकी की बची 2 इधर चली जाएगी। अब मान लो वोल्टेज फ्लक्चुएट कर रही है, ध्यान से सुनो क्योंकि काम यही है, वोल्टेज को स्टेबल रखने का काम है बेटा, आउटपुट वोल्टेज को स्टेबल रखने का काम है। सपोज करो इसकी वोल्टेज बढ़ के हो गई 15, इसकी वोल्टेज बढ़ के हो गई कितनी? 15, इनपुट वोल्टेज 15 कर दी हमने, फिर भी जीनर डायोड के क्रॉस तो 10 ही रहेगी क्योंकि ये तो इससे ज्यादा झेल ही नहीं सकता। इसका मतलब आउटपुट के क्रॉस भी कितनी रहेगी? 10 ही रहेगी, क्योंकि ये तो इससे ज्यादा झेल ही नहीं सकता। तो बाकी की बची हुई 5 कहां जाएगी? इस रेजिस्टर में। समझ गए? यानी कि जो बढ़ी हुई वोल्टेज है, अब 12 से ये 15 हो गई, तो इस रेजिस्टर के क्रॉस वोल्टेज 2 की बजाय अब 5 हो गई, इसके क्रॉस तो 10 ही रह गई ना। अगर इसके क्रॉस 10 रह गई तो आउटपुट के क्रॉस भी 10 ही रह गई, तो इसका मतलब आउटपुट के क्रॉस वोल्टेज क्या हो गई? कांस्टेंट हो। आउटपुट के क्रॉस वोल्टेज क्या हो गई? कांस्टेंट हो गई भाई। तो ये काम है जीनर डायोड का, ठीक है जी। This is the work of the Zener diode. ये जीनर डायोड का काम है भाई। Zener diode constant voltage maintain करता है। आप देखो हमने इनपुट वोल्टेज 12 से 15 कर दी, आउटपुट अभी भी 10 ही है, आउटपुट अभी भी क्या है? 10 है। तो जो बढ़ी हुई वोल्टेज है वो कहाँ गई? इस रेजिस्टर में। ये रेजिस्टर खाएगा भाई, ये रेजिस्टर झेलेगा, जो भी वोल्टेज के चेंजेस होंगे वो ये वाला रेजिस्टर झेलेगा। इसमें रेजिस्टेंस, इस वोल्ट, इसमें जो वोल्टेज है वो क्या रहेगी? कांस्टेंट रहेगी। और इसके पैरेलल में आउटपुट लगी हुई है तो उसके अक्रॉस भी वोल्टेज क्या रहेगी? कांस्टेंट रहेगी। बात क्लियर? बहुत बढ़िया। इसी पे क्वेश्चन है ये 2011 में आया था, most famous type of questions हैं ये। जीनर डायोड पे अगर न्यूमेरिकल आएगा तो बहुत चांसेस हैं कि इस टाइप का न्यूमेरिकल आएगा, फेमस टाइप ऑफ क्वेश्चंस, ठीक है जी। तो इस टाइप के क्वेश्चन को करना तो बेहद जरूरी है, ठीक है जी। बस वैल्यू चेंज होके आपको एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है इसके ऊपर। जी हाँ, देखिएगा, a Zener diode having breakdown voltage equal to 15 volt is used in a voltage regulator circuit shown in the figure. The current through the Zener diode is, Zener diode के थ्रू करंट पूछा गया है। जीनर डायोड की जो ब्रेकडाउन वोल्टेज है वो 15 वोल्ट है, ठीक है जी। जीनर डायोड की जो ब्रेकडाउन वोल्टेज है वो 15 वोल्ट है और हमने जो वोल्टेज लगा रखी है वो 20 लगा रखी है। हमने जो वोल्टेज लगा रखी है वो कितनी लगा रखी है भाई? 20 लगा रखी है। और इसके साथ ही 1 किलो ओम रेजिस्टर है पैरेलल में और 250 ओम यहाँ पे है। तो आपको जीनर डायोड के थ्रू करंट बताना है। बताइए भैया, बताओ भैया, चलो सुनो। अब जीनर डायोड का रेजिस्टेंस तो पता नहीं है, ध्यान से सुनिए इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे आप।
वन किलो ओम यानी कि हजार ओम, यह है 250 ओम, ठीक है, ओके। सुनिए मेरी बात, जीनर के अक्रॉस कितनी वोल्टेज है? 15, फिक्स रहेगी, ये तो 15 फिक्स रहेगी। अगर इसके अक्रॉस 15 वोल्ट है तो इसके पैरेलल में भी 15 वोल्ट ही रहेगी। मुझे करंट किस में निकालना है? जीनर डायोड में। क्या जीनर डायोड का आपको रेजिस्टेंस पता है? क्या इसका रेजिस्टेंस पता है? नहीं। वोल्टेज तो इसके अक्रॉस पता है लेकिन इसका रेजिस्टेंस नहीं पता, तो इसमें डायरेक्टली करंट नहीं आ सकता। अगर इसमें मुझे करंट निकालना है तो डायरेक्टली नहीं निकाल सकता, लेकिन मैं एक काम कर सकता हूं, मैं इस करंट को मान लेता हूं आई, ठीक है जी। अब मैं मान लेता हूं कि ये करंट दो हिस्सों में डिवाइड हो गया, I one और आई टू। अब आप मेरे को बताना कि अगर मैं आई और आई टू निकाल लूं तो क्या I one आ जाएगा? बताइएगा, अगर मैं आई और आई टू निकाल लूं तो क्या मेरे पास I one आ जाएगा? बिल्कुल आ जाएगा भाई। तो चलिए भाई, अब इसके लिए क्या करेंगे सुनो, इसके अक्रॉस वोल्टेज कितनी है? 15, तो इसके अक्रॉस भी 15, तो ये करंट आ जाएगा। आई टू निकालो, पंद्रह बाय हजार एम्पियर यानी कि 15 मिली एम्पियर, हजार से मल्टीप्लाई कर दो तो 15 मिली एम्पियर। इसमें करंट कितना? 15 मिली एम्पियर। इसमें आ जाओ, देखो टोटल वोल्टेज कितनी लगाई? 20, 15 इसके क्रॉस है तो बाकी 5 इसके क्रॉस, बाकी 5 इसके क्रॉस, तो इसका करंट आ जाएगा। देखो जरा, five by two fifty ampere, तो इसको मिली एम्पियर में चेंज करो, हजार से मल्टीप्लाई करो तो ये बन जाएगा 20 मिली एम्पियर। ध्यान से देखना, 250 से 1000, 4 पे तो पाँच इंटू चार बीस मिली एम्पियर। अब मुझे चाहिए I one, मुझे चाहिए I one, तो I one होगा I minus I two, I में से आई टू घटा दो, ठीक है जी, 20 में से 15 घटा दो, तो मेरे पास करंट कितना आ गया भैया? 5 मिली एम्पियर करंट आ गया भाई। करंट कितना आ गया? 5 milli ampere. The 5 milli ampere is the current. क्या बात क्लियर हो रही है? बोलो बोलो बोलो, समझ में आया? अरे बोलो मेरे भाया, the 5 milli ampere is the current. तो ऐसे क्वेश्चन जीनर डायोड पे आएंगे जिसमें आपको जीनर डायोड में करंट पूछा जाएगा। आपको जीनर डायोड में करंट निकालने के लिए करना क्या है, बाकी के दो रेजिस्टर में करंट निकाल लो, बाकी के दो रेजिस्टर में करंट निकाल लो, उसके बाद जीनर में भी आ जाएगा। ठीक है जी, ये प्रोसीजर फॉलो करना है। ग्रेट, बहुत बढ़िया, आगे बढ़ो। जीनर डायोड के बाद अगला डायोड हमारे पास आ गया है फोटो डायोड। जी हाँ, अगला डायोड कौन सा है? Photo diode. Special purpose diodes हैं, स्पेशल पर्पस डायोड्स हमारे सिलेबस में चार हैं भाई। जीनर डायोड है, फोटो डायोड है, एलईडी है और सोलर सेल है।
सुनिएगा, फोटोडायोड क्या करता है? Works in reverse biased, current is changed by photons through photo excitation, it is operated below breakdown voltage. देखो सब समझाता हूँ। फोटोडायोड में क्या होता है, जो आपके पास पीएन जंक्शन होता है, ठीक है जी, ये नेगेटिव, ये पॉजिटिव, इसको रिवर्स बायसिंग की जाती है, रिवर्स बायसिंग की जाती है, ठीक है जी। इसकी क्या की जाती है? रिवर्स बायसिंग की जाती है, इधर नेगेटिव इधर पॉजिटिव। इस डायोड के ऊपर लाइट डाली जाती है, इस डायोड के ऊपर लाइट डाली जाती है, इस डायोड के ऊपर क्या डाली जाती है? लाइट। इस लाइट की एनर्जी होती है एच न्यू, इस लाइट की एनर्जी क्या होती है? H nu. ये लाइट इसके ऊपर डाली जाती है। ये लाइट इस तरीके से डाली जाती है कि इसकी एनर्जी semiconductor के बैंड गैप से ज़्यादा होनी चाहिए। ये लाइट की जो एनर्जी है इसके बैंड गैप से क्या होनी चाहिए? ज़्यादा होनी चाहिए। मेरी बात ध्यान से सुनना। डिप्लीशन लेयर के ऊपर लाइट डाली जाती है, डिप्लीशन लेयर के ऊपर जब लाइट डाली जाती है उस लाइट के पास क्या है? कुछ एनर्जी है, वो एनर्जी इसके बैंड गैप से ज़्यादा होनी चाहिए, यानी कि वो एनर्जी इसके बैंड गैप से क्या होनी चाहिए? ज़्यादा होनी चाहिए भाई। एच न्यू जो है इसके बैंड गैप से ज़्यादा होनी चाहिए। जैसे ही बैंड गैप से ज़्यादा हुई तो इसकी वजह से इलेक्ट्रॉन और होल क्रिएट होंगे भाई, ठीक है जी। ये लाइट एनर्जी, इसकी एनर्जी बैंड गैप से ज़्यादा है, तो जैसे ही ये ज़्यादा है तो इलेक्ट्रॉन एंड होल क्रिएट होंगे, इलेक्ट्रॉन एंड होल क्रिएट होंगे एंड करंट बढ़ेगा, एंड करंट इंक्रीजेस, एकदम से करंट जो है वो इंक्रीज करेगा। जो यहाँ पे करंट है वो चेंज होता है through the photons by the photo excitation. इस प्रोसेस को फोटो एक्साइटेशन कहते हैं भाई। जब लाइट की वजह से इलेक्ट्रॉन होल क्रिएट होते हैं और एकदम से करंट बढ़ता है। रिवर्स बायस में वर्किंग होती है, ऑपरेटेड बिलो ब्रेकडाउन वोल्टेज। इसमें जो वोल्टेज होती है वो ब्रेकडाउन वोल्टेज से कम होती है बेटा, ज़्यादा नहीं होती। जो वोल्टेज होती है वो ब्रेकडाउन वोल्टेज से क्या होती है? कम होती है। इसमें जो आपको करंट का ग्राफ मिलेगा, देखो जब आपने लाइट बिल्कुल नहीं डाली तब भी कुछ ना कुछ करंट इसमें मिलता है। जब आपने लाइट बिल्कुल नहीं डाली, देखो रिवर्स बायस है तो रिवर्स में ग्राफ बनाऊंगा, जब आपने लाइट बिल्कुल नहीं डाली तब भी कुछ ना कुछ करंट मिलेगा, ठीक है जी, क्योंकि बैटरी तो लगी हुई है ना, जब बैटरी तो लगी हुई है तो कुछ ना कुछ करंट तो मिलेगा और रिवर्स बायस्ड में मिलेगा थर्ड क्वाड्रेंट में। अब आपने लाइट डाली, लाइट डालने से एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन और होल क्रिएट हुए, एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन और होल क्रिएट हुए, उसकी वजह से करंट बढ़ गया, उसकी वजह से करंट बढ़ गया। तो अब जो करंट का ग्राफ होगा नया वाला वो ऐसा बनेगा, करंट इंक्रीज हो गया। और ज्यादा लाइट डालोगे और ज्यादा करंट बढ़ेगा, और ज्यादा लाइट डालोगे और ज्यादा करंट बढ़ेगा। क्या बात समझ में आ गई है? तो ये जहां पे कोई लाइट नहीं डाली गई इसको कहते हैं डार्क करंट। जब लाइट बिल्कुल नहीं डाली गई, बिल्कुल लाइट ना डालने पे जो करंट आ रहा है उसको कहते हैं डार्क करंट। फिर लाइट डाली करंट बढ़ा, और डाली और बढ़ गया, और डाली और बढ़ गया। ठीक है जी। तो ये इंटेंसिटी बड़ा आई जो है, मैं इंटेंसिटी का लिख देता हूं और छोटे आई से करंट को लिखा हुआ है। ठीक है जी। तो intensity I three greater than I two greater than I one, तो इंटेंसिटी बढ़ाने से, ठीक है जी, इंटेंसिटी बढ़ाने से करंट बढ़ा है, इंटेंसिटी बढ़ाने से करंट बढ़ा है। ये है फोटोडायोड की वर्किंग। मैं आपको दोबारा समझा रहा हूं कि फोटोडायोड क्या है। जीनर डायोड की तरह ही इसे रिवर्स में लगाया जाता है। Less than breakdown voltage, Zener में ज़्यादा होती है वोल्टेज ब्रेकडाउन से, इसमें कम होती है। इसमें हमारा पर्पस दूसरा होता है, अभी पर्पस समझाऊंगा आपको और क्लियर हो जाएगा। इसमें किया क्या जाता है, बिना लाइट डाले, पहले बिना लाइट डाले कुछ करंट आ रहा है उसको बोलते हैं डार्क करंट। अब लाइट डाली, डिप्लीशन लेयर पे लाइट डाली, बॉन्ड टूटे, एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन होल क्रिएट हुए, करंट बढ़ गया। जितनी ज़्यादा लाइट डालेंगे, मतलब जितनी लाइट की इंटेंसिटी ज़्यादा होगी उतना ही ज़्यादा करंट आपको शो करना है, तो उतना ही ग्राफ जो है और नीचे जाता जाएगा, यानी कि करंट नेगेटिव में बढ़ता चला जा रहा है। समझ गए? और इसके लिए जो हम लाइट डाल रहे हैं उसकी एनर्जी बैंड गैप से ज़्यादा होनी चाहिए, क्योंकि अगर बैंड गैप से ज़्यादा होगी तभी इलेक्ट्रॉन कंडक्शन बैंड में जा पाएंगे, तभी इलेक्ट्रॉन फ्री हो पाएंगे, वरना तो इलेक्ट्रॉन फ्री ही नहीं हो पाएंगे। तो एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन होल क्रिएट करने के लिए हमारी जो एनर्जी है वो बैंड गैप की एनर्जी से क्या होनी चाहिए, ज़्यादा होनी चाहिए भाई। ठीक है जी, हमारी एनर्जी जो है वो बैंड गैप की एनर्जी से क्या होनी चाहिए, ज़्यादा होनी चाहिए। क्लियर है? बहुत अच्छे। तो ये है हमारे पास फोटोडायोड की वर्किंग। अब फोटोडायोड का काम क्या है, मैं आपको फोटोडायोड का काम बताता हूं। यह आता है डिटेक्शन में काम, कैसे काम करता है वो समझाता हूं। ठीक है जी, डिटेक्शन में कैसे काम करता है उसको समझाता हूं, जरा सुनिएगा मेरे ध्यान से, बहुत क्लियर कट, बहुत अच्छे से समझना, ठीक है, बहुत अच्छे से ध्यान से सुनो। मान कभी मॉल में गए हो, मॉल में तो गए होगे, है ना? हाँ, घूमने फिरने, किसी के साथ गए होगे, अकेले गए होगे, पेरेंट्स के साथ गए होगे, मॉल में गए हो ना, बस। हाँ सुनो, अब मॉल में लगा होता ऑटोमेटिक डोर, दरवाजा, ठीक है जी, ऑटोमेटिक दरवाजा लगा हुआ है, मान लो मॉल में डोर लगा हुआ है, ठीक है, ऑटोमेटिक डोर लगा हुआ है। उस डोर के दोनों तरफ क्या होता है ना, लाइट लाइट और फोटोडायोड लगा होता है। आपको समझाता हूँ, इस तरफ से इंफ्रारेड लाइट आती है और वो इस तरफ फोटोडायोड होता है यहाँ पे, ठीक है जी, फोटोडायोड का सेंसर होता है, उस पे वो इंफ्रारेड लाइट पड़ती है, ठीक है जी। मान लो आप मॉल के अंदर एंटर हो रहे हो, आपका ऑटोमेटिक डोर है जो आपके जाने से खुलना चाहिए। मैं अब आपको समझा रहा हूं कि आपके जाने से वो कैसे खुलेगा, ठीक है। देखना, डोर बंद है, ये इधर लाइट पड़ रही है, इंफ्रारेड लाइट होती है, ठीक है जी, आपको नहीं दिखती, इंफ्रारेड लाइट होती है। वो सामने दूसरी तरफ एक सेंसर लगा होता है फोटोडायोड की फॉर्म में, तो उस पर पड़ती है, ठीक है जी, पड़ रही है, पड़ रही है ना, ओके। अब मान लो आप गए मॉल के अंदर, आप डोर की तरफ बढ़ रहे हो, आप डोर की तरफ बढ़ रहे हो, ये पर्सन है जो डोर की तरफ बढ़ रहा है। अब ये पर्सन डोर की तरफ जा रहा है, जैसे ही ये डोर की तरफ गया, क्या ये लाइट के रास्ते में आ गया? बताओ, ये पर्सन डोर की तरफ बढ़ रहा है, क्या ये लाइट के रास्ते में आ गया? आ गया, बिल्कुल। तो उस पे लाइट पड़नी बंद हो गई, है ना, उस पे लाइट पड़नी बंद हो गई, यानी कि पर्सन के रास्ते में आने की वजह से लाइट की इंटेंसिटी कम हो गई, लाइट की इंटेंसिटी कम हो गई तो करंट भी कम हो गया, है ना भाई। लाइट की इंटेंसिटी बढ़ने से करंट बढ़ता है, तो इंटेंसिटी कम होने से, है ना, पर्सन बीच में आ गया, लाइट की इंटेंसिटी कम हो गई, करंट भी कम हो गया। जैसे ही करंट कम हो गया, ये इसको आदेश दे देगा कि भाई डोर ओपन कर दो। मतलब सेंसर, सेंसर जो है, सेंसर को कब पता चलेगा कि डोर खोलना है? जैसे ही करंट कम हुआ, सेंसर को पता चल जाएगा कि डोर खोलना है। और करंट कैसे कम होगा? जब मैं इसका रास्ता जाके ब्लॉक करूंगा, लाइट पड़नी बंद हो जाएगी, लाइट की इंटेंसिटी कम हो गई, करंट कम हो गया, डोर खोलने की बारी आ गई। क्या समझ गए? तो डिटेक्शन के काम आता है भाई, डिटेक्ट करता है चीजों को। क्या काम आता है? डिटेक्शन में काम आता है, चीजों को डिटेक्ट करता है, डिटेक्ट करता है मेरे भाई। तो ये इसका काम है। क्लियर हुआ? चलो एक सवाल आ गया भाई, आपके सामने एक सवाल आ गया, देख लो देख लो देख लो देख लो। A PN photodiode is made of a material with a band gap of 2 electron volt. The minimum frequency of the radiation that can be absorbed by the material is nearly, minimum frequency बतानी है मटेरियल की जो कि अब्जॉर्ब की जा सकती है। फोटोडायोड का सवाल है, फोटोडायोड का सवाल है भाई। ये जो लाइट इस पे पड़ रही है, ठीक है जी, ये एच न्यू, इसकी फ्रीक्वेंसी बैंड गैप से, जो इसकी एनर्जी है वो बैंड गैप से क्या होनी चाहिए, ज्यादा। हमें बताना है न्यू की मिनिमम वैल्यू, तो nu must be greater than E G by H, nu must be greater than E G by H होना चाहिए। ओके, अब ई जी लिखो टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट, जूल में कन्वर्ट करो भाई, क्योंकि फ्रीक्वेंसी बतानी है हर्ट्ज में, ठीक है जी। और नीचे लिखो एच six point six into ten की पावर माइनस थर्टी फोर, ठीक। अब इसकी कैलकुलेशन लग रही होगी सर कि हमें तो बड़ी डिफिकल्ट लग रही है कैलकुलेशन, ठीक है जी, हमें तो बड़ी डिफिकल्ट लग रही है कैलकुलेशन। क्या करोगे देखो, अगर यहाँ पे 64 होता तो सिक्सटीन फोर ज़ा सिक्सटी फोर होता भाई, 16 को 4 से मल्टीप्लाई करते हो 64 आता है। कैलकुलेशन करनी सिखा रहा हूँ, तो इसको लगभग लगभग काट दो यार, 4 पे तकरीबन तकरीबन काट दो, काट दिया है ना भाई। 6.4 होता तो काट देते ना, 6.6 पे काट दो, फाइनल आंसर के करीब तो पहुंच ही जाओगे। इन्होंने भी नियरली पूछा हुआ है, एग्जैक्ट तो इन्होंने भी नहीं पूछा हुआ, आपसे नियरली पूछा हुआ है, तो नियरली आंसर बता दो आप। देखो तो ये देखो क्या बना, अब ये 2 4, ये वन बाई टू, तो frequency greater than one by two. अब ये 10 की पावर ऊपर जाएगी, प्लस की हो जाएगी, 34 माइनस उन्नीस पंद्रह, 10 की पावर 15, तो वन बाई टू इंटू ten की पावर 15, यानी कि पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर 15 हर्ट्ज, यानी कि frequency is greater than five into ten की पावर 14 हर्ट्ज, इससे थोड़ी सी ज्यादा होनी चाहिए फ्रीक्वेंसी। तो मिनिमम फ्रीक्वेंसी आपको चाहिए फाइव इंटू टेन की पावर 14 हर्ट्ज फोटो एक्साइटेशन करवाने के लिए, बॉन्ड तोड़ने के लिए। बॉन्ड तोड़ेंगे तो इलेक्ट्रॉन होल क्रिएट होंगे, करंट बढ़ेगा, तो करंट बढ़ाने के लिए जो आपको फ्रीक्वेंसी चाहिए मिनिमम वो फाइव इंटू टेन की पावर 14 हर्ट्ज चाहिए। बात समझ में आ गई? बोलो भाई, देख लो क्लियर हो गया कि नहीं हुआ, हो गया कि नहीं हुआ, हो गया कि नहीं हुआ भाई? यस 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 यस, बहुत अच्छे बहुत अच्छे, वेरी गुड। इसके लिए आप बधाई के पात्र हैं कि आप इसको कर पाए हैं, ठीक है, ओके।
आगे बढ़ते हैं, light emitting diode, light emitting diode, LED, LED lights, ठीक है जी। एलईडी में क्या होता है? अच्छा पहले तो इसका सिंबल बता देता हूं मैं आपको। फोटो डायोड का ना सिंबल होता है, एक सिंबल बता दूं? हाँ, इसका सिंबल होता है फोटो डायोड का। ये डायोड बना होता है, इसके ऊपर लाइट पड़ती हुई दिखाते हैं ऐसे, ये इसका सिंबल होता है, ठीक है जी। ये फोटो डायोड का सिंबल है, बस ध्यान रखना। उसके बाद है लाइट एमिटिंग डायोड। इसमें क्या होता है, पी में होल ज़्यादा, एन में इलेक्ट्रॉन ज़्यादा। तो होता क्या है कि इसको पहले लगाते हैं फॉरवर्ड बायस्ड के अंदर, ठीक है जी। लगाते हैं किसमें? फॉरवर्ड बायस्ड में, फॉरवर्ड बायस्ड में लगाते हैं, ठीक है जी। पहली बात, कन्वर्ट करता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी को लाइट एनर्जी में। इसमें लाइट निकलेगी, इसमें लाइट निकलती है। होता क्या है, जैसे ही मैंने फॉरवर्ड बायस्ड में इसको लगाया, होल्स उधर जाएंगे, इलेक्ट्रॉन्स इधर आएंगे, ठीक है जी, इलेक्ट्रॉन्स इधर आएंगे। तो जब होल्स एंड इलेक्ट्रॉन्स इधर जाएंगे, electrons and holes combine with each other and produce light. Electrons and holes आ रहे हैं, इलेक्ट्रॉन्स एंड होल्स के पास कौन सी एनर्जी है? Kinetic energy. Electrons and holes आ रहे हैं, इलेक्ट्रॉन्स एंड होल्स के पास कौन सी एनर्जी आई है? Kinetic energy. और जैसे ही वो कंबाइन हुए तो वो अपनी एनर्जी लाइट एनर्जी में कन्वर्ट कर देते हैं। देखो ये सबसे पहले मैंने बैटरी लगाई, बैटरी से करंट आया, पहले कौन सी एनर्जी है? Electrical energy. पहले कौन सी एनर्जी है? Electric energy. मैंने बैटरी लगाई, बैटरी लगाई, बैटरी की वजह से इलेक्ट्रॉन और होल ने मूव किया, इलेक्ट्रिकल एनर्जी की वजह से इलेक्ट्रॉन और होल ने मूव किया। इलेक्ट्रॉन और होल के पास कौन सी एनर्जी है? Kinetic energy. अब जैसे ही ये कंबाइन हुए, इलेक्ट्रॉन और होल आपस में क्या हुए? कंबाइन हुए, तो उन्होंने कंबाइन होके क्या प्रोड्यूस कर दी? लाइट एनर्जी क्रिएट कर दी, यानी कि लाइट प्रोड्यूस कर दी। तो इसमें से अब लाइट निकलेगी, इसमें से अब लाइट निकलेगी भाई, लाइट एनर्जी इसमें प्रोड्यूस होती है। फोटो डायोड में क्या होता था, हम लाइट डालते थे, इसमें लाइट क्या होती है? प्रोड्यूस होती है भाई। क्या होती है? प्रोड्यूस होती है। तो इसका सिंबल ऐसा होगा, इसमें लाइट निकलती हुई दिखानी है, इसमें लाइट निकलती हुई दिखानी है। और इसमें जो एनर्जी निकलती है वो बैंड गैप से कम होगी या हो सकता है उसके बराबर हो। देखो इसमें पहले वाले फोटो डायोड के केस में क्या था, हम लाइट डालते थे, हम लाइट उस पर डालते थे, हम एनर्जी देते थे, तो हमें एनर्जी ज्यादा देनी चाहिए थी बैंड गैप से, ठीक है जी। एलईडी में क्या है, एलईडी में क्या है, हमें एनर्जी मिल रही है, हमें लाइट एनर्जी मिल रही है, तो ये जो एनर्जी हमें मिल रही है यहाँ पे हम दे नहीं रहे, ये दे नहीं रहे, ये हमारे हाथ में नहीं है, ये हमें मिल रही है, तो ये हमें मिलेगी कम, ये हमें मिलेगी बैंड गैप से कम, या हो सकता है बराबर मिल जाए, अगर कोई लॉसेस वगैरह ना हुए तो हो सकता है हमें लाइट एनर्जी बैंड गैप के ही बराबर मिल जाए, <coughs> वरना कम मिलती है जनरली, वरना क्या मिलती है, कम मिलती है। क्लियर हुआ? ओके। हमें लाइट कौन से कलर की मिल रही है ये डिपेंड करता है बैंड गैप कितना है। हाँ, जो लाइट इसमें से एमिट हो रही है, अब लाइट तो कोई भी एमिट हो सकती है, इंफ्रारेड भी हो सकती है, अल्ट्रावायलेट भी हो सकती है, विजिबल रेडिएशन भी हो सकती है। तो विजिबल रेडिएशन के लिए बैंड गैप इसके और इसके बीच में होना चाहिए। अगर जो मटेरियल हम यूज कर रहे हैं उसका बैंड गैप इसके और इसके बीच में नहीं है तो हमें जो लाइट मिलेगी वो दिखेगी नहीं, हमें जो लाइट मिलेगी वो दिखेगी नहीं, और अगर हमें लाइट ही नहीं दिखेगी तो क्या करेंगे फिर उसका? फिर ऐसी एलईडी का क्या काम, मेरे को बताओ, ऐसी एलईडी का क्या काम जिसकी लाइट ही नहीं दिख रही? समझ गए है ना? ऐसी एलईडी का क्या काम जिसकी लाइट ही नहीं दिख रही मेरे भाई। तो बैंड गैप इसके और इसके बीच में होना चाहिए। Gallium arsenide infrared radiation, gallium phosphide red या green, gallium arsenide phosphide red या येलो। देखो मेरी बात ध्यान से सुनो, मैंने आपको क्या बताया, विजिबल रेडिएशन के लिए ये बैंड गैप होना चाहिए। उसमें से मैं कुछ टाइप्स बता रहा हूं, याद करने हैं। गैलियम आर्सेनाइड से इंफ्रारेड लाइट निकलती है, अगर गैलियम फॉस्फेट वाला यूज करेंगे तो रेड या ग्रीन कलर की लाइट निकलेगी, गैलियम आर्सेनाइड फॉस्फेट यूज करेंगे तो रेड या येलो कलर की लाइट निकलेगी। ये लर्न करना है, ये याद रखना है भाई, क्या रखना है, याद रखना है। एलईडी जो होती हैं वो इजी टू हैंडल होती हैं, सस्ती होती हैं, लेस पावर कंज्यूम करती हैं, इसमें एनर्जी लॉसेस बहुत कम होते हैं। जो हमारे नॉर्मल बल्ब होते थे उनको कहते हैं इनकैंडेसेंट लैंप, आपने ये नाम शायद सुना हो, शायद ना सुना हो। जो हमारे पुराने वाले बल्ब आते थे ना, जो हमारे पुराने वाले बल्ब आते थे जो येलो कलर की लाइट फेंकते थे, उनको बोलते हैं इनकैंडेसेंट लैंप, ठीक है जी। तो उसके मुकाबले में एलईडी बहुत कम खर्चा करवाती हैं, बहुत कम पावर कंज्यूम करती हैं, क्योंकि इन बल्ब में बेसिकली क्या होता था, हीट लॉस बहुत ज़्यादा होता था। ये जो पुराने वाले बल्ब होते थे, कन्वेंशनल जो बल्ब होते थे, इनमें हीट लॉस बहुत ज़्यादा होता था। एलईडीज में ऐसा नहीं होता तो एलईडी आपको चमकदार अच्छे तरीके से लाइट देती है। क्लियर हुआ?
तो एलईडी क्या है? फॉरवर्ड बायस्ड है, ठीक है जी। तो फॉरवर्ड बायस्ड लगाया, इलेक्ट्रॉन होल कंबाइन हुए, उन्होंने कंबाइन होके लाइट एमिट कर दी। जो बैंड गैप है, ठीक है जी, जो हमारी एनर्जी जो एमिट हुई है वो बैंड गैप से कम होगी या हो सकता है बराबर हो, लेकिन जो बैंड गैप होना चाहिए विजिबल रेडिएशन के लिए वो इतना होना चाहिए। उसके अलावा ये चीज़ें आपको याद करनी है क्योंकि थ्योरेटिकल क्वेश्चन आ सकता है। आप सारे न्यूमेरिकल करके गए, सारी चीज़ें पढ़ के गए, लेकिन थ्योरी याद नहीं अगर आप करके गए तो बेड़ा गर्क होने से कोई नहीं बचा सकता, क्योंकि चैप्टर थ्योरेटिकल है, थ्योरी से रिलेटेड चीज़ें डायरेक्ट पूछी जाएंगी। अगर आपको आता है तो आता है, नहीं आता तो नहीं आता, तो थ्योरी छोड़ के नहीं जानी। जो थ्योरी याद करनी है मैं आपको करवा रहा हूं यहाँ पे याद, ठीक है जी, क्लियर हुआ? चलो अरे भैया इधर आ जाओ। अब अगला आ गया सोलर सेल। जी हाँ, सोलर सेल आ गया भाई। Solar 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 cell. Solar cell के अंदर कोई बायसिंग नहीं यूज होती, हम्म, कोई बायसिंग यूज नहीं होती, ना तो रिवर्स ना ही फॉरवर्ड, ठीक। इसमें होता क्या है समझा देते हैं। सोलर सेल तो आपको पता ही है, मान लो ऊपर का रीजन एन है और नीचे का रीजन पी है, ठीक है जी। मान लो ऊपर का रीजन एन है, एन में इलेक्ट्रॉन्स ज़्यादा हैं, और नीचे का रीजन पी है, उसमें होल्स ज़्यादा है, उसमें क्या है, होल्स ज़्यादा है। एन के रीजन को एक वायर से कनेक्ट कर रखा है और नीचे से पी के रीजन को एक वायर से कनेक्ट कर रखा है। कोई बायसिंग यूज नहीं की गई, कोई बायसिंग यूज नहीं की गई है मेरे भाई, ठीक। अब आपको पता है एन की तरफ पॉजिटिव होता है, जो हाइपोथेटिकल बैटरी बनती है वो तो याद है ना, एन की तरफ पॉजिटिव होता है और पी की तरफ क्या होता है, नेगेटिव होता है, पता है। ये हाइपोथेटिकल बैटरी है, हमने अलग से कोई बायसिंग यूज नहीं करी, मैंने अलग से कोई बायसिंग यूज नहीं करी, ये हाइपोथेटिकल बैटरी है सिर्फ। यहाँ पे बहुत सारे लोग ये सोच रहे होंगे कि सर आपने एन का रीजन पतला बनाया है, पी का रीजन मोटा बनाया है। देखो जरा, ये जानबूझ के बनाया है, इसका कारण बताऊंगा। एन का रीजन मैंने पतला बनाया है, पी का रीजन मैंने मोटा बनाया है, दिख रहा है। कोई बाइसिंग नहीं है, सिर्फ पोटेंशियल बैरियर वाली बैटरी है, सिर्फ डिप्लीशन लेयर वाली बैटरी है। एन को तार से कनेक्ट कर दिया, पी को तार से कनेक्ट कर दिया, ठीक है जी। ये ऊपर वाला रीजन पतला क्यों बनाया है ये बताऊंगा मैं, ये अभी बताऊंगा, ठीक। सोलर सेल करता क्या है? सोलर सेल करता है लाइट एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट, ठीक है जी। सोलर सेल लाइट एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। लाइट इस पे आके पड़ती है, ठीक है जी। देखो समझाता हूं होता क्या है, अब सब वर्किंग समझो इसकी। ऊपर से लाइट आती है, लाइट आके डिप्लीशन लेयर पे पड़ती है, ऊपर से लाइट आती है, डिप्लीशन लेयर पे पड़ती है। जैसे ही लाइट आके डिप्लीशन लेयर पे पड़ती है, इसके बॉन्ड टूटते हैं, जैसा कि फोटोडायोड में भी होता था। फोटोडायोड में भी सेम था, बस फोटोडायोड में रिवर्स बाइसिंग होती थी, इसमें कोई बाइसिंग नहीं है। ठीक है जी, ध्यान रखना। तो लाइट आके इस पे पड़ती है, ठीक है जी, उसके क्या होगा, light rays strike on depletion layer, so electrons and holes are created and potential difference is created. Light आके डिप्लीशन लेयर पे पड़ेगी, लाइट की एनर्जी, लाइट की एनर्जी जो है वो ऑब्वियसली बैंड गैप से क्या होनी चाहिए, ज्यादा होनी चाहिए। तो लाइट आके डिप्लीशन लेयर पे पड़ेगी, इलेक्ट्रॉन्स एंड होल्स क्रिएट हो गए। अब वो इलेक्ट्रॉन्स एंड होल्स जाएँगे कहाँ? ऑब्वियसली इलेक्ट्रॉन जाएँगे पॉजिटिव की तरफ और होल्स जाएँगे नेगेटिव की तरफ। देखो ऊपर की तरफ पॉजिटिव है और नीचे की तरफ नेगेटिव है, तो इलेक्ट्रॉन्स जाएँगे ऊपर की तरफ, इलेक्ट्रॉन्स जाएँगे ऊपर की तरफ और होल्स जाएँगे नीचे की तरफ, क्योंकि होल्स नेगेटिव की तरफ जाएँगे, है ना। होल्स पॉजिटिव चार्ज है और इलेक्ट्रॉन नेगेटिव चार्ज है, तो ये पॉजिटिव की तरफ जाएँगे। तो यहाँ पे नेगेटिव चार्ज इकट्ठा हो जाएगा और यहाँ पे क्या इकट्ठा हो जाएगा, पॉजिटिव चार्ज। यहाँ पे नेगेटिव चार्ज इकट्ठा हो जाएगा और यहाँ पे क्या क्रिएट हो जाएगा, पॉजिटिव चार्ज। तो पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट हो गया, पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट हो गया। लाइट एनर्जी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट हो गई, लाइट एनर्जी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट हो गई। दोबारा सुन लो, कोई बाइसिंग नहीं होती, लाइट आके पड़ती है, एनर्जी बैंड गैप से ज़्यादा होती है, उसकी वजह से इलेक्ट्रॉन और होल क्रिएट होते हैं। वो इलेक्ट्रॉन एंड होल इस पोटेंशियल बैरियर वाली बैटरी की वजह से मूव करेंगे, इलेक्ट्रॉन ऊपर जाएँगे, होल नीचे जाएँगे, तो उसकी वजह से नेगेटिव और पॉजिटिव क्या क्रिएट हो गया, पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट हो गया। यानी कि लाइट एनर्जी किस में कन्वर्ट हो गई, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट हो गई। अब उस बात का उत्तर कि ऊपर वाली लेयर ये पतली क्यों बनाई है sir? The upper layer is kept thin so that the sun rays reach depletion layer easily. देखो सूर्य की किरणें ऊपर से आ रही हैं, सूर्य की किरणों को कहाँ पहुँचना है, डिप्लीशन लेयर पे पहुँचना है। तो इसलिए हमारी कोशिश ये रहनी चाहिए कि ऊपर जो भी लेयर हो वो पतली हो, ताकि रेज इजीली यहाँ तक पहुँच जाए, उनको ज्यादा डिस्टरबेंस ना हो। ऊपर जो भी लेयर रखो, देखो चाहे ऊपर पी रखो नीचे एन रखो, चाहे ऊपर एन रखो नीचे पी रखो, जो भी आप ऊपर रखोगे वो पतला रखना है, जो भी आप ऊपर रखोगे वो पतला रखना है, क्योंकि वो सन के डायरेक्ट कांटेक्ट में आ रहा है, तो वो पतला होना चाहिए ताकि सनरेज इजीली डिप्लीशन लेयर तक पहुँच जाए। क्लियर हुआ? बहुत अच्छे, ग्रेट। अब इसकी वजह से जो ग्राफ बनता है पोटेंशियल डिफरेंस और करंट के बीच का, अब मैं आपको ग्राफ दिखा रहा हूं भाई मेरे। अब आप देखना यहां पे करंट और पोटेंशियल डिफरेंस के बीच का जो ग्राफ है वो फोर्थ क्वाड्रेंट में बनता है भाई, वो फोर्थ क्वाड्रेंट में बनता है। इसके कुछ पॉइंट्स हैं जो मैं आपको बताता हूं। ये बड़ा अजीबोगरीब ग्राफ है, लेकिन ऐसे का ऐसे याद रखना है। वीओसी को बोलते हैं open circuit voltage, open circuit voltage, और आईएससी को बोलते हैं शॉर्ट सर्किट करंट। ये ग्राफ बनता है फोर्थ क्वाड्रेंट में। ग्राफ किसमें बनता है बेटा? फोर्थ क्वाड्रेंट में। V open circuit voltage, I short circuit current. तो graph between V and I is in fourth quadrant. कैसे बनता है मैं समझा देता हूं। देखो इस वोल्टेज पे देखो करंट कितना है, वीओसी पे देखो करंट कितना है, जीरो। इस पॉइंट पे करंट कितना है, जीरो है, और इस पॉइंट पे वोल्टेज जीरो है। तो जब करंट जीरो है तो आप इसको ओपन सर्किट बोल सकते हो। करंट जीरो कब है? देखो यहां पे पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट हो गया, पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट हो गया ना, ठीक है जी। अभी इसको मैंने सर्किट में नहीं लगाया, अब मैं इसको लगा देता हूं सर्किट में, इसके साथ रेजिस्टर कनेक्ट कर देता हूं, इसके साथ लोड रेजिस्टेंस यानी कि आउटपुट रेजिस्टेंस कनेक्ट कर देता हूं। जैसे ही मैंने रेजिस्टेंस कनेक्ट कर दिया इसमें करंट आ जाएगा, जैसे ही मैंने रेजिस्टेंस कनेक्ट कर दिया इसमें करंट आ जाएगा। जैसे ही ये करंट आया ये पॉजिटिव और नेगेटिव कम होने शुरू हो जाएंगे, यानी कि पोटेंशियल डिफरेंस डिक्रीज होना शुरू हो जाएगा। ध्यान से सुनो, करंट की डायरेक्शन क्या होती है? Flow of positive charge. Current क्या होता है? Flow of positive charge. तो यहां पे पॉजिटिव चार्ज है, यहां पे नेगेटिव चार्ज है। करंट ऐसे से ऐसे जाएगा, है ना, पॉजिटिव से नेगेटिव जाएगा, तो इधर पॉजिटिव चार्ज की कमी हो जाएगी, है ना, इधर पॉजिटिव चार्ज की कमी हो जाएगी और उधर चला जाएगा पॉजिटिव चार्ज, तो इधर नेगेटिव चार्ज की कमी हो जाएगी। मानते हो इस बात को? ध्यान से सुनना, ये पॉजिटिव और नेगेटिव थे, मैंने रेजिस्टर कनेक्ट किया आउटपुट वाला, करंट गया, यानी कि पॉजिटिव चार्ज ऐसे से ऐसे गया, तो इधर पॉजिटिव चार्ज की कमी हो गई, और क्योंकि ये जब पॉजिटिव चार्ज उधर चला गया तो उधर नेगेटिव चार्ज को न्यूट्रलाइज करेगा ये, तो उधर नेगेटिव चार्ज की कमी होनी शुरू हो जाएगी। यानी कि जैसे जैसे करंट बढ़ेगा वैसे वैसे वोल्टेज कम होनी शुरू हो जाएगी।
तो जब बिल्कुल भी करंट नहीं है, यानी कि ये रेजिस्टर नहीं लगाया, ये रेजिस्टर नहीं लगाया, तो उस टाइम पे जो वोल्टेज है वो ओपन सर्किट वोल्टेज है। और जैसे जैसे वोल्टेज कम होगी वैसे वैसे करंट बढ़ेगा, या जैसे जैसे करंट बढ़ेगा वैसे वैसे वोल्टेज कम होगी, और जब वोल्टेज जीरो हो गई तो करंट उस टाइम पे शॉर्ट सर्किट करंट होगा, यानी कि मैक्सिमम करंट होगा। ठीक है जी, I S C. तो इस पॉइंट पे करंट जीरो है, सर्किट अभी ओपन है, और फिर जब वोल्टेज खत्म हो जाएगी, पोटेंशियल डिफरेंस ये धीरे धीरे ये पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज खत्म हो जाएंगे, उस टाइम पे जो करंट आएगा वो कौन सा आएगा, शॉर्ट सर्किट करंट आएगा। ये सोलर सेल की वर्किंग है। फिर से दोबारा से हमें लाइट देनी पड़ेगी, दोबारा से पॉजिटिव नेगेटिव क्रिएट होंगे, दोबारा से करंट आएगा। समझ पा रहे हो? तो ये ग्राफ है, याद रखना है भाई। ठीक है जी। यो बोलो बोलो भाई। Solar energy has a maximum intensity at 1.5 electron volt. Solar energy का जब इंटेंसिटी के साथ ग्राफ बनाया जाता है ना, इंटेंसिटी का एनर्जी के साथ ग्राफ बनाया जाता है एच न्यू के साथ, तो वो ग्राफ आपको 1.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट पे मैक्सिमम मिलता है। यानी कि सोलर रेडिएशंस ये वाले इलेक्ट्रॉन वोल्ट की सबसे ज्यादा मात्रा में होती हैं, मतलब इतनी एनर्जी वाली सोलर रेडिएशन सबसे ज्यादा मात्रा में होती हैं सन के अंदर। मतलब सन से जो लाइट हमारे पास आती है ना, सबसे ज्यादा मात्रा में ये वाली लाइट आती है, सबसे ज्यादा मात्रा में सन से ये वाली लाइट आती है, उसकी इंटेंसिटी सन से आ रही रेडिएशंस की ये वाली सबसे ज्यादा होती है। तो अगर हम ऐसे मटेरियल का सोलर सेल बनाएं जिसका बैंड गैप इसके पास हो तो वो अच्छा है। देखो, silicon with band gap of 1.1 electron volt is a good material, ठीक है जी, लेकिन बेस्ट मटेरियल है गैलियम आर्सेनाइड। गैलियम आर्सेनाइड का बैंड गैप 1.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, वो बेस्ट मटेरियल है सोलर सेल के लिए, क्योंकि उसका बैंड गैप इसके लगभग जस्ट पास होता है, हल्का बहुत फर्क होता है, ठीक है जी, तो हल्का बहुत फर्क होता है, या फिर एग्जैक्टली मैं कह दूं कि सेम होता है, ठीक है जी, हालांकि हल्का सा फर्क होता है, ये 1.53 होता है, ये 1.5 है। तो गैलियम आर्सेनाइड जो है सोलर सेल के लिए बेस्ट मटेरियल माना जाता है, क्योंकि इस, इस एनर्जी पे, इस इलेक्ट्रॉन वोल्ट पे सन की इंटेंसिटी सबसे ज्यादा होती है, ठीक है जी, सन से आने वाली रेडिएशन सबसे ज्यादा मात्रा में ये वाली होती है। तो अगर इस मटेरियल का सोलर सेल बनाया जाए तो वो अच्छा होगा। सिलिकॉन वाला भी अच्छा है, लेकिन ये बेस्ट है, ठीक है जी, लेकिन ये बेस्ट है। क्या आपको क्लियर हो गया? बोलो मेरे भाई, बोलो भाई, क्लियर? चलो, सोलर सेल क्लियर होना चाहिए भाई आपको, और ये थ्योरी वाली चीजें याद रखनी है, थ्योरी वाली चीजें याद रखनी है।
2014 में क्वेश्चन आया था। चलो फटाफट क्वेश्चन करो, क्वेश्चन करो भाई, फटाफट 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 सवाल सॉल्व करो ये। जी हाँ जी हाँ जी हाँ, सवाल सॉल्व कीजिए। The given graph represent VI characteristic for a semiconductor device. Which of the following statement is correct? बताओ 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 बताओ। अरे भैया बताओ ने, अरे बताओ तो क्या आएगा, बताओ ना। अरे भैया बताओ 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 बताओ। It's VI characteristic for the solar cell. क्या ये सोलर सेल का है? Where A represent open circuit voltage and B represent short circuit current. देखो सी ऑप्शन गलत है, ये सी ऑप्शन कह रहे हैं ये फोटो डायोड का ग्राफ है, एलईडी का ग्राफ भी नहीं है ये, ये ग्राफ तो है सोलर सेल का, ये बात पक्की है। और ए ऑप्शन ही सही है क्योंकि ए पॉइंट रिप्रेजेंट कर रहा है ओपन सर्किट वोल्टेज को और ये रिप्रेजेंट कर रहा है शॉर्ट सर्किट करंट को, ठीक है जी, बी पॉइंट, तो यही ऑप्शन सही है भाई। ये बी वाला ऑप्शन गलत हो गया क्योंकि ये कह रहे हैं कि A and B represent open circuit voltage and current, नहीं, शॉर्ट सर्किट करंट है बेटा। कैसा करंट है? शॉर्ट सर्किट करंट है, ओपन सर्किट वोल्टेज है। बी ऑप्शन नहीं है बेटा, ए ऑप्शन है, ए ऑप्शन है। हम्म, क्लियर हुआ? और ग्राफ है सोलर सेल का, ये पूछा हुआ था 2014 का सवाल है ये। देखो इतना आसान सवाल, सिर्फ ग्राफ पूछा हुआ है आपसे, सिर्फ क्या पूछा हुआ है? ग्राफ। चलो भाई, सोलर सेल भी खत्म हो गया। अब अगला टॉपिक जो आया है वो है जंक्शन ट्रांजिस्टर। सुनो मेरी बात, जंक्शन ट्रांजिस्टर को बहुत डिटेल में समझाऊंगा मैं आपको, बहुत अच्छे तरीके से समझाऊंगा, बहुत अच्छे तरीके से पढ़ना है, कोई भी डरने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है, ठीक है जी। इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्वेश्चन आ सकता है, थोड़ा सा डिफिकल्ट टॉपिक माना जाता है, ये बात मैं भी मानता हूँ कि इस टॉपिक को डिफिकल्ट माना जाता है, लेकिन आपको घबराने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। टॉपिक डिफिकल्ट ज़रूर माना जा सकता है, लेकिन यहाँ पे pw में डिफिकल्ट कुछ नहीं होता, ठीक है जी। चलिए, जंक्शन ट्रांजिस्टर, जंक्शन ट्रांजिस्टर क्या होता है? जंक्शन ट्रांजिस्टर के अंदर दो जंक्शन होते हैं और तीन टर्मिनल होते हैं। कैसे समझाता हूं। जंक्शन ट्रांजिस्टर दो टाइप के होते हैं बेटा, पीएनपी और एनपीएन।
पहले वाला जो जंक्शन ट्रांजिस्टर मैं आपको बता रहा हूं वो है पीएनपी, इसको बोलते हैं PNP, PNP transistor, emitter base collector, ठीक है जी, emitter base and collector. E को बोलते हैं एमिटर, ठीक है जी, ई को बोलते हैं एमिटर, बी को बोलते हैं बेस और सी को बोलते हैं कलेक्टर। एमिटर जो है वो पी है, तो इसमें होल बहुत ज्यादा होंगे, होल बहुत ज्यादा होंगे। बी जो है वो एन है, तो इसमें इलेक्ट्रॉन्स बहुत ज्यादा होंगे और कलेक्टर में फिर से होल्स बहुत ज्यादा होंगे, कलेक्टर में होल्स फिर से बहुत ज्यादा होंगे, ठीक है जी। अब इसमें देखो दो जंक्शन है, पहला जंक्शन है एमिटर और बेस का, देखो ध्यान से, मैं लाइन मार के दिखा रहा हूं आपको। ये जंक्शन है एमिटर बेस जंक्शन, ये जंक्शन है एमिटर और बेस का जंक्शन, और ये जंक्शन है बेस और कलेक्टर का जंक्शन। दो जंक्शन है, तीन टर्मिनल है। टर्मिनल कौन से तीन हो गए? एमिटर, बेस, कलेक्टर। और जंक्शन दो हो गए, एमिटर और बेस के बीच और बेस और कलेक्टर के बीच। इसीलिए इसको बाईपोलर जंक्शन ट्रांजिस्टर कहा जाता है, BJT, bipolar junction transistor, PNP और एनपीएन, ठीक है जी, ओके। एमिटर हैवीली डोप्ड होता है, मतलब एमिटर के अंदर डोपिंग बहुत ज्यादा होती है। आप देखो होल्स की संख्या मैंने बहुत ज्यादा दिखा रखी है। बेस लाइटली डोप्ड होता है, कम इलेक्ट्रॉन्स हैं यहाँ पे। कलेक्टर मॉडरेटली डोप्ड है, ना बहुत ज्यादा ना बहुत कम। देखो सबसे ज्यादा भीड़ कहाँ है? एमिटर में। सबसे कम भीड़ कहाँ है? बेस में। और सबसे मॉडरेट जो भीड़ है, है ना, ना कम ना ज्यादा, वो कहाँ है? कलेक्टर में, ठीक। ये है पीएनपी ट्रांजिस्टर। अगर मैं साइज वाइज बात करूं, साइज के रिस्पेक्ट में बात करूं, तो size wise area of collector जो है वो सबसे ज्यादा होगा, फिर एरिया ऑफ एमिटर होगा। अगर साइज में देखें तो साइज में सबसे बड़ा कलेक्टर दिखेगा आपको। ये लो मैं आपके सामने बना भी देता हूं, आपको क्लियर हो जाएगा। साइज में सबसे बड़ा आपको कलेक्टर दिखेगा, ये देखो सबसे बड़ा आपको साइज में क्या दिखेगा? कलेक्टर दिखेगा भाई। कलेक्टर साइज में सबसे ज्यादा होगा, एरिया कलेक्टर का ज्यादा होगा, फिर एमिटर का और फिर बेस का, ठीक है जी। बेस सबसे छोटा होगा। डोपिंग किसमें ज्यादा होगी? एमिटर में। साइज किसका ज्यादा होगा? कलेक्टर का, ठीक है जी। <clears throat> क्लियर है? ये हो गया पीएनपी। दूसरा हो गया एनपीएन।
दूसरा हो गया NPN, NPN this is emitter base collector. तो एमिटर में एन है क्योंकि तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन ज्यादा दिखाने हैं, पी में होल ज्यादा दिखा दो और इसमें मॉडरेट इलेक्ट्रॉन्स दिखा दो, इसमें मॉडरेट है और इसका साइज भी बड़ा है, ठीक है जी, इसमें मॉडरेट है और इसका साइज भी क्या है, बड़ा है कलेक्टर का। क्या बात समझ में आ रही है? तो ये हो गया कौन सा, एनपीएन। कौन सा हो गया, एनपीएन हो गया भाई, पीएनपी और एनपीएन, पीएनपी और एनपीएन। चलो अब इसकी वर्किंग, इसकी वर्किंग कैसे होती है वो समझो। सबसे पहले बनाता हूं पीएन, सबसे पहले मैं बनाता हूं यहां पे पीएनपी, एमिटर बेस कलेक्टर, ठीक है जी। पीएनपी मैंने बना दिया, बेस बीच में है, एमिटर इधर है, कलेक्टर इधर है। इसके साथ बैटरी लगा रहा हूं, इसके साथ बैटरी लगा रहा हूं, दोनों के बीच में बेस है। इधर वाली बैटरी को नाम दे रहा हूं वीईई एमिटर बैटरी, और इधर वाली बैटरी है कलेक्टर बैटरी, ठीक है जी। बेस बैटरी कोई नहीं है, बेस बीच में है, ध्यान से सुनना, बेस बीच में है, इधर वाली बैटरी है एमिटर बैटरी, इधर वाली बैटरी है कलेक्टर बैटरी, वीईई वीसीसी, ठीक है जी, ओके। ये है एमिटर और बेस का जंक्शन, ये देखो ये है एमिटर और बेस का जंक्शन। ये बैटरी कनेक्ट कर रही है एमिटर को बेस से, ध्यान से सुनो, ये बैटरी कनेक्ट कर रही है एमिटर को बेस से। एमिटर बेस जंक्शन जो है वो फॉरवर्ड बायस्ड है बेटा। आप देखो P की तरफ पॉजिटिव है, इधर देखो P की तरफ पॉजिटिव है, P की तरफ क्या है, पॉजिटिव है, P की तरफ पॉजिटिव है, तो एमिटर और बेस का जंक्शन जो है, एमिटर और बेस का जंक्शन जो है वो क्या है, फॉरवर्ड बायस्ड है।
फॉरवर्ड बायस्ड में करंट इजीली आ जाता है, इसीलिए, ठीक है जी, फॉरवर्ड बायस्ड के अंदर रेजिस्टेंस कम होता है, तो इसलिए यहाँ पे इतनी ज़्यादा हाई वोल्टेज की बैटरी की आवश्यकता नहीं है, इसीलिए ये बैटरी स्मॉल रखी जाती है। मेरी बात ध्यान से सुनना, एमिटर बेस जंक्शन जो होता है वो फॉरवर्ड बायस्ड होता है, फॉरवर्ड बायस्ड में रेजिस्टेंस कम होता है, करंट इजीली मिल जाता है, इसीलिए ये बैटरी की वोल्टेज की इतनी ज़्यादा आवश्यकता नहीं है, इसीलिए इस बैटरी की वोल्टेज लो रखी जाती है। उसके बाद बेस और कलेक्टर के बीच का जो जंक्शन है, बेस और कलेक्टर के बीच का जो जंक्शन है वो रिवर्स बायस्ड है। आप देखो ये नेगेटिव है, यहाँ पे P की तरफ नेगेटिव आ रहा है, P की तरफ नेगेटिव आ रहा है, P की तरफ नेगेटिव मतलब रिवर्स बायस्ड। तो कलेक्टर बेस जंक्शन जो होता है वो रिवर्स बायस्ड होता है, इसका रेजिस्टेंस बहुत हाई होता है, तो इसमें करंट लाने के लिए वोल्टेज ज़्यादा चाहिए, इसमें करंट लाने के लिए वोल्टेज ज़्यादा चाहिए। इसकी वोल्टेज कम हो तो काम चल जाएगा और इसकी वोल्टेज ज़्यादा होने से काम चलेगा, क्योंकि इधर रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा होता है, तो इधर वोल्टेज हमें क्या चाहिए, ज़्यादा चाहिए। ठीक है जी, क्या चाहिए, ज़्यादा चाहिए। बहुत ध्यान से एक एक चीज समझना भाई, ठीक है जी, बहुत ध्यान से एक एक चीज समझना जो क्लियर कट तरीके से मैं आपको समझाऊंगा। ठीक है, <coughs> अब सुनिएगा, ये करंट का दिखा रखा है junction law, I emitter is equals to I base plus I collector, I emitter is equals to I base plus I collector. इसमें एमिटर करंट ऐसे होता है और बेस और कलेक्टर करंट बाहर की तरफ आता है। ध्यान से सुनो, बेस से जो करंट आता है वो है बेस करंट, ठीक है जी, कलेक्टर से जो करंट आता है वो है कलेक्टर करंट, वो क्या है, कलेक्टर करंट, और दोनों मिल जाते हैं यहां पे और इधर क्या बनाते हैं, एमिटर करंट। ठीक है जी, और दोनों मिल जाते हैं यहां पे क्या बनाते हैं, एमिटर करंट। क्या बनाते हैं, एमिटर करंट बनाते हैं। ठीक है जी, एमिटर करंट बनाते हैं। ये कैसे वर्क करता है थोड़ा सा मैं आपको समझाता हूँ। ठीक है जी, इसका वर्किंग एक्शन समझाता हूँ। ठीक है जी, क्लियर होना चाहिए आपको। वर्किंग एक्शन देखो, सबसे पहले इधर देखो, इधर पॉजिटिव है उधर नेगेटिव है। ध्यान से सुनो, इधर पॉजिटिव इधर नेगेटिव। होल्स किस तरफ जाना पसंद करेंगे, नेगेटिव की तरफ। होल्स किस तरफ जाना पसंद करेंगे, नेगेटिव की तरफ। तो होल्स जाएंगे शुरू में किस तरफ, नेगेटिव की तरफ, ऐसे जाएंगे। ठीक है जी, इधर जाएंगे, रास्ते में क्या पड़ रहा है, बेस। बेस के पास क्या है, इलेक्ट्रॉन्स। सपोज करो फॉर एग्जाम्पल, मैं मान के चल रहा हूं, ध्यान से सुनना, ठीक है जी, आपके पास यहां पे 25 होल्स हैं, और बेस के अंदर तीन इलेक्ट्रॉन्स हैं, आपके पास यहाँ पे 25 होल्स हैं और बेस के अंदर तीन इलेक्ट्रॉन्स हैं, सपोज करो, तो ये होल्स पहले उधर जाएंगे, होल्स किस तरफ जाएंगे? नेगेटिव की तरफ, तो इलेक्ट्रॉन्स के साथ कंबाइन होंगे, इलेक्ट्रॉन्स के साथ क्या होंगे? कंबाइन होंगे। जैसे ही ये इलेक्ट्रॉन्स के साथ कंबाइन होंगे, ठीक है जी, तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स की कमी हो जाएगी। मेरी बात ध्यान से समझना, ठीक है। अगले पेज पे दिखाता हूं आपको, अब आपको बड़े डायग्राम में मैं क्लियर करता हूं। देखो इधर होल ज्यादा है, इधर इलेक्ट्रॉन ज्यादा है, ठीक है, और इधर होल ठीक ठाक अमाउंट में है। देखना, सबसे पहले कुछ होल इधर गए, कुछ होल इधर गए, ठीक है जी, मान लो 25 होल थे और इधर तीन इलेक्ट्रॉन्स हैं, 25 होल इधर गए, ठीक है जी, इलेक्ट्रॉन से कंबाइन हुए, सिर्फ तीन इलेक्ट्रॉन्स ही हैं कंबाइन होने को, तो तीन इलेक्ट्रॉन्स के साथ कंबाइन हो गए, तो इधर इलेक्ट्रॉन्स की कमी हो गई। बताओ, बेस के अंदर इलेक्ट्रॉन्स की कमी हो गई, तो उसकी कमी को पूरा करने के लिए यहां से वायर से इलेक्ट्रॉन आएंगे, उसकी कमी को पूरा करने के लिए यहां पे वायर से इलेक्ट्रॉन्स आएंगे जो कि बेस के अंदर इलेक्ट्रॉन्स की कमी को पूरा करेंगे। मेरी बात ध्यान से सुनना, होल्स उधर गए, इलेक्ट्रॉन्स के साथ कंबाइन किया, इलेक्ट्रॉन्स की कमी हो गई, तो यहां से इलेक्ट्रॉन्स की कमी को पूरा किया जाएगा, तो यहां से आएगा बेस करंट, यहां से आएगा बेस करंट आई बी, यहां से आएगा बेस करंट। इलेक्ट्रॉन इधर जा रहे हैं, बेस करंट बाहर, क्योंकि इलेक्ट्रॉन है नेगेटिव चार्ज और करंट होता है पॉजिटिव चार्ज के फ्लो में, तो नेगेटिव चार्ज का उल्टा, इलेक्ट्रॉन ऐसे जा रहे हैं, बेस करंट ऐसे आएगा। क्लियर? अच्छा, 25 में से तीन इधर कंबाइन हो गए, 22 बचे, 22 होल्स इधर आ गए, 22 होल्स इधर आ गए, ठीक है जी। इससे कंबाइन होने के लिए यहां से इलेक्ट्रॉन आएंगे, यहां से इस टर्मिनल से इलेक्ट्रॉन्स आएंगे इन होल्स के साथ कंबाइन होने के लिए, इन होल्स के साथ कंबाइन होने के लिए यहां से इलेक्ट्रॉन्स आएंगे। फिर यहां से डेवलप होगा कौन सा करंट? Collector current. इलेक्ट्रॉन अंदर गए, कलेक्टर करंट बाहर आया। फिर ये दोनों मिलके कौन सा करंट देंगे? Emitter current. फिर ये दोनों मिलके कौन सा करंट देंगे? Emitter current. ध्यान से सुन लो, दोबारा बता रहा हूं, ठीक है जी, दोबारा बता रहा हूं, फिर देख लो। होल्स उधर गए, कुछ इलेक्ट्रॉन्स के साथ कंबाइन हुए, इलेक्ट्रॉन्स की कमी हो गई, उसकी कमी को पूरा करने के लिए ये वायर से इलेक्ट्रॉन आएंगे, उसका उल्टा बेस करंट दिखा दो।
तीन इलेक्ट्रॉन के साथ कंबाइन हो गए, 22 होल बचे। ये फॉर एग्जांपल ले रहा हूं मैं, 22 होल्स बचे। इनको इसके साथ कंबाइन होने के लिए यहां से इलेक्ट्रॉन आएंगे तो एमिटर सॉरी कलेक्टर करंट आ गया। ये दोनों ने मिलके क्या बना दिया, एमिटर करंट। ठीक है जी, ये दोनों ने मिलके क्या बना दिया, एमिटर करंट। तो emitter current is equals to base current plus collector current. और बेस करंट बहुत कम होता है बेटा, क्योंकि बेस में इलेक्ट्रॉन्स की बहुत कमी है, तो तकरीबन तकरीबन पाँच परसेंट ये होता है और 95 परसेंट कलेक्टर करंट होता है। भाई अगर मैं पूरे करंट में से बात करूं तो पाँच परसेंट ही बेस करंट होता है और एमिटर करंट जो है जो है हमारे पास एमिटर करंट का पाँच परसेंट बेस करंट होता है और तकरीबन 95 परसेंट तक कलेक्टर करंट होता है। कोई फिक्स वैल्यू नहीं है, लेकिन तकरीबन तकरीबन इससे मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि बेस करंट बहुत कम होता है। ठीक है जी, क्लियर हो रही है बात? बहुत बढ़िया, ओके जी। सिमिलरली एनपीएन के अंदर, अब ये तो पीएनपी था, एनपीएन के अंदर उल्टा होगा। एनपीएन के अंदर इलेक्ट्रॉन्स हैं, इधर होल्स हैं, इधर भी इलेक्ट्रॉन्स हैं। तो एनपीएन एमिटर बेस कलेक्टर, इसमें ये वाली बैटरी वीईई, सेम चीज जो वहां पे बोलते थे वही चीज हमें यहां पे बोलनी है, वीईई और वीसीसी। ठीक है जी, एमिटर बैटरी और यहां पे कौन सी बैटरी है, कलेक्टर बैटरी। ठीक है जी, एमिटर बैटरी है और कलेक्टर बैटरी है। अब आप देखो नेगेटिव एन की तरफ नेगेटिव है, एन की तरफ नेगेटिव है मतलब फॉरवर्ड बायस्ड। ये वाली बैटरी पिछली बार भी फॉरवर्ड बायस थी, अभी भी फॉरवर्ड है। अब यहां पे देखो एन की तरफ पॉजिटिव है, एन की तरफ पॉजिटिव है मतलब ये बैटरी कैसी है, रिवर्स बायस्ड है। ये बैटरी कैसी है, रिवर्स बायस्ड है। तो फॉरवर्ड बायस्ड में बैटरी की वैल्यू जो है वोल्टेज की वो लो होगी और रिवर्स बायस्ड में बैटरी की वोल्टेज की वैल्यू क्या होगी, हाई होगी। तो सेम वैसा जैसा पीएनपी में था वैसा ही है। देखो पीएनपी में क्या था, पीएनपी ये वाली बैटरी की टर्मिनल्स देखो, positive negative positive negative, forward reverse forward reverse. इसमें क्या था, पीएनपी की जगह एनपीएन कर दिया, पीएनपी की जगह एनपीएन कर दिया और ये बैटरीज भी उल्टी कर दी। पीएनपी की जगह एनपीएन कर दिया और बैटरीज भी उल्टी कर दी। तो ये फॉरवर्ड रह गई और ये रिवर्स ही रह गई। ठीक है जी, तो इधर भी चेंज हो गया, पीएनपी की जगह एनपीएन हो गया और बैटरीज भी पलट दी। तो इसीलिए इधर वाली बैटरी फॉरवर्ड की फॉरवर्ड ही रह गई और इधर वाली बैटरी रिवर्स की रिवर्स ही रह गई, है ना। एन की तरफ नेगेटिव मतलब फॉरवर्ड, एन की तरफ पॉजिटिव मतलब रिवर्स। ठीक है जी, तो इस वाली बैटरी की वैल्यू लो और इस वाली बैटरी की वैल्यू हाई।
और करंट इसमें एमिटर करंट बाहर आएगा और बेस और कलेक्टर करंट अंदर जाएंगे, ठीक है जी। इसमें उल्टा होगा भाई, उसमें क्या था, देखो एमिटर अंदर जा रहा है, बेस और कलेक्टर बाहर आ रहे हैं। पीएनपी में ध्यान रखना, पीएनपी में क्या होता है, एमिटर करंट अंदर जाता है, बेस कलेक्टर बाहर आते हैं। और एनपीएन में क्या होता है, बेस कलेक्टर अंदर जाते हैं, एमिटर बाहर आता है। एनपीएन में क्या होता है, एमिटर बाहर आता है, बेस और कलेक्टर अंदर जाते हैं। क्लियर हुआ? ओके। सिंबल बताता हूं इनका, सिंबल पीएनपी का सिंबल देखो, ट्रांजिस्टर का सिंबल बता रहा हूं बेटा मैं, ऐसा सा सिंबल होता है इसका। This is base, this is collector, this is emitter. यहां से तीनों तारे निकाल दो, ठीक है जी। और दूसरा एनपीएन, एनपीएन में भी ऐसे ही दिखाना है, same diagram, same diagram NPN में भी दिखाओ। वायर्स निकाल दो, कलेक्टर, एमिटर, बेस, बस एक जगह पे फर्क दिखाना है, एक जगह पे फर्क दिखाना है। एमिटर में करंट को अंदर जाते हुए दिखाना है और इसमें करंट को बाहर आते हुए दिखाना है, बस। देखो पीएनपी की पहचान, बाकी सब कुछ बेस और कलेक्टर करंट दिखाने की जरूरत नहीं है, ठीक है जी, सिर्फ एमिटर करंट से ही पहचान आ जाएगी। पीएनपी की पहचान है एमिटर करंट अंदर जाता है, एनपीएन की पहचान है एमिटर करंट बाहर आता है। पीएनपी की पहचान है एमिटर करंट अंदर जाता है, एनपीएन की पहचान है एमिटर करंट बाहर आता है। क्लियर है? पहचान क्लियर हुई भाई? पहचान क्लियर हुई कि नहीं हुई? बढ़िया, बहुत बढ़िया। लो भाई क्वेश्चन आ गया आपके सामने, क्वेश्चन आ गया आपके सामने। अच्छा ग्रीन, ग्रीन यूज कर लिया क्या मैंने? ग्रीन यूज कर लिया क्या? अरे यार सच में ग्रीन यूज कर लिया क्या? हाँ लो यार दोबारा बना देता हूँ इसको। लो लो भैया, माफ़ी चाहता हूँ इसके लिए, मेरे को फिर नहीं पता चला भाई, इतना ध्यान नहीं रहता यार, इतना ध्यान नहीं रहता। ग्रीन कलर फिर से यूज़ कर लिया है, ग्रीन आपको दिख नहीं रहा है, मुझे पता है, ये बोर्ड की दिक्कत है भाई, बोर्ड की दिक्कत है, वेरी वेरी सॉरी। एनपीएन, Emitter, base, collector. हम्म, ठीक है जी, हाँ, वेरी वेरी सॉरी यार, वेरी वेरी सॉरी। इधर देखो ये कलर अब मैंने सही कर दिया है, ठीक है जी। <laughs> आई होप अब आप देख पा रहे होगे इसको। हाँ, ये देखो emitter base collector N P N, N की तरफ देखो नेगेटिव है तो ये reverse biased, sorry forward biased है, एन की तरफ नेगेटिव मतलब फॉरवर्ड बायस्ड, बैटरी की वैल्यू की वोल्टेज कम होगी। यहाँ पे एन की तरफ पॉजिटिव है, इसका मतलब ये रिवर्स बायस्ड है, इसका मतलब इसकी वोल्टेज की वैल्यू हाई होगी, जैसा कि पीएनपी में हुआ करता था। इधर वाली बैटरी लो वोल्टेज होती थी और इधर वाली बैटरी हाई वोल्टेज होती थी, ऐसा ही यहाँ पे भी हो रहा है। This is the NPN transistor. Clear हो रहा है? ओके। और इसमें आपको यहाँ पे देख के दिख रहा होगा कि एमिटर करंट यहाँ पे बाहर आ रहा है, बेस कलेक्टर अंदर जा रहे हैं, उल्टा हो रहा है। तो ये पहचान मैंने आपको दिखाई थी पीएनपी और एनपीएन की। पीएनपी की पहचान है एमिटर करंट को अंदर दिखाना है, एनपीएन की पहचान है एमिटर करंट को बाहर दिखाना है। बाकी दोनों करंट सिंबल में दिखाने की जरूरत नहीं है, सिर्फ एमिटर करंट से ही पहचान आ जाएगी कि आप कौन से वाले ट्रांजिस्टर की बात कर रहे हैं, पीएनपी की बात कर रहे हैं या एनपीएन की बात कर रहे हैं। क्लियर? अब ये सवाल आपके सामने है। ये पूछ रहे हैं सर आपका बर्थडे 14 अप्रैल को था। नहीं भैया, मेरा बर्थडे था यार सिक्स्थ ऑफ मार्च को। मेरा बर्थडे सिक्स्थ ऑफ मार्च को था, जिस दिन आपका, अ, जो ट्वेल्थ क्लास वाले हैं, जिस दिन उनका बोर्ड का एग्जाम था, सीबीएसई बोर्ड का। जी हाँ, उस दिन बर्थडे था मेरा। देखो भाई सवाल देखो, सवाल देखो और सॉल्व करो। एनपीएन ट्रांजिस्टर कंडक्ट्स व्हेन, देखो क्या लिखा हुआ है। सर आप कल शादी में थे, परसों शादी में था यार, उसकी फोटो मैंने कल डाली। <laughs> हाँ शादी थी यार, दोस्त की शादी थी, वो कॉलेज का दोस्त है, बहुत अच्छा दोस्त है, तो उसकी आखिरी <laughs> खुशी में <laughs> मतलब उसके बाद वो थोड़ा सा मतलब शादी हो जाएगी ना, तो उसके बाद पता नहीं बेचारा खुश रह पाए ना रह पाए, तो मेरे को ये था कि भाई अब, आ, उसको खुश देखने तो जाना ही है <laughs> आखिरी बार, तो इसके लिए उसकी शादी में जाना पड़ा मेरे को। हाँ मेरी तो हो चुकी है यार।
भैया और सवाल मत पूछना, मुझे पिटवाओगे तुम, हम्म, दोस्त से भी पिटवाओगे और घर वालों से भी पिटवाओगे। ऐसे सवाल नहीं पूछा करते भाई। <laughs> सच में नहीं पूछते भाई ऐसे सवाल। तो एनपीएन ट्रांजिस्टर है, देखो मेरा दिमाग भी घूम गया है, वहाँ पे एनपीएन लिखा है, मैं पीएनपी बना रहा हूँ। तो एनपीएन ट्रांजिस्टर में क्या होता है, देखो बैटरीज ऐसी लगी होती हैं, है ना, ये देखो फिर से ग्रीन बना दिया क्या मैंने? अरे भाई मेरे, मेरे को इतना गुस्सा खुद पे आ रहा है ना, क्या ही बताऊं मैं। अब सही है ना? हाँ फिर से ग्रीन बना दिया था मैंने। नहीं नहीं सही कर रहा हूँ, सही कर रहा हूँ, इस बार जल्दी नज़र पड़ गई है मेरी। हे भगवान, बहुत डिफिकल्ट सिचुएशन है यार ये तो है। कलर्स का ध्यान रखना पड़ रहा है, और ग्रीन तो अच्छा कलर है मेरे, मतलब मेरे पे जचता है ग्रीन कलर ना, जब मतलब मैं पहनता हूँ। यहाँ पे नहीं जच रहा है, चलो छोड़ो। इधर देखो एमिटर बेस कलेक्टर और ये बैटरीज लगाई हैं। इधर देखो कह रहे हैं कि भाई collector is, both collector and emitter are positive with respect to base. Base के रिस्पेक्ट में देखना है, बेस के रिस्पेक्ट में देखो, बेस के रिस्पेक्ट में एमिटर क्या है, नेगेटिव। बेस के रिस्पेक्ट में एमिटर क्या है, नेगेटिव। और बेस के रिस्पेक्ट में कलेक्टर क्या है, पॉजिटिव। ये बेस बीच में है, बेस के रिस्पेक्ट में एमिटर क्या है, नेगेटिव, और बेस के रिस्पेक्ट में कलेक्टर क्या है, पॉजिटिव। तो बस टिक कर दो, collector is positive and emitter is negative with respect to base, answer is B. Clear है? जिन्होंने बी फॉर बम्बे आंसर दिया बहुत बढ़िया, बी फॉर बम्बे, जी हाँ, जिन्होंने बी फॉर बम्बे आंसर दिया बहुत बहुत मुबारक हो आपको। हम्म, सच में भाई, सच में मुबारक हो। हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी। चलो बस डायग्राम याद रखो कि पीएनपी में कैसी होती है, एनपीएन में कैसी होती है, सब, अ, दिमाग में आ जाएगा, ठीक है जी। याद रखने की कोई ज़रूरत नहीं है, ऐसा नहीं कि इसको याद रख के घूमते फिरो भाई, हर जगह जाओ ओ पुन याद रखेगा पुन याद रखेगा, नहीं ऐसा नहीं, ठीक है। हाँ चलो ट्रांजिस्टर सर्किट पढ़ाऊंगा भाई मैं ना, पाँच मिनट का ब्रेक ले रहा हूँ क्योंकि मेरा गला थोड़ा सा वो है, तो I am taking the five minute break, ठीक है। आप लोग भी पानी वानी पी लो यार। तो ट्रांजिस्टर सर्किट जो है वो जस्ट फाइव मिनट का ब्रेक ले रहे हैं यार, क्योंकि गला मेरा, मेरे को ज़्यादा खराश लग रही है, तो I hope आप मेरा साथ दोगे यार, ठीक है। जस्ट फाइव मिनट का ब्रेक ले रहा हूँ।
अरे ठीक है जी, हम्म, जस्ट फाइव मिनट छोटा सा ब्रेक, उसके बाद ट्रांजिस्टर सर्किट की बात करते हैं। क्लियर है? हाँ प्लीज।
Hello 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 hello. क्या आवाज़ सही आ रही है? क्या आवाज़ सही हो गई है? एक तो ये पिछले एक महीने से मेरे को ज़ुकाम चल रहा है, एक या डेढ़ महीने से ही चल रहा है, और उसके बाद अब खांसी भी है, गले में खराश भी है। इवन आप देखो विक्स की गोली भी कुछ नहीं कर पा रही। <coughs> चलो हाँ चलिए भाई, अब ट्रांजिस्टर सर्किट की बात करते हैं। आई होप अब आ चुके हैं आप वापस। तो ट्रांजिस्टर सर्किट की बात करते हैं भाई। तो अब यहाँ पे ये देखो, ये ट्रांजिस्टर एक्शन की बात करी थी हमने। ट्रांजिस्टर एक्शन में मैंने आपको बताया था पीएनपी ट्रांजिस्टर में एमिटर करंट अंदर जाता है, एनपीएन ट्रांजिस्टर में एमिटर करंट बाहर आता है, ठीक है जी। अब उस ट्रांजिस्टर को हम सर्किट में लगा रहे हैं भाई, उस ट्रांजिस्टर को हम सर्किट में लगा रहे हैं। इसका सिर्फ एक ही केस हमारे सिलेबस में है, NPN with common emitter configuration.
NPN with common emitter configuration, CE लिखा हुआ है, common emitter, common emitter NPN configuration, सिर्फ यही हमारे सिलेबस में है, ठीक है जी। जी हाँ, गुड मॉर्निंग भाई, गुड इवनिंग, गुड नाइट, जो भी है। हाँ चलो <clears throat> इधर सुनो आप, ट्रांजिस्टर का मेन सर्किट ये दिल में बसा लेना, ये डायग्राम दिल में बस जानी चाहिए, दिल में बसा लेना इस डायग्राम को, ठीक है। चलो मैं आपके सामने बना रहा हूं, दिल में बस जानी चाहिए ये डायग्राम, भूलने से भी ना भूले ये डायग्राम, दिल में बस जाए ऐसी है ये डायग्राम, भूलने से भी ना भूले ऐसी है ये डायग्राम। और अगर आप भूलना चाहोगे तो आप भूल सकते हो, लेकिन न मत भूलना भाई, ठीक है जी, मत भूलना क्योंकि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। चलो भाई अब हम तैयार हैं, ये जो गोले गोले से हमने बना दिए हैं, अब हम तैयार हैं इसके लिए। सुनिएगा, ठीक है, सुनना सुनना ध्यान से सुनना, ठीक है। यह है बेस, यह है एमिटर, यह है कलेक्टर। सबसे पहली बात, ठीक है जी, अगर ये एनपीएन ट्रांजिस्टर है तो एमिटर में से करंट क्या आना चाहिए? बाहर। अगर ये एनपीएन ट्रांजिस्टर है तो एमिटर में से करंट क्या आना चाहिए? बाहर। और बेस और कलेक्टर में से करंट कहाँ जाना चाहिए? अंदर। बेस और कलेक्टर में से करंट कहाँ जाना चाहिए? अंदर। तो बेस और कलेक्टर का करंट जा रहा है अंदर और एमिटर करंट आ रहा है बाहर, ठीक है जी। कलेक्टर करंट अंदर की तरफ, बेस करंट अंदर की तरफ, एमिटर करंट बाहर की तरफ। कॉमन एमिटर है, एमिटर दोनों में कॉमन है, एमिटर बीच में है, एमिटर कॉमन है। एमिटर क्या है? कॉमन। इधर है बेस, इधर है कलेक्टर। इस बैटरी को बोलते हैं वीबीबी, बेस बैटरी। इस बैटरी को बोलते हैं वीसीसी, कलेक्टर बैटरी। मेरी बात ध्यान से सुनना, इसको इस, इस इधर वाले सर्किट को कहते हैं इनपुट सर्किट।
यानी कि बेस का सर्किट, और इधर वाले सर्किट को कहते हैं आउटपुट सर्किट, यानी कि कलेक्टर का सर्किट। एमिटर दोनों में कॉमन है, एमिटर कॉमन है, इनपुट है बेस की, आउटपुट है कलेक्टर की, तो इसको कहते हैं बेस बैटरी, इसको कहते हैं collector battery. Base battery, collector battery, base battery, collector battery. इस पे मैं आपको ये एरो का सिंबल लगा हुआ दिखा देता हूं। एरो के सिंबल का मतलब होता है कि ये वेरिएबल बैटरीज हैं, इनकी वैल्यू मैं अपने हिसाब से चेंज कर सकता हूं। ये होता है बेस रेजिस्टेंस, ये होता है collector resistance RC, input and output resistance, input resistance, output resistance, input current base current, output current collector current, input current base current, output current collector current. ठीक है जी। बेस करंट बहुत कम होता है, इसको मेजर करने के लिए लगाया जाता है माइक्रो एमीटर। कलेक्टर करंट थोड़ा सा ज्यादा होता है, इसको मेजर करने के लिए लगाया जाता है मिली एमीटर। ये है माइक्रो एमीटर, ये है मिली एमीटर। बेस करंट कम होता है, उसको मेजर करने के लिए माइक्रो एमीटर। कलेक्टर करंट ज्यादा होता है, उसको मेजर करने के लिए मिली एमीटर। ठीक है जी। पोटेंशियल देखो, बेस और एमिटर, ये देखो ये ये जंक्शन बेस से कनेक्टेड है, इधर एमिटर से कनेक्टेड है, ये देखो इधर एमिटर से कनेक्टेड है। तो ये बेस और एमिटर के पोटेंशियल डिफरेंस को मेजर करने के लिए यहां पे वोल्ट मीटर लगाया जाता है। बेस और एमिटर के जंक्शन के पोटेंशियल डिफरेंस को मेजर करने के लिए यहां पे वोल्ट मीटर लगाया जाता है वीबीई। और इधर कलेक्टर और एमिटर के जंक्शन के पोटेंशियल डिफरेंस को मेजर किया जाता है, वो होता है वीसीई, पोटेंशियल डिफरेंस वीसीई। ध्यान से सुन लो जो मैं आपको समझा रहा हूं। ये सर्किट है, ये सर्किट अपने दिल में बसा लें। दिल में बस गया सर्किट, ठीक है जी। एमिटर कॉमन है, इनपुट बेस है, आउटपुट कलेक्टर है, ठीक है जी। Input battery, output battery, input battery कौन सी? बेस बैटरी। आउटपुट बैटरी कौन सी? Collector battery. इनपुट रेजिस्टेंस कौन सा? आरबी, बेस रेजिस्टेंस। आउटपुट कौन सा? आरसी, दैट इज है ना collector resistance. Input current, output current, input output current, ठीक है जी। ये दोनों का common current IB plus IC मिलके आईई बनाएगा। इधर का पोटेंशियल डिफरेंस बेस और एमिटर के बीच का है, बेस एमिटर जंक्शन है वीबीई, इधर है कलेक्टर और एमिटर का जंक्शन वीसीई, ठीक है जी, वीसीई। क्लियर हुआ? बहुत बढ़िया। तो ये सारा कुछ लिखा हुआ है, input variable battery, input variable battery, output battery sorry, input current, output current, potential difference across base emitter junction VBE, potential difference across collector emitter junction VCE। क्या सब कुछ क्लियर है? बोलो भाई। प्रियांशु राज जी बहुत बहुत शुक्रिया भाई।
मुझे और बहुत ज़्यादा खुशी होगी अगर आप लोगों के मार्क्स अच्छे आएंगे और आप लोग ज़िंदगी में और ज़्यादा तरक्की करोगे तो उससे मुझे और बहुत ज़्यादा खुशी होगी। जी हाँ, सच बता रहा हूँ, हाँ सच भाई, सच सच है ये, बिल्कुल सच है। चलो ये क्लियर हो गया, everything is all clear, okay. अब जो इनपुट होता है ना वो फॉरवर्ड बायस्ड होता है। देखो इनपुट में देखो, इनपुट में देखो भाई एनपीएन ट्रांजिस्टर था ना, एनपीएन ट्रांजिस्टर था, मैं आपको दिखाता हूं। ये है NPN, emitter N, base P, collector फिर से एन। अब आप देखो बेस पी है, बेस देखो बेस पे पी है, एनपीएन, एनपीएन। देखो जो इनपुट सर्किट है, अब देखो पी के साथ पॉजिटिव कनेक्टेड है, पॉजिटिव है और पॉजिटिव के साथ पी कनेक्टेड है। देखो जरा पॉजिटिव के साथ पी कनेक्टेड है, तो इनपुट सर्किट कैसा है, फॉरवर्ड बायस्ड। अब इधर आ जाओ, इधर देखो एनपीएन कलेक्टर आउटपुट वाला है, आउटपुट क्या है, कलेक्टर, कलेक्टर क्या है, एन, एन के साथ पॉजिटिव है, एन के साथ देखो पॉजिटिव है, एन के साथ पॉजिटिव है मतलब रिवर्स बायस्ड। यहां पे पी के साथ पॉजिटिव फॉरवर्ड बायस्ड, एन के साथ पॉजिटिव रिवर्स बायस्ड, यानी कि आउटपुट कैसा है, रिवर्स है। इनपुट कैसा है, फॉरवर्ड है, और आउटपुट कैसा है, रिवर्स है। क्या बात क्लियर हो रही है? देखो N P N, N P N, तो इनपुट यानी कि पी के साथ पॉजिटिव, तो इनपुट हो गया फॉरवर्ड, आउटपुट एन के साथ पॉजिटिव मतलब रिवर्स, एन के साथ पॉजिटिव मतलब रिवर्स। ठीक है जी, क्लियर हो गया, बहुत अच्छे। तो अब मैं इनपुट और आउटपुट करेक्टरिस्टिक आपको यहां पे दिखा रहा हूं, इनपुट और आउटपुट करेक्टरिस्टिक। ठीक है जी, इनपुट और आउटपुट करेक्टरिस्टिक। सबसे पहले इनपुट का ग्राफ इनपुट वोल्टेज के साथ, इनपुट पोटेंशियल डिफरेंस VBE और इनपुट करंट बेस करंट। तो देखो ध्यान से सुनो, इनपुट में पोटेंशियल डिफरेंस क्या है, VBE, ये पोटेंशियल डिफरेंस है, इनपुट का पोटेंशियल डिफरेंस है ये VBE। इसके साथ इनपुट करंट का ग्राफ, इसके साथ इनपुट करंट का ग्राफ यानी कि IB का graph, keeping output voltage VCE is equals to constant, output voltage को कांस्टेंट रखते हुए, इनपुट वोल्टेज के साथ, इनपुट वोल्टेज के साथ इनपुट करंट का ग्राफ, इनपुट वोल्टेज के साथ इनपुट करंट का ग्राफ, ठीक है जी, फॉरवर्ड बायस्ड वाला ग्राफ बनेगा, फॉरवर्ड बायस्ड वाला ग्राफ बनेगा ऐसा। कैसा बायस्ड है बेटा? फॉरवर्ड बायस्ड है। और इस पूरे ग्राफ के दौरान आउटपुट वोल्टेज VCE को क्या रखा गया है? कांस्टेंट रखा गया है। आउटपुट वोल्टेज VCE को क्या रखा गया है? कांस्टेंट रखा गया है। ठीक है जी, क्लियर, बहुत अच्छे। दूसरा ग्राफ, आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक। आउटपुट कैसा बायस्ड है? आउटपुट कैसा बायस्ड है? रिवर्स। आउटपुट कैसा बायस्ड है? रिवर्स बायस्ड है। तो आउटपुट रिवर्स बायस्ड है तो इसका ग्राफ रिवर्स में बनेगा, यानी कि थर्ड क्वाड्रेंट में बनता है। लेकिन बेटा यहां पे देखो, ध्यान से सुनना, आउटपुट करंट है कलेक्टर करंट, आउटपुट वोल्टेज है VCE, या output voltage output current. Graph बनना चाहिए किसमें? क्योंकि ये रिवर्स है, थर्ड क्वाड्रेंट में। लेकिन क्योंकि ट्रांजिस्टर में इनपुट और आउटपुट सर्किट एक ही एक ही साथ कनेक्टेड है, इनपुट और आउटपुट सर्किट एक ही साथ कनेक्टेड है, इसीलिए इसका ग्राफ भी हम दिखाने के लिए फर्स्ट क्वाड्रेंट में ही दिखाएंगे। देखो होता है रिवर्स बायस्ड वाला ग्राफ, रिवर्स में आपको याद है कैसा ग्राफ होता था? ऐसा, याद है, ऐसा ग्राफ होता था। बनेगा ऐसा ही लेकिन फर्स्ट क्वाड्रेंट में। देखो बनाया मैंने ऐसा ही है लेकिन फर्स्ट क्वाड्रेंट में बनाया है, ठीक है जी। तो रिवर्स वाला ही ग्राफ बनेगा लेकिन थर्ड में नहीं बनाएंगे, फर्स्ट में बनाएंगे, बस इतना फर्क है, ठीक है जी। थर्ड में नहीं बनाएंगे, किस में बनाएंगे? फर्स्ट में बनाएंगे। That's the only difference, that's the only difference. और इसमें हम इनपुट करंट को कांस्टेंट रख के चलते हैं, ठीक है जी, इनपुट करंट को कांस्टेंट रख के चलते हैं भाई, आई बी कांस्टेंट रख के चलते हैं। Input current remains constant. Output voltage, output current का ग्राफ और इनपुट करंट कांस्टेंट। जैसे इस पहले वाले ग्राफ में आउटपुट वोल्टेज कांस्टेंट रखी थी, फॉरवर्ड बायस्ड का ग्राफ था, ठीक है जी। इसमें आउटपुट का ग्राफ है, रिवर्स बायस्ड का ग्राफ है और इनपुट करंट को कांस्टेंट रखा गया है। कोई भी वैल्यू हो सकती है, सपोज करो ये 10 माइक्रो एम्पियर रखा गया है। अब मान लो मैंने इनपुट करंट की वैल्यू और ज्यादा बढ़ा दी तो फिर एक और ग्राफ बन जाएगा। अगर मैं इनपुट करंट को 20 माइक्रो एम्पियर पे कांस्टेंट कर दूं, अगर मैं इनपुट करंट को अब 20 माइक्रो एम्पियर पे कांस्टेंट कर दूं तो कलेक्टर करंट का ग्राफ और ऊपर चला जाएगा। इस ग्राफ से एक बात और साबित होती है कि बेस करंट बढ़ने से कलेक्टर करंट बढ़ता है।
बेस करंट बढ़ने से कलेक्टर करंट बढ़ता है, ये बात याद रखिएगा। इनपुट करंट बढ़ाने से आउटपुट करंट बढ़ता है। मेरी बात ध्यान से सुनो, ये ग्राफ किसके बीच में है? Output voltage, output current. Input current को कांस्टेंट रखा गया है, ठीक है जी। लेकिन अगर मैं इनपुट करंट को मान लो 10 माइक्रो एम्पियर रखा, सपोज करो, अब मैंने इनपुट करंट को 20 माइक्रो एम्पियर कर दिया, अब नया ग्राफ बनेगा, ठीक है जी, अब नया ग्राफ बनेगा और ऊपर की तरफ बनेगा। इससे एक बात साबित होती है कि इनपुट करंट बढ़ाने से कलेक्टर करंट यानी कि आउटपुट करंट बढ़ता है, आईबी बढ़ाने से आईसी बढ़ता है। तो इस ग्राफ को कहते हैं फॉरवर्ड करैक्टरिस्टिक, ठीक है जी, या फिर इनपुट करैक्टरिस्टिक। इनपुट के फॉरवर्ड वाले होते हैं करैक्टरिस्टिक और आउटपुट के रिवर्स वाले होते हैं। जैसा ग्राफ थर्ड क्वाड्रेंट में बनना चाहिए था वैसा ही फर्स्ट में बनाते हैं, ठीक है जी। और बेस करंट बढ़ाने से कलेक्टर करंट बढ़ता है, ये बात याद रखनी है, ठीक है जी। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? बोलो बोलो बोलो। चलो अब आ जाओ ट्रांजिस्टर एज अ डिवाइस। जी हाँ, ट्रांजिस्टर का सारा फंक्शन बहुत क्लियर क्लियर तरीके से मैं आपको समझा रहा हूं, एक एक स्टेप करके। सबसे पहले जो मैंने आपको समझाया, मैंने ट्रांजिस्टर की वर्किंग समझाई आपको, एक्शन समझाया ट्रांजिस्टर का, इसको हम ट्रांजिस्टर एक्शन कहते हैं, अब सारा क्लियर किया, ठीक है जी। फिर उसके बाद सिंबल बताए, फिर उसके बाद मैंने आपको समझाया कि भाई इसको सर्किट में कैसे लगाते हैं। कॉमन एमिटर एनपीएन ट्रांजिस्टर हमारे सर्किट में है। फिर उसका फॉरवर्ड और रिवर्स आपको समझाया। याद रखना इनपुट जो है वो फॉरवर्ड है और आउटपुट जो है वो क्या है, रिवर्स है। अब ट्रांजिस्टर को एज अ डिवाइस दो डिवाइसेस की तरह यूज किया जा सकता है। ट्रांजिस्टर को एज एन एम्पलीफायर यूज किया जा सकता है। एम्पलीफायर सुना है? एम्पलीफायर एक गाना भी आया था, वूफर तो मेरी मैं तेरा एम्पलीफायर फायर, जी हाँ वो फायर, जी हाँ एम्पलीफायर जो आवाज को एम्पलीफाई करता है, सिग्नल्स को एम्पलीफाई करता है, साउंड सिग्नल्स को एम्पलीफाई करता है, तो उसके बारे में बात करेंगे। और एज अ स्विच कैसे यूज किया जा सकता है उसके बारे में भी बात करेंगे, ठीक है। अब सुनो, सबसे पहले ये डायग्राम जो दिल में बसाने को कहा था मैंने, वो डायग्राम दिल में बसा ले, नहीं बसाई है तो अब बसा ले, क्योंकि वो बसानी पड़ेगी ही, और कोई चारा है नहीं, और कोई चारा है नहीं।
मैं ज़्यादा कुछ नहीं बना रहा, मैंने वो एमीटर वगैरह नहीं दिखाए, बस सिंपल सा सर्किट आपके सामने बना दिया है, ठीक है जी। इधर वाली बैटरी वी बी बी, इधर वाली battery V C C, potential difference V C E, sorry V B E, base emitter junction, potential difference V C E, R B, R C, ठीक है जी। कलेक्टर करंट यहां से आया बेस करंट, ठीक है जी, और इधर से पहुंचा emitter current, emitter base collector, ठीक है जी। ये पूरी कहानी थी, ठीक है जी, ये सर्किट की पूरी कहानी है, दिखाई दे रही है आपको। चलो अब सुनो, सबसे पहले मैं इक्वेशन लिखने वाला हूं आपके सामने, सबसे पहले मैं इक्वेशन लिखने वाला हूं आपके सामने। अगर आपको याद हो तो, आपको याद होगा किसी सेल का ईएमएफ ई है और इंटरनल रेजिस्टेंस आर है, तो उसके across potential difference E minus I R होता है, याद है? किसी सेल का ईएमएफ आर है और इंटरनल रेजिस्टेंस आर है तो उसका potential difference E minus I R होता है, जी हाँ। तो यहाँ पे इसका बेस और एमिटर का जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा वो देखो मैं कैसे लिख रहा हूं, ध्यान देना मेरी बात पे। बेस और एमिटर का पोटेंशियल डिफरेंस मैं कैसे लिख रहा हूं, V B E is equals to V B B minus I B R B. देखो V is equals to E minus I R use किया मैंने, V is equals to E minus I R use किया। आप देखो potential difference V B E is equals to E, इसको ई एम एफ माना, इसको ई एम एफ माना, minus I R minus I B R B minus I B R B, तो V B E is equals to V B B minus I B R B. Similarly फिर से ग्रीन, फिर से green, V B E is equals to V B B minus I B R B minus I B R B, ठीक है जी। Similarly V C E is equals to V C C minus I C R C. Similarly V C E is equals to V C C minus I C R C, ठीक है जी, क्लियर हो रहा है। V B E is equals to V B B minus I B R B और V C E is equals to V C C minus I C R C. बात समझ में आ रही है? बोलो भाई। ठीक है जी। Potential difference is equals to E M F minus I into R, वो वाला फॉर्मूला लगाया है मैंने सिंपल तरीके से, ठीक है जी, ओके। अब सुनो, जो ये हम वोल्टेज लगा रहे हैं ना, इधर वाला सर्किट इनपुट है, इधर वाला सर्किट इनपुट है। इनपुट वो होती है जो हम लगा रहे हैं, इनपुट वो होती है जो हम लगा रहे हैं। तो इधर वाली ये जो वोल्टेज है ना, ये इनपुट वोल्टेज होती है। VBB को कहते हैं इनपुट वोल्टेज। कौन सी वोल्टेज? Input voltage. तो यहां पे हम लिखेंगे VBE is equals to VI minus IBRB, minus IBRB। Clear हो रही है बात? ओके, तो इससे हमारे पास VI बन जाएगा VBE plus IBRB। देखना जरा, इसमें से ये मैंने पोटेंशियल डिफरेंस की इक्वेशन लिखी, ठीक है जी। इसमें मैंने VBB को V इनपुट कह दिया, जो मैंने बैटरी लगाई है उसको मैंने कह दिया V इनपुट, ठीक है जी, V इनपुट। तो VBE plus IBRB। उसके बाद आउटपुट वो होती है जो हमें मिलती है, आउटपुट वो होती है जो हमें मिलती है। बहुत सारे लोगों के मन में ख्याल आ रहा होगा कि सर VCC को V आउटपुट बोल दें क्या? अगर आपने VBB को V इनपुट बोला है तो क्या सर VCC को V आउटपुट बोल दें? नहीं, VCC तो बेटा बैटरी मैं लगा रहा हूं, हमें आउटपुट मिलती है इसके अक्रॉस, ये चाहिए हमें आउटपुट। आउटपुट जो है वो ये है पोटेंशियल डिफरेंस। जी हाँ, आउटपुट ये है, ये तो दे रहे हैं, तो इसको मैं आउटपुट नहीं बोल सकता। देखो इनपुट मैं उस चीज को बोल सकता हूं जो मैं दे रहा हूं, तो मैं ये लगा रहा हूं, दे रहा हूं इस सर्किट को, तो ये है इनपुट वोल्टेज। अब आउटपुट मैं VCC को नहीं बोल सकता, नहीं बोल सकता, नहीं बोल सकता। क्यों? क्योंकि आउटपुट वो चीज नहीं होती जो हम देते हैं, आउटपुट वो होता है जो हमें मिलता है। तो यहां पे हमें आउटपुट इसके अक्रॉस मिल रहा है और वो आउटपुट है VCE, ये पोटेंशियल डिफरेंस हमें मिल रहा है, तो VCE को हम V आउटपुट बोलेंगे। बस ये फर्क आपको यहां पे समझना पड़ेगा। VCE को मैं V आउटपुट बोलूंगा, तो V output is equals to VCC minus ICRC। क्या बात समझ में आ रही है? बोलो मेरे भाई। VBB को V इनपुट बोलना है और VCE को V आउटपुट बोलना है। इनपुट जो हमने दी, हमने दी, हमने दी, आउटपुट हमने नहीं दी, हमें मिली। तो ये तो हमने दी थी, ये तो हमने लगाई थी, ये थोड़ी आउटपुट है, ये आउटपुट है, ये आउटपुट है, ये पोटेंशियल डिफरेंस है, इसके अक्रॉस इन दो एंड्स के बीच में आउटपुट चाहिए हमें, ये आउटपुट है भाई, VCE आउटपुट है। आई बात समझ में? बहुत अच्छे, क्लियर होना चाहिए, अल्ट्रा क्लियर, अल्ट्रा ओके।
अब उसके बाद आते हैं ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक। इनपुट कैरेक्टरिस्टिक आ गए, आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक आ गए, इनपुट वोल्टेज आ गई, आउटपुट वोल्टेज आ गई। अब इनपुट और आउटपुट से कैसे ट्रांसफर होता है वोल्टेज का, कैसे ट्रांसफर होता है पावर का, कैसे ट्रांसफर होता है करंट का, इसको कहते हैं ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक। तो इसमें ग्राफ बनाया जाता है आउटपुट वोल्टेज और इनपुट वोल्टेज के बीच में। आउटपुट वोल्टेज और इनपुट वोल्टेज के बीच में जो ग्राफ बनता है उसको कहते हैं ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक। देखो, एक होते हैं इनपुट कैरेक्टरिस्टिक, एक होते हैं आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक, वो तो समझ गए आप। एक होते हैं ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक, इनपुट से आउटपुट में ट्रांसफर, इनपुट से आउटपुट में ट्रांसफर। अब इनपुट क्या है? VBE plus IBRB। Input क्या है? VBE plus IBRB। और आउटपुट क्या है? VCC minus ICRC, VCC minus ICRC। समझ गए भाई? अब सुनो, सपोज करो, लेट करते हैं VI जीरो है, सपोज करते हैं इनपुट वोल्टेज हमने दी ही नहीं, इनपुट वोल्टेज हमने नहीं दी, तो इनपुट करंट भी नहीं आएगा। अगर आपने इनपुट वोल्टेज नहीं दी तो इनपुट करंट भी नहीं आएगा, यानी कि बेस करंट जीरो होगा, है ना। आपने इनपुट वोल्टेज नहीं दी तो बेस करंट भी नहीं आएगा, और अगर बेस करंट नहीं आया तो बेटा कलेक्टर करंट भी नहीं आएगा, कलेक्टर करंट भी जीरो होगा, कलेक्टर करंट भी जीरो होगा। ये जीरो है, बेस करंट जीरो होगा, बेस करंट के बाद कलेक्टर करंट भी जीरो हो जाएगा, वो इस पे ही डिपेंड करता है, ठीक है जी, बेस करंट पे ही कलेक्टर करंट डिपेंड करता है, तो कलेक्टर करंट भी जीरो हो जाएगा। और अगर कलेक्टर करंट जीरो हो गया तो ये टर्म जीरो हो गई, तो इसका मतलब वी नॉट यानी कि वी आउटपुट जो है वो वी सी सी के ही बराबर हो गया। अगर इनपुट वोल्टेज जीरो है तो इनपुट करंट भी जीरो होगा, उसकी वजह से कलेक्टर करंट भी जीरो है, तो आउटपुट वोल्टेज वी सी सी के बराबर आ रही है। तो ये ग्राफ यहां से कहीं से शुरू होगा, ये ग्राफ यहां से कहीं से शुरू होता है वी सी सी, ठीक है जी। जब इनपुट वोल्टेज जीरो है तो आउटपुट वोल्टेज वी सी सी है, तो ये ग्राफ ऊपर से कहीं से शुरू होता है। फिर उसके बाद जैसे जैसे आप इनपुट वोल्टेज बढ़ाते हो, अगर आप इनपुट वोल्टेज बढ़ाते हो तो बेस करंट बढ़ता है। आपको अभी अभी मैंने बताया था आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक के अंदर कि बेस करंट बढ़ाने से कलेक्टर करंट बढ़ेगा। देखो आपने इनपुट वोल्टेज बढ़ाई, इनपुट करंट बढ़ा, ये करंट बढ़ने से ये करंट बढ़ा, तो आप देखो नेगेटिव होने वाली क्वांटिटी बढ़ रही है। देखो इसका मतलब माइनस आर सी आर सी बढ़, माइनस आई सी आर सी बढ़ रहा है, इसका मतलब वी सी सी में से कुछ कम हो रहा है, वी सी सी में से कुछ माइनस होने वाली क्वांटिटी इंक्रीज कर रही है, इसका मतलब आउटपुट वोल्टेज क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है।
आईसी बढ़ने से <clears throat> नेगेटिव में वैल्यू बढ़ रही है, इसका मतलब आउटपुट वोल्टेज क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है। तो इनपुट वोल्टेज बढ़ने से आउटपुट वोल्टेज कम हो रही है भाई, इनपुट वोल्टेज बढ़ने से आउटपुट वोल्टेज कम हो रही है, तो इसका ग्राफ ऐसे गिरता चला जाता है, ऐसे गिरता चला जाता है भाई। <clears throat> ये ग्राफ बनता है इनपुट और आउटपुट के बीच में, ये ग्राफ बनता है इनपुट और आउटपुट के बीच में। मेरी बात ध्यान से सुनो, input current voltage zero, input current zero, IC zero, IC zero, तो वी नॉट वीसीसी बराबर, ठीक है जी। ये, ये ग्राफ यहाँ से शुरू होगा। फिर उसके बाद अगर आपने इनपुट वोल्टेज बढ़ाई, इनपुट करंट बढ़ा, आईबी बढ़ा, आईसी बढ़ा, आईसी बढ़ा तो वी नॉट कम हो गया, यानी कि आउटपुट वोल्टेज क्या हो गई, कम हो गई। तो इनपुट वोल्टेज बढ़ाने से आउटपुट वोल्टेज डिक्रीज होती चली जाती है, कम होती चली जाती है। ये ग्राफ ऐसे दिखता है। इस ग्राफ को मैं तीन रीजन में डिवाइड कर रहा हूं। इसके ऊपर सवाल आ चुका है PYQ, सीधा सीधा ग्राफ पूछा हुआ था, सीधा सीधा ग्राफ के हिस्से पूछे हुए थे। इस ग्राफ को मैं तीन हिस्सों में डिवाइड करता हूं, पहला हिस्सा, दूसरा हिस्सा, तीसरा हिस्सा, ठीक है जी। पहला हिस्सा, दूसरा हिस्सा, तीसरा हिस्सा। पहला हिस्सा होता है कट ऑफ रीजन, पहला हिस्सा होता है कट ऑफ रीजन जिसमें इनपुट वोल्टेज बहुत कम होती है। दूसरा हिस्सा होता है एक्टिव रीजन जिसमें इनपुट वोल्टेज ठीक ठाक होती है। और तीसरा हिस्सा होता है जिसमें इनपुट वोल्टेज बहुत ज्यादा होती है, उस हिस्से को बोलते हैं सैचुरेशन रीजन। सैचुरेशन रीजन। पहला हिस्सा जिसमें इनपुट वोल्टेज बहुत कम होती है उसको बोलते हैं कट ऑफ रीजन। तीसरा हिस्सा जिसमें इनपुट वोल्टेज बहुत ज्यादा होती है उसको बोलते हैं सैचुरेशन रीजन। बीच का हिस्सा होता है एक्टिव रीजन, बीच का हिस्सा होता है एक्टिव रीजन। ये बीच का जो ग्राफ भी होता है ना, ये स्ट्रेट लाइन होता है बेटा। बीच के रीजन का ग्राफ जो आप देखोगे ये स्ट्रेट लाइन आपको मिलेगा, ठीक है जी। ये ग्राफ लीनियर ग्राफ होता है बेटा, इस रीजन को इसीलिए लीनियर रीजन भी कहते हैं। इस रीजन में ग्राफ जो है आपको स्ट्रेट लाइन देखने को मिलता है। ओके जी। अब यहां पे जो पहले और तीसरे हिस्से हैं इसमें एज अ ट्रांजिस्टर को एज अ स्विच यूज किया जा सकता है। पहला और तीसरा हिस्सा जो है उसमें ट्रांजिस्टर को एज अ स्विच यूज किया जा सकता है। जब इनपुट वोल्टेज बहुत कम है तो उसको बोलते हैं स्विच ऑफ रीजन। जब इनपुट वोल्टेज बहुत ज्यादा है तो उसको बोलते हैं switch on region. Switch off and switch on region यानी कि सैचुरेशन रीजन, ठीक है जी। कौन सा रीजन? सैचुरेशन रीजन। और जो बीच का रीजन है उसमें एज अ एम्पलीफायर इसको यूज किया जाता है।
बीच का रीजन है उसमें इसको एज एन एम्पलीफायर यूज किया जाता है। मेरी बात ध्यान से सुनो, वो कैसे किया जाता है वो बाद में बताऊंगा, लेकिन फिलहाल एज अ स्विच कैसे यूज किया जाता है वो देखो। Switch, switch off, switch on, switch off, switch on. पहला रीजन जिसमें इनपुट वोल्टेज बहुत कम होती है उसको बोलते हैं कट ऑफ रीजन या स्विच ऑफ रीजन। इसमें ऐसा लगता है कि इनपुट वोल्टेज बहुत कम है कि ट्रांजिस्टर बंद है, इसमें ऐसा लगता है कि ट्रांजिस्टर बंद है, इसको कहते हैं स्विच ऑफ रीजन। इस रीजन में, थर्ड रीजन में इनपुट वोल्टेज बहुत ज्यादा होती है, इनपुट वोल्टेज बहुत ज्यादा होती है, सैचुरेट हो चुकी होती है, ऐसा लगता है कि स्विच ऑन है, ऐसा लगता है कि स्विच ऑन है। तो फर्स्ट और थर्ड रीजन में ट्रांजिस्टर को as a switch on region, sorry switch off या स्विच ऑन रीजन के तौर पे यूज किया जाता है, यानी कि ट्रांजिस्टर को एज अ स्विच यूज किया जाता है। और बीच का रीजन जो एक्टिव रीजन होता है, लीनियर रीजन होता है, उसमें एज अ ट्रांजिस्टर को एज एन एम्पलीफायर यूज किया जाता है। ठीक है जी, क्या ये बातें याद रहेंगी? बोलो मेरे भाई, क्या ये बातें याद रहेंगी? Switch off switch on region क्या याद रहेगा? बोलो भाई, switch off switch on region क्या याद रहेगा? <clears throat> और आउटपुट बढ़ाने से, सॉरी इनपुट बढ़ाने से आउटपुट कम होती है, क्या ये बात याद रहेगी? बहुत अच्छे भाई, बहुत अच्छे। अब ये पूछा हुआ था, ये पूछा हुआ था भाई, फर्स्ट सेकंड थर्ड रीजन क्या क्या डिनोट कर रहे हैं। देखो क्या पूछा गया, transistor characteristic, output voltage versus input voltage for a base bias transistor in common emitter configuration shown in the figure. Transistor को एज अ स्विच यूज करना है तो किस रीजन में करें बताओ भाई? फर्स्ट और थर्ड रीजन में, फर्स्ट और थर्ड रीजन में एज अ स्विच यूज कर सकते हैं। तो both in region one and region three. First region में क्या है? स्विच ऑफ। फर्स्ट रीजन में क्या है? स्विच ऑफ रीजन है। और इसमें क्या है? स्विच ऑन रीजन है भाई। Switch off and switch on region की तरह यूज कर सकते हैं। ठीक है जी, स्विच ऑफ या स्विच ऑन रीजन की तरह यूज कर सकते हैं। क्या बात क्लियर हो रही है? बोलो मेरे भाई, क्या बात समझ में आई? ट्रांजिस्टर को स्विच ऑफ या स्विच ऑन रीजन की तरीके से यूज किया जा सकता है। कैलकुलेशंस, अब कैलकुलेशंस क्या हैं उनको समझ लेते हैं भाई मेरे। देखो कैलकुलेशन के लिए ये आपको पता होना चाहिए, V I V B B is equals to V B E, plus I B R B. एक तो ये याद रखो, इसको लिखा था हमने V input is equals to V B E plus I B R B, ठीक है जी। और दूसरी इक्वेशन थी V C E is equals to V C C minus I C R C, और वी सी ई को लिखा था वी आउटपुट, तो V output is equals to V C C minus I C R C, ठीक है जी। तो ये दो इक्वेशंस थी भैया हमारे पास, ये दो इक्वेशंस थी जो कि मेन इक्वेशंस हैं। अब इसमें देखो, अब मैं आपको सिखाऊंगा कि एज एन एम्पलीफायर इसको किस तरीके से यूज किया जाता है, ठीक है जी। एज एन एम्पलीफायर इसको कैसे यूज किया जाता है वो समझाऊंगा। एम्पलीफायर कैसे यूज किया जाता है कि अगर हम वोल्टेज में हल्का सा चेंज करें और उसके रिस्पेक्ट में आउटपुट में बहुत ज्यादा चेंज आ जाए, ध्यान देना, अगर मैं इनपुट के करंट में बहुत कम चेंज करूं और उसके रिस्पेक्ट में आउटपुट के करंट में बहुत ज्यादा चेंज आ जाए, तो तब मैं कहूंगा कि transistor as an amplifier work कर रहा है। अगर मैं इनपुट की वोल्टेज थोड़ी सी बढ़ाऊं और आउटपुट की वोल्टेज बहुत ज़्यादा बढ़ जाए, या फिर मैं इनपुट की करंट तो इनपुट का करंट थोड़ा सा बढ़ाऊं और आउटपुट का करंट बहुत ज़्यादा बढ़ जाए, या मैं इनपुट की पावर थोड़ी सी चेंज करूं और आउटपुट की पावर बहुत ज़्यादा चेंज हो जाए, तो उसको कहेंगे कि transistor as an amplifier use किया जा रहा है। तो इसके लिए चेंजेस के लिए मैं लगाऊंगा बेटा डेल्टा, मैं पूरी इक्वेशन में डेल्टा लगा देता हूं, ठीक है जी, पूरी इक्वेशन में मैं डेल्टा लगा देता हूं, इधर भी डेल्टा लगा देता हूं, delta V naught delta V C C minus delta I C into R C. Clear है? ओके। अब सुनो, पूरे में डेल्टा लगा दिया। जो वीबीई की वैल्यू है ना, इसकी वैल्यू होती है स्मॉल, इसकी वैल्यू होती है स्मॉल। वीबीई की वैल्यू ज्यादा नहीं होती, 0.5 वोल्ट, 0.6, 0.7 ऐसे होती है। तो इसमें जो चेंज आएगा ना वो और भी कम आएगा। मेरे को बात सुनो भाई, जिसके नंबर ही कम आ रहे हैं तो उसके नंबरों में चेंज भी तो कम आएगा, है ना। जिसके नंबर कम आ रहे हैं उसके नंबरों में चेंज भी तो कम आएगा। तो इसका चेंज आप निग्लेक्ट कर सकते हो, इसका चेंज आप क्या कर सकते हो, निग्लेक्ट कर सकते हो। तो delta V I, that is the change in input voltage is equals to delta I B into R B. ये डेल्टा वी इनपुट हो गया, change in input voltage delta I B into R B, change in input current into input resistance. Input ही है ये, इनपुट करंट है, ये इनपुट रेजिस्टेंस है। उसके बाद वीसीसी को चेंज करना ना करना हमारे हक में है, हमारे हाथ में, क्योंकि वीसीसी बेटा ये बैटरी है, आप देखो वीसीसी ये बैटरी है, मेरी मर्जी मैं इसको चेंज करूं या ना करूं, मेरी मर्जी है ना ये तो। तो इसको मैं चेंज नहीं कर रहा, वीसीसी को मैं चेंज नहीं कर रहा, तो इसको मैं कांस्टेंट रख के चल रहा हूं। अगर मैं इसको कांस्टेंट रख के चल रहा हूं तो इसका चेंज जीरो मिलेगा मुझे, इसका चेंज मुझे क्या मिलेगा, जीरो मिलेगा। ठीक है जी, इसका चेंज मुझे क्या मिलेगा, जीरो। तो डेल्टा वी नॉट क्या आ गया, minus delta IC into RC, minus delta IC into RC. Clear हुआ? ये चेंज इन इनपुट वोल्टेज, ये चेंज इन आउटपुट वोल्टेज। ठीक है जी, ये भी जीरो पुट किया इसका चेंज, और इसका चेंज भी जीरो पुट किया, याद रख लेना। ठीक है जी, ये चेंज इन इनपुट वोल्टेज, ये चेंज इन आउटपुट वोल्टेज। उसके बाद टर्म होती है करंट गेन, टर्म होती है करंट गेन। करंट गेन को आप लिखते हो, यहां बनाता हूं, ये फिर से ग्रीन यूज करने लगा था मैं, बच गया बच गया बच गया। करंट गेन, करंट गेन को हम लिखते हैं बीटा से, बीटा से। ठीक है जी, करंट गेन को हम लिखते हैं बीटा से, यानी कि इनपुट के रिस्पेक्ट में आउटपुट में कितना करंट आपको गेन हुआ। तो दो टाइप के बीटा होते हैं बेटा, एक होता है बीटा डीसी जिसको आप लिखते हो IC by IB, output current upon input current, input current के रिस्पेक्ट में आउटपुट में कितना चेंज आया या मतलब कितना गेन आया, इसको बोलते हैं बीटा डीसी। एक होता है बीटा एसी जिसमें आप डेल्टा वर्ड यूज करते हो, जिसमें आप चेंज का जिक्र करते हो, delta IC by delta IB. अगर आपको चेंज नहीं लिखना तो सीधा आईसी बाय आईबी, उसे कहते हैं बीटा डीसी। अगर आपको चेंज लिखना है delta IC by delta IB तो उसको बोलेंगे बीटा एसी। क्वेश्चन के हिसाब से कोई भी बीटा आपसे पूछा जा सकता है। अगर क्वेश्चन में आईसी और आईबी दे रखे हो, ध्यान से सुनना, कई बार आपको दिया नहीं होगा क्वेश्चन में कि कौन सा बीटा निकालना है, बीटा एसी या बीटा डीसी, अपने आप अंडरस्टैंड करना पड़ेगा। अगर आपको क्वेश्चन में आईसी आईबी दे रखे हैं तो बीटा डीसी निकाल दो, अगर दोनों का चेंज दे रखा है तो फिर बीटा एसी निकाल दो। समझ गए भाई? इसे कहते हैं करंट गेन, कि इनपुट में कितना करंट चेंज हुआ उसके रिस्पेक्ट में कलेक्टर में यानी कि आउटपुट में कितना करंट का चेंज आया। चलो भाई, ऐसे ही होता है वोल्टेज गेन, ऐसे ही होता है वोल्टेज गेन, ए वी, इसको बोलते हैं वोल्टेज गेन, वोल्टेज गेन। ठीक है जी, वोल्टेज गेन क्या होता है?
Delta V naught by delta V I, delta V naught by delta V I, input में कितना चेंज, उसके रिस्पेक्ट में आउटपुट में कितना चेंज, इनपुट में वोल्टेज का कितना चेंज, उसके रिस्पेक्ट में आउटपुट में वोल्टेज का कितना चेंज। तो ये क्या लिखा जाएगा, minus delta I C into R C upon delta I B into R B, है ना। आप भी क्या सोच रहे होगे सर क्या है ये delta I C delta I B, sir हम तो पागल हो गए। बेटा बहुत आसान तरीके से समझाया मैंने, ठीक है जी, बिल्कुल हर स्टेप क्लियर करते करते बस देखते चले जाओ और इसको दिमाग में इन दी एंड बसा लेना, ठीक है जी, जो कैलकुलेशंस हैं वो दिमाग में बसा लेना। तो delta I C by delta I B को क्या बोल सकते हैं, बीटा, बीटा ए सी बोल दो या बीटा नॉर्मली बीटा बोल दो इसको, ठीक है जी, बीटा बोल दो, और R C by R B, R C by R B, ठीक है जी। बीटा डी सी बीटा ए सी दोनों को बीटा आप बोल सकते हो, तो बीटा लिख दिया मैंने। Delta I C by I T I B, ये करंट गेन हो गया, into output resistance upon input resistance, output resistance upon input resistance, ये हो गया क्या, वोल्टेज गेन ए वी, ये क्या हो गया, वोल्टेज गेन। इसी तरीके से अब देखो नेगेटिव साइन सिर्फ ये सिग्निफाई करता है, देखो जनरली वोल्टेज गेन का आंसर नेगेटिव नहीं आएगा, नेगेटिव साइन सिर्फ ये इंडिकेट करता है, negative means output voltage decreases as we increase the input voltage, है ना, इनपुट वोल्टेज बढ़ाने से आउटपुट वोल्टेज कम होती है, नेगेटिव साइन सिर्फ इस बात को सिग्निफाई करता है, ठीक, और इसका कोई सिग्निफिकेंस नहीं है। क्लियर है? ओके। उसके बाद power gain, power gain, power gain कितना होता है, एपी से लिखा जाता है बेटा। पावर गेन में क्या आता है, करंट का स्क्वायर आता है बेटा, करंट का स्क्वायर, आई स्क्वायर आर होती है ना पावर, आई स्क्वायर आर होती है बिल्कुल। तो यहां पे आएगा माइनस डेल्टा आई सी का square into R C upon delta I B का स्क्वायर इंटू आर बी। तो पावर गेन हो जाएगी minus beta square into R C by R B. ये पावर गेन हो जाएगी minus beta square into R C by R B. Minus लगाना है लगा लो, नहीं लगाना मत लगाओ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
Current gain, voltage gain, voltage gain में beta into RC by RB, और इसमें क्या है beta square into RC by RB. एक और वर्ड होता है जिसका नाम होता है ट्रांस कंडक्टेंस, वो बस आपको पता होना चाहिए। एक और वर्ड होता है जो कि होता है ट्रांस कंडक्टेंस, इसको ऐसे लिखते हैं जी के पैर में एम डाल के। ये होता है output current upon input voltage, बस आपको पता होना चाहिए। ट्रांस कंडक्टेंस होता है output current upon input voltage, ठीक है जी, output current upon input voltage. Output current कौन सा है बेटा? आउटपुट करंट कौन सा है? कलेक्टर करंट, ठीक है जी, तो अपॉन इनपुट वोल्टेज। ये ट्रांस कंडक्टेंस होती है, बस पता होना चाहिए, ठीक है जी, क्लियर होना चाहिए। बहुत कम चांस है कि इस पे क्वेश्चन आए, लेकिन आ सकता है, इसीलिए मैंने अलग से इसका फॉर्मूला लिख दिया है। या डेल्टा की फॉर्म में भी हो सकता है, delta I output upon delta V input, ठीक है जी, डेल्टा की फॉर्म में भी हो सकता है। याद रहेंगे ये फॉर्मूले? याद रहेंगे? चलो, graph for input and output voltage, इसका जो ग्राफ बनता है ना, एम्पलीफायर के तौर पे जो इसका ग्राफ बनता है वो दिखाता हूं मैं। अगर ये इनपुट वोल्टेज है तो इसके रिस्पेक्ट में आउटपुट का ग्राफ कैसा बनता है वो दिखा रहा हूं मैं आपको। सिग्नल बहुत ज्यादा एम्पलीफाई हो जाता है। देखो इनपुट ग्राफ अगर ऐसा है तो आउटपुट ग्राफ बहुत ज्यादा एम्पलीफाइड होगा, लेकिन उल्टा होगा। ये देखो, ये पॉजिटिव नेगेटिव है, ये नेगेटिव पॉजिटिव है। Output voltage 180 degree out of phase है, इसमें फेज डिफरेंस 180 डिग्री का होता है इनपुट वोल्टेज के साथ, क्योंकि इनपुट वोल्टेज पॉजिटिव नेगेटिव है, ये नेगेटिव पॉजिटिव है, 180 डिग्री का डिफरेंस है इनमें, इनमें 180 डिग्री का डिफरेंस है। ऐसा क्यों? ऐसा क्यों? बिकॉज इनपुट वोल्टेज बढ़ाने से आउटपुट वोल्टेज कम होती है। ऐसा इस वजह से कि इन ये नेगेटिव साइन की वजह से, सारा कुछ इस नेगेटिव साइन की वजह से आ रहा है। इस नेगेटिव साइन की वजह से ये ग्राफ पॉजिटिव नेगेटिव का नेगेटिव पॉजिटिव हो गया, 180 डिग्री फेज डिफरेंस है इनपुट और आउटपुट वोल्टेजेस में, ठीक है जी। ये पॉजिटिव नेगेटिव है तो ये नेगेटिव पॉजिटिव है। ये हम किसके लिए बात कर रहे हैं? सारा कुछ हम पढ़ रहे हैं कॉमन एमिटर एनपीएन ट्रांजिस्टर के लिए, कॉमन एमिटर एनपीएन ट्रांजिस्टर के लिए इनपुट और आउटपुट वोल्टेज के बीच में 180 डिग्री का फेज डिफरेंस होता है, क्योंकि इनपुट वोल्टेज बढ़ाने से आउटपुट वोल्टेज कम होती है और एम्पलीफाइड हो जाती है। अगर इसमें हल्का सा चेंज करोगे तो इसमें बहुत ज्यादा चेंज आपको देखने को मिलता है। तो आउटपुट है बड़ी, लेकिन 180 डिग्री का फेज डिफरेंस है। क्लियर हो रही है बात?
बोलो मेरे भाई, क्लियर हो गया? चलो अब ट्रांजिस्टर को थोड़ा सा अभी मैं समराइज कर देता हूं आप लोगों के लिए। अब न्यूमेरिकल्स करेंगे बेटा इसके, ठीक है जी। अब न्यूमेरिकल्स करेंगे, आपको सारी समरी क्लियर हो गई है। पहली बात बताओ, देखो मैं पूरी डायग्राम नहीं बना रहा, लेकिन V B B, R B और ये वी बी ई, ठीक है जी। इधर क्या था, वी सी ई, आर सी, है ना, वी सी सी, आर सी और ये वी सी ई। आपने इनपुट किसको बोला था बेटा? आपने इनपुट बोला था इसको, आपने आउटपुट बोला था इसको, समझ गए क्या ग्राफ थे? सॉरी, इनपुट का क्या था? V B E plus I B R B, output का क्या था? V C C minus I C R C. उसके बाद करंट गेन बीटा ए सी क्या बनेगा? Delta I C by delta I B. Beta D C क्या बनेगा? आई सी बाई आई बी। याद आ रहा है? याद आ रहा है कि नहीं आ रहा? वोल्टेज गेन क्या है बेटा? Minus delta I C R C upon delta I B R B, यानी कि minus beta into R C by R B. Power gain में क्या आ रहा है? बीटा का स्क्वायर आ रहा है। बस ये फॉर्मूले अगर आपको याद है तो आपका काम हो गया। ये फॉर्मूले अगर आपको याद है तो आपका काम हो गया। ये सर्किट दिमाग में बिठा लो, ये V B B R B V B E V C C R C V C E, ये है इनपुट वोल्टेज वी बी बी, ये है output voltage V O V C E, ठीक है जी। ये करंट गेन, ये वोल्टेज गेन, ये पावर गेन। क्लियर हो रही है सारी इक्वेशन? क्लियर हुई कि नहीं हुई? चलो फिर अब आ जाओ सवाल पे, सवाल पे आ जाओ भाई। इससे इजी तरीके से मैं समराइज नहीं कर सकता इसको। सवालों पे आ जाओ, एक भी सवाल नहीं गलत होने दूंगा, गारंटी है मेरी। चलो देखो आ जाओ, 2011 का सवाल है, पढ़ लो, ट्रांजिस्टर का सवाल है। Transistor is operated in common emitter configuration, सिर्फ कॉमन एमिटर है, ठीक है जी। 2 वोल्ट पे वीसीसी, ये वीसीसी दिया हुआ है, उन्होंने वीसी लिखा हुआ है, मतलब साफ है, अंडरस्टूड है, वीसीसी की बात हो रही है। Such that a change in base current from 100 microampere to 300 microampere produces a change in collector current from 10 milliampere to 20 milliampere. The current gain is, current gain आपसे पूछा हुआ है भाई, करंट गेन आपसे पूछा हुआ है, बोलो।
देखो कह रहे हैं कि बेस करंट चेंज हुआ 100 से 300, तो डेल्टा आई बी 100 से 300 हो गया तो 300 माइनस 100, तो 200 माइक्रो एम्पियर का चेंज आया है। उसकी वजह से कलेक्टर में कितना चेंज आया, कलेक्टर करंट में 10 से 20 हो गया तो 20 माइनस 10 मिली एम्पियर। यूनिट्स बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, यूनिट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। बेस करंट में इतना चेंज आया, उसके रिस्पेक्ट में कलेक्टर करंट में इतना चेंज आया। आपको करंट गेन निकालना है, इसकी कोई जरूरत नहीं है, ये फालतू में दिया हुआ है, इसकी कोई जरूरत नहीं है भाई, ठीक है जी, इसकी कोई भी जरूरत नहीं थी, ये फालतू में दिया हुआ है। जी हाँ, फटाफट फटाफट बताओ। तो बीटा एसी निकालना है, यहां पे आपको पता चल गया ना अब कि क्या निकालना है, अपने आप पता चल गया कि बीटा एसी निकालना है, क्योंकि डेल्टा आईसी और डेल्टा आईबी दे रखे हैं। तो बीटा एसी निकालो, 10 मिली एम्पियर, 10 इंटू दस की पावर माइनस तीन, यूनिट चेंज कर लो, 200 माइक्रो एम्पियर, 200 इंटू दस की पावर माइनस छह, हम्म कर लो भैया चेंज। तो 10 बाय 200, ये 10 की पावर 3 ऊपर चली जाएगी, माइनस तीन है माइनस छह है, ऊपर जाएगा 10 की पावर 3 बचेगी, यानी कि ऊपर 1000 बचेगा भाई मेरे, ऊपर 1000 बचेगा, 5, तो ये तो मुझे 50 नजर आ रहा है भाई, ये तो मुझे 50 नजर आ रहा है। क्या आपको भी 50 नजर आ रहा है? ए ऑप्शन है सही। क्या आपको भी 50 नजर आ रहा है? फटाफट फटाफट बता दो। अभी और क्वेश्चन करेंगे ट्रांजिस्टर पे, क्या आपको भी 50 नजर आ रहा है? बहुत अच्छे बहुत अच्छे, great, absolutely ultra clear, yes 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 yes. उसकी कोई जरूरत नहीं थी, ये वीसीसी की कोई जरूरत नहीं भाई। अगला सवाल 2017 का सवाल करो भाई, 2017 का सवाल है। In a common emitter transistor amplifier the audio signal voltage across the collector is 3 volt, the resistance of the collector is 3 kilo ohm, the current gain is 100, base resistance is 2 kilo ohm, the voltage and power gain of the amplifier is. पता नहीं क्या पूछा गया है सर, हमारा तो दिमाग खराब हो गया, हमें तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा सर, ये तो क्या क्या लिखा हुआ है सर, पता नहीं क्या वीसीसी, क्या वीबीबी, क्या वीबीई, क्या वीसीई, हमारी आंखों के सामने तो अंधेरा छा रहा है सर। अरे भैया इधर देखो, देखो कॉमन एमिटर एनपीएन ट्रांजिस्टर है, ठीक है। रेजिस्टेंस ऑफ द कलेक्टर, अभी इस वोल्टेज को भूल जाओ, अभी भूल जाओ, इधर देखो कलेक्टर का रेजिस्टेंस कितना है, 3 किलो ओम, तो आरसी है 3 किलो ओम, ठीक। करंट गेन यानी कि बीटा दे रखा है, दे क्या रखा है देख लो ध्यान से, करंट गेन है 100, ठीक है जी, करंट गेन है 100। उसके बाद बहुत सारे लोगों ने आंसर बताना शुरू कर दिया है। चलिए, बेस रेजिस्टेंस है 2 किलो ओम, तो वोल्टेज एंड पावर गेन पूछा हुआ है। बेटा वोल्टेज गेन जो होता है वो beta into R C by R B होता है, माइनस भी होता है साथ में, लेकिन माइनस किसी ऑप्शन में दिखाई नहीं दे रहा, तो मैं माइनस क्यों लगाऊं फालतू में, ठीक है जी। लगा होता तो मैं भी लगा देता, लेकिन लगा ही नहीं है तो फिर मैं फालतू में क्यों लगाऊं, मेरा अकेले का दिमाग थोड़ी खराब है भाई, ठीक है जी, ठीक है जी, मेरा अकेले का दिमाग थोड़ी खराब है तो मैं अकेला क्यों लगाऊंगा यहाँ पे। फिर से ग्रीन यूज करने लगा था। चलो beta R C by R B दोनों किलो ओम में है तो दोनों का रेशो कट जाएगा, किलो किलो कट जाएंगे, इसीलिए मैंने उसको कन्वर्ट नहीं किया। बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे सर किलो ओम था ओम में कन्वर्ट करो, भैया क्यों करूं, इस ये तीन हज़ार हो जाएगा, ये दो हज़ार हो जाएगा, फिर भी कटना ही है वो तो, ठीक है जी। तो यहाँ पे क्या बन गया, ये मेरे पास तीन सौ बाई दो डेढ़ सौ बन गया बेटा। वोल्टेज गेन डेढ़ सौ आ रहा है, ना तो पंद्रह है, ना ही बीस है, ना ही दो सौ है, वोल्टेज गेन डेढ़ सौ है, आंसर बी है। क्या पावर गेन कैलकुलेट करने की ज़रूरत है आपको? क्या आपको पावर गेन कैलकुलेट करने की ज़रूरत है? नहीं, लेकिन पावर गेन मैं कैलकुलेट करवा देता हूँ बेटा। उसमें कुछ नहीं होता, बीटा का स्क्वायर होता है बस, उसमें बीटा का स्क्वायर होता है। तो हंड्रेड का square into R C by R B, बस हंड्रेड का square into three by two, बस यही करना है। तो इसमें दो जीरो और लगा दो बस, एक सौ पचास की जगह पंद्रह हजार पावर गेन। आप समझ पा रहे हो एम्पलीफायर का मतलब समझ आ रहा है? इस क्वेश्चन से आपको एम्पलीफायर का मतलब समझ में आएगा। कितनी वोल्टेज का गेन हो रहा है, डेढ़ सौ गुना वोल्टेज बढ़ रही है, डेढ़ सौ गुना। आप पिछले क्वेश्चन में देखो करंट कितने गुना बढ़ रहा था, पचास गुना, पचास गुना करंट में इंक्रीज आ रहा था। यहां पे वोल्टेज डेढ़ सौ गुना बढ़ रही है और पावर कितने गुना बढ़ रही है, पंद्रह हजार गुना, पंद्रह हजार गुना पावर में चेंज आ रहा है। आप सोचो भाई साउंड सिग्नल कितना अच्छा हो जाएगा, कितनी ऊंची आवाज आएगी। इस वोल्टेज की फिर से कोई नीड नहीं पड़ी। ये वीसीसी दिया हुआ है, ठीक है जी, ये वीसीसी दिया हुआ है, इसकी कोई जरूरत नहीं है। समझ गए? बहुत अच्छे। अगला सवाल, ये अच्छा सवाल है, इसमें इतनी आसानी से रिजल्ट नहीं मिलेगा, इतनी आसानी से रिजल्ट नहीं मिलेगा। ये सब कुछ दे रखा आपको, इसमें आपकी पूरी मेहनत करवा देगा ये क्वेश्चन, आपकी पूरी मेहनत करवाने के लिए ये क्वेश्चन आपके सामने तैयार बैठा है भाई। जी हाँ, पूरी मेहनत करवा देगा। क्वेश्चन पढ़ो। एनपीएन ट्रांजिस्टर है, कॉमन एमिटर कॉन्फ़िगरेशन है, वो तो पता ही है। आर वन आर टू की वैल्यू दे रखी है और कलेक्टर एमिटर बेस ये सब दे रखा है, सारी बैटरीज की वैल्यू भी दे रखी है। आपसे वीसीई पूछा हुआ है, सुनो मेरी बात, सबसे पहले दिया क्या है ये, क्या ये वीसीसी दे रखा है? ओके। क्या ये वीबीबी दे रखा है? ओके। क्या आर वन ही आरबी है? क्या आर वन ही आरबी है? यस। क्या आर टू ही आरसी है? यस। आर वन आर टू की वैल्यू दे रखी है, वीबीई की वैल्यू है, करंट गेन की वैल्यू है, वीसीई पूछा हुआ है। ओके, बात समझो, जो वीसीई होता है वो C VCC minus ICRC है, बताओ होता है? ओके, वीसीसी आपको पता है क्या? पता क्या क्या है देखो, वीसीसी आपको पता है क्या? पता है। आरसी आपको पता है क्या? पता है। ये रहा आरसी, ये आरसी है बेटा, ये आरबी है, ये आरसी है। आरसी आपको पता है, आईसी नहीं पता, आईसी नहीं पता। अगर आईसी पता चल जाए तो आपका काम हो जाएगा, अगर आईसी पता चल जाए तो आपका काम हो जाएगा, लेकिन आईसी पता ही तो नहीं है। ओके, कोई बात नहीं, हमें करंट गेन दे रखा है, ठीक है जी, आईसी पता चल जाए हमारा काम हो जाएगा, लेकिन हमें करंट गेन दे रखा है। चलो पहले मैं वैल्यू पुट कर देता हूँ। ये 10 माइनस आईसी, आरसी कितना है? 100, 100 है आरसी बेटा, ठीक। आईसी पता चल जाए हमारा काम हो जाएगा, हमारे सिर्फ आईसी पता करना। आईसी पता करने के लिए करंट गेन दे रखा है। करंट गेन क्या होता है बेटा? आईसी बाई आईबी। अब आपको पता चल गया, यहां पे डेल्टा लगाने की जरूरत नहीं है। इस क्वेश्चन में कौन सा बीटा यूज करना है ये अपने आप क्लियर हो गया ना आपको। क्या क्वेश्चन में कहीं पे भी डेल्टा की बात कर रखी है? क्या क्वेश्चन में कहीं पे भी डेल्टा की बात कर रखी है? नहीं। इसका मतलब ये करंट गेन कौन से वाला दिया होगा? डीसी वाला। ये करंट गेन कौन से वाला दिया होगा? डीसी वाला। बीटा डीसी आईसी बाय आईबी, ठीक है जी, आईसी बाय आईबी। अब इससे आप आईसी अगर निकालना चाहते हो तो वो होगा बीटा इंटू आईबी, यानी कि 100 आईबी। लेकिन आईबी तो पता ही नहीं, आईबी तो पता ही नहीं, आईबी पता है क्या? नहीं, पंगा पड़ गया आगे भाई। वीसीई पता करने के लिए आईसी चाहिए, आईसी पता करने के लिए मैंने 100 आईबी लिखा उसको, लेकिन आईबी नहीं पता। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं भाई। अब आ जाओ एक और इक्वेशन पे, सुनो, VBE is equals to VBB minus IBRB, ये तो पता है ना, ये तो पता है, बस यहां से आईबी आ जाएगा। देखना वीबीई देखो कितना है, 0.7, 0.7 सारी वैल्यूज पुट करो, 0.7 V B E, V B B 5 minus I B into R B, R B ये रहा 8.6 किलो ओम है बेटा, किलो को कन्वर्ट करो 8600 ओम हो जाएगा, किलो ओम है 8600 ओम हो जाएगा, ठीक है जी, 8600 लिख दो यहां पे। चलो कैलकुलेट करो, ये 5 माइनस 0.7, इसको माइनस को उधर ले जाओ, आई बी इंटू 8600 इधर ले आओ पॉजिटिव में, ठीक है जी। तो ये बन गया 4.3 आई बी इंटू 8600, तो इससे आई बी आ जाएगा आपके पास 4.3 डिवाइडेड बाय 8600, ये डेसिमल कटेगा तो ये 2 पे कटेगा बेटा, 43 इंटू टू एट्टी सिक्स, तो वन बाई दो हजार, वन बाई दो हजार एम्पियर आई बी की वैल्यू आ गई वन बाई दो हजार। सही है, कुछ नहीं किया मैंने, कैलकुलेशन की है। इसको यहां रख दो, 100 इंटू वन बाई दो हजार, तो वन बाई बीस आ गया, आईसी आ गया वन बाई बीस, उधर रख दो, 5 पे कटेगा 10 माइनस 5, आंसर आ गया 5 वोल्ट, खत्म। 3 स्टेप क्वेश्चन है बेटा ये, 3 स्टेप क्वेश्चन है ये, 3 स्टेप्स में ये क्वेश्चन कंप्लीट हुआ है। सबसे पहले आपको यहां से आईबी निकालना है इस इक्वेशन से, आईबी से करंट गेन का यूज करके आईसी निकालना है, आईसी वहां पे पुट करो, वीसीई आएगा। आप देख लो मैंने आपकी सारी इक्वेशन यूज करवा दी इसमें। बोलो भाई, क्या मैंने आपकी सारी इक्वेशन यूज करवा दी? बोलो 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 भाई, बढ़िया। इस इक्वेशन का यूज करके आईबी आया, आईबी से आईसी आया, आईसी से वीसीई आया। स्टेप देख लो, पहले ये, फिर ये, फिर ये। पहले इससे आईबी निकालो, फिर आईसी निकालो, फिर आईसी से ये निकालो। क्लियर? बहुत अच्छे। अगला सवाल नीट फेज 1 2016 का सवाल है ये। नीट फेज 1 2016 का सवाल है ये। सवाल पढ़ो, सवाल पढ़ो भाई। NPN transistor is connected in common emitter configuration in a given amplifier. Load resistance of 100 ohm is connected to the collector circuit and voltage drop across it is 0.8 volt. If the current amplification factor is 0.96 and input resistance is, uh, 192, then the voltage gain and the power gain of the amplifier circuit is. देखो भाई, सुनो, आपको करंट एम्पलीफिकेशन फैक्टर यानी कि बीटा, यह है बीटा, करंट कितना एम्पलीफाई हुआ 0.96, ये बीटा दे रखा है। लोड रेजिस्टेंस कलेक्टर सर्किट का जो रेजिस्टेंस है आरसी, वो 800 दे रखा है भाई। इनपुट रेजिस्टेंस यानी कि बेस आरबी 192 दे रखा है, ठीक है जी। आपसे पूछा क्या गया है, voltage gain beta into RC by RB करना है बस, बाकी किसी चीज की जरूरत नहीं है बेटा। ये फालतू दे रखा है, ये वोल्टेज फालतू दे रखी है, है ना, एक आधी वोल्टेज हर क्वेश्चन में फालतू दे रखी है इन्होंने, तो ये फालतू दे रखी है, बस आप करो इसको फटाफट। Beta into R C by R B करो, point nine six, point nine six into R C, R C कितना है 800 और ये है 192, ये 100, 96 192 पे 2 पे कटेगा, ये 8 बाय 2 कितना आ गया 4, तो वोल्टेज गेन है 4, वोल्टेज गेन है बेटा 4, तो 4 4 4 इसमें आ रहा है, ये 3.69 नहीं है तो ये डी ऑप्शन तो नहीं हो सकता। पावर गेन अब कितना है, पावर गेन में बीटा का स्क्वायर हो जाता है, पावर गेन में क्या हो जाता है बीटा का स्क्वायर, तो बीटा का square into R C by R B, beta का स्क्वायर हो जाता है। अच्छा अब ऐसे लिख लो इसको, देखो ध्यान से, beta into beta into R C by R B, ऐसा लिख सकते हैं। अब सुनो, beta into R C by R B ये क्या बन गया वोल्टेज गेन, यानी कि पावर गेन को बीटा इंटू वोल्टेज गेन भी लिख सकते हैं, current gain into voltage gain power gain. ये नया फॉर्मूला बन गया आपके सामने। पावर गेन को आप ऐसे भी लिख सकते हो भाई, पावर क्या होती है वोल्टेज इंटू करंट होती है ना, पता है ना, पावर वोल्टेज इंटू करंट होती है। पावर को लिखने के दो तरीके हैं, आई स्क्वायर आर भी लिख सकते हो, तीन तरीके हैं वैसे तो, I square R, V square by R और वी इंटू आई। तो ये लिखा हुआ power gain is equal to current gain into voltage gain. तो वोल्टेज गेन 4 है, करंट गेन 0.96 है इंटू 4, तो ये 3.84 आ जाएगा बेटा, 3.84 आ जाएगा। आंसर सी है। आंसर क्या है सी। क्लियर हुआ? तो दोबारा बीटा स्क्वायर करने की बजाय, देखो दोबारा बीटा स्क्वायर वाला फॉर्मूला लगाने की बजाय, दोबारा बीटा स्क्वायर करने की बजाय सीधा ही मैं वोल्टेज गेन निकाल चुका हूं, उसको करंट गेन से मल्टीप्लाई कर देता हूं। ठीक है जी। तो थ्री पॉइंट eight four, three point eight four. आ रही बात समझ में? आ रही है कि नहीं आ रही बात समझ में? बहुत अच्छे। ये लो फिर अगला सवाल करो भाई। मैं सवाल करवा रहा हूं आपको ट्रांजिस्टर के जो आए हुए हैं, सवाल करवा रहा हूं जो आए हुए हैं भाई, देख लो ध्यान से, देख लो भाई, इसको देखो, कर पाओगे क्या? For common emitter amplifier, the audio signal voltage across the collector resistance of 2 kilo ohm is 4 volt. If the current amplification factor of the transistor is 100 and the base resistance is 1 kilo ohm, then the input signal voltage is. बताओ भाई, बताओ, अरे बताओ मेरे भैया, मुन्ना भाई बता दो। अरे मुन्ना भाई क्यों सो रहे हो, बताओ ना यार। अरे माइक हिल रहा है भाई, भूकंप आया, भूकंप, मेरे दिमाग में भूकंप आया है तुम लोगों का रिस्पॉन्स देख के। बताओ यार, बताओ। तुम भी सोच रहे होगे सर क्या पागल हो गए हैं सर, आपका दिमाग घूम गया है, आपको इलाज करवाना चाहिए सर। हाँ यार <laughs> देखो, करंट एम्पलीफिकेशन फैक्टर यानी कि करंट गेन 100 है, ठीक है, और बेस रेजिस्टेंस आपको दे रखा है 1 किलो ओम आरबी, और कलेक्टर रेजिस्टेंस आपको दे रखा है आरसी 2 किलो ओम, और input voltage, the audio signal voltage across the collector, collector के क्रॉस यानी कि आउटपुट वोल्टेज है बेटा, कलेक्टर वाली वोल्टेज मतलब आउटपुट वोल्टेज, तो 4 वोल्ट है ये, ठीक है जी। तो आपसे इनपुट सिग्नल की वोल्टेज पूछी हो या वी आई पूछा हुआ है, कलेक्टर वाली वोल्टेज दे रखी है मतलब इनपुट दे रखी है और आउटपुट पूछी हुई है, ठीक। तो ये सारा कुछ आपको गिवन है। हाँ, बहुत सारे बच्चों ने बता दिया है, बहुत बहुत मुबारक हो भाई, मुझे बहुत खुशी हो रही है कि आप बता रहे हो और मैं देख भी पा रहा हूँ काफ़ी सारे लोगों का आंसर सही है, ठीक है जी। हाँ बहुत अच्छे, बहुत अच्छे भाई। आ, हाँ देख पा रहा हूँ भाई। देखो चलो सबसे पहले वोल्टेज गेन निकालो, क्योंकि वोल्टेज गेन से ना आपका इनपुट आ जाएगा। अब देखो वोल्टेज गेन क्या होता है, V output by V input. अगर मैं वोल्टेज गेन निकाल लूं तो फिर इनपुट आ जाएगा। वोल्टेज गेन क्या होगा, <clears throat> beta into R C by R B, है ना। बीटा कितना है 100, आरसी है टू और आरबी है वन, दोनों किलो ओम में है तो कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं है। तो आप देखो वोल्टेज गेन 200 आ गया भाई। अब वी आउटपुट जो है वो चार है, तो वी इनपुट निकालना है आपको। तो वी इनपुट हो गया चार बाय दो सौ वोल्ट, चार बाय दो सौ वोल्ट। इसको मिली वोल्ट में कन्वर्ट करो क्योंकि सारे आंसर मिली वोल्ट में है। चार बाय दो सौ इंटू हजार, पांच, बीस मिली वोल्ट। तो जिनका बी आंसर था, बी फॉर बम्बे आंसर था, उन सभी को बहुत बहुत मुबारक हो भाई। आदिति ने बी आंसर दिया था और भी बहुत सारे लोगों ने, मोहित ने भी आंसर बी दिया था। हाँ जी भाई, मनस्वी, अशोक, क्लियर हुआ? तो ट्रांजिस्टर का बेसिक अगर आपको क्लियर है तो फिर आपको सफल होने से कोई नहीं रोक सकता। ठीक है जी, ट्रांजिस्टर का अगर बेसिक क्लियर है तो ट्रांजिस्टर का सवाल सॉल्व होगा ही होगा, होगा ही होगा। अब आगे बढ़ने से पहले लास्ट टॉपिक है, इसके बाद लॉजिक गेट्स, इसके बाद लास्ट टॉपिक है लॉजिक गेट्स। लेकिन एक एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन आपको मैं दे रहा हूं क्योंकि ना बहुत साल पहले ये क्वेश्चन पूछा गया था। ठीक है जी, बहुत साल पहले ना ये क्वेश्चन पूछा गया था, आजकल तो सिलेबस में नहीं है लेकिन पूछा गया था। ये कॉमन बेस पे बेस्ड था। कॉमन बेस, जैसे हमने कॉमन एमिटर पढ़ा है ना, तो कॉमन बेस वाला ट्रांजिस्टर है, उसमें ना अल्फा होता है करंट गेन, उसके करंट गेन को अल्फा कहते हैं और वो आई सी बाय आई ई होता है। बस याद रखना, बहुत साल पहले ये पूछा गया था, अल्फा और बीटा के बीच में रिलेशन पूछा गया था, वो तो आप, आप निकाल ही सकते हो। ठीक है जी, और अल्फा को आप delta I C by delta I भी लिख सकते हो। इसमें बेस कॉमन होता है, इनपुट एमिटर होता है और कलेक्टर आउटपुट होता है। इनपुट एमिटर होता है और कलेक्टर आउटपुट होता है। ठीक है जी, तो ये कॉमन बेस वाला ट्रांजिस्टर होता है। हालांकि अभी ये हमारे सिलेबस में नहीं है, लेकिन बहुत साल पहले क्वेश्चन आया था, इसीलिए मैंने यहाँ पे लिख दिया है, इन केस आ जाए तो आपको पता हो। अल्फा और बीटा के बीच में रिलेशन पूछा गया था उस क्वेश्चन में। ठीक है जी, तो आपको ये फॉर्मूला ध्यान रहना चाहिए। ठीक है जी, क्लियर है? बहुत अच्छे।
आ जाओ भाई, लास्ट टॉपिक है लॉजिक गेट्स। और एक बात ध्यान से करना, ये जरूर करके जाना, और कुछ करो ना करो पूरे चैप्टर में, और कुछ करो ना करो, एक क्वेश्चन, मतलब मैं ये मान के चलूं कि 99% चांस है कि इसमें से एक क्वेश्चन आएगा। semiconductor के बाकी टॉपिक्स में से पता नहीं क्वेश्चन किससे आएगा, ठीक है जी। मुझे नहीं पता कि ट्रांजिस्टर से आएगा, मुझे नहीं पता कि रेक्टिफायर से आएगा, मुझे नहीं पता कि किस चीज से आएगा। वैसे semiconductor से 3 से 4 क्वेश्चंस की पॉसिबिलिटी है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट चैप्टर है semiconductor, ठीक है जी, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। 3 से 4 क्वेश्चंस की पॉसिबिलिटी है, लेकिन मुझे इतना पता है कि उसमें से एक क्वेश्चन पक्का इस चीज का होगा, पक्का होगा। और सबसे इजी टॉपिक है भाई, सबसे इजी टॉपिक है भाई, वेरी इजी, इजी नहीं कहना चाहिए, वेरी इजी कहना चाहिए, स्कोरिंग है, करके जाना है इसको। गेट्स, ठीक है जी, गेट्स हैं भाई, गेट्स हैं। चलो आइए, सबसे पहला गेट है नॉट गेट। लॉजिक गेट्स में ध्यान से सुनिएगा, लॉजिक गेट्स में जो इनपुट और आउटपुट होती है वो 0 और 1 की फॉर्म में होती है बेटा। 0 और 1 की फॉर्म में बाइनरी इनपुट और आउटपुट होती है। 0 का मतलब होता है लो और 1 का मतलब होता है हाई। 0 का मतलब होता है लो वोल्टेज और 1 का मतलब होता है हाई वोल्टेज, ठीक है जी। कंप्यूटर वाली भाषा होती है बाइनरी। जो लोग कंप्यूटर साइंस में कुछ जिनको पता है तो उनको पता होगा 0 और 1 क्या होता है, जिनको कंप्यूटर साइंस के बारे में थोड़ी सी नॉलेज है, है? हाँ, लैंग्वेजेस के बारे में। तो पहला है नॉट गेट। नॉट गेट का सिंबल कुछ ऐसा होता है, ये नॉट गेट का सिंबल होता है भाई, ये नॉट गेट का सिंबल होता है। ये आपके पास मान लो एक इनपुट है, ठीक है जी, आपके पास मान लो एक इनपुट है, तो उसको ये आउटपुट में कन्वर्ट करता है। अगर आपकी इनपुट, देखो इसमें एक टेबल बनाया जाता है जिसको ट्रुथ टेबल कहते हैं। ये हमारी एक इनपुट है, सिंगल इनपुट होती है और इसमें सिंगल ही आउटपुट होती है। ये नॉट गेट का सिंबल है, ये नॉट गेट का सिंबल है। इसका ट्रुथ टेबल होता है, ट्रुथ टेबल यानी कि जो इसकी सच्चाई बयान करता है। अगर इनपुट लो वोल्टेज की है तो आउटपुट हाई वोल्टेज होगी, और अगर आउटपुट हाई वोल्टेज है तो सॉरी इनपुट लो वोल्टेज है तो आउटपुट सॉरी इनपुट लो है तो आउटपुट हाई होगी, और इनपुट हाई है तो आउटपुट लो होगी, है हाँ ऐसे वाला, हाँ ये सिंबल।
इनपुट लो तो आउटपुट हाई, इनपुट हाई तो आउटपुट लो। जीरो का वन, वन का जीरो बना देता है ये गेट। क्या नाम है? Not gate. क्या नाम है इस गेट का? नॉट गेट है। और ये इसका ट्रुथ टेबल है, इसको बोला जाता है इसका ट्रुथ टेबल, या जो इसकी सच्चाई बताता है, जो इसकी सच्चाई बताता है। इसके साथ ही अब मैं आपको इंट्रोड्यूस कर रहा हूं एक नए टाइप के अलजेब्रा से, उसको बोलते हैं बुलियन अलजेब्रा। जैसे ये अलजेब्रा कंप्यूटर साइंस वाला अलजेब्रा होता है, हमारे से अलग होता है, ठीक है जी। ये प्लस माइनस जो नॉर्मल हम प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड करते हैं वो अलजेब्रा नहीं होता, ये होता है बुलियन अलजेब्रा। तो बुलियन अलजेब्रा में आउटपुट को इनपुट की फॉर्म में ऐसे लिखा जाता है, इसको कहते हैं बुलियन अलजेब्रा। ये बुलियन एक्सप्रेशन है और ये बुलियन एक्सप्रेशन इसका ये है, ठीक है ना, बुलियन एक्सप्रेशन या बुलियन अलजेब्रा आप इसको बोल सकते हो। X is equals to A का बार, x is equals to A का बार, इसका मतलब x जो है वो a का उल्टा है। X that, ये बार जो लगा हुआ है ना, इसका मतलब है x जो है वो a का इनवर्स है, इनवर्स मतलब उल्टा। अगर a जीरो है तो ये वन है, ये वन है तो ये जीरो है। इस अलजेब्रा को कहते हैं Boolean algebra, Boolean, Boolean algebra, ठीक है जी, बहुत अच्छे। अब आगे भी समझाऊंगा बुलियन अलजेब्रा के जो फॉर्मूले हमें चाहिए सब बताऊंगा, और लॉजिक गेट्स को आसानी से कैसे कर सकते हैं वो भी बताऊंगा, ठीक है जी। सुनो अब, और गेट, और गेट, और गेट क्या होता है भाई? और गेट में दो इनपुट होती हैं और एक आउटपुट होती है। और गेट में एक दो इनपुट होती हैं और एक आउटपुट होती है। दो इनपुट ए बी और उसके रिस्पेक्ट में एक आउटपुट। ये और गेट का सिंबल होता है, ये और गेट का सिंबल होता है, और गेट का सिंबल। इसका सच्चाई का टेबल क्या होता है मेरे भाई मुन्ना भाई, इसकी सच्चाई बयान करता हूं, इसकी सच्चाई आपके सामने लेके आता हूं। ए बी एक्स लिख रहा हूं। अब इनपुट क्या हो सकता है, इनपुट का कॉम्बिनेशन, अब दो इनपुट है यहाँ पे, एक इनपुट नहीं है, दो इनपुट है, तो इनका कॉम्बिनेशन क्या क्या हो सकता है? या तो दोनों जीरो होंगी, या फिर ये वन ये zero, A zero B one, या फिर दोनों वन, दोनों जीरो दोनों वन, एक जीरो दूसरा वन, ऐसे हो सकता है। तो और गेट में होता क्या है, जीरो जीरो का रिजल्ट जीरो मिलता है, बाकी केसेस में रिजल्ट वन मिलता है। जीरो जीरो का रिजल्ट जीरो मिलता है, वन जीरो का वन मिलता है, जीरो वन का वन मिलता है, वन वन का वन मिलता है। यानी कि अगर एक भी वोल्टेज हाई है दोनों में से तो हाई रिजल्ट मिलेगा, दोनों में से एक भी वोल्टेज हाई है तो हाई रिजल्ट मिलेगा।
वन जीरो का वन, वन जीरो वन का वन, वन वन का भी वन ही मिलेगा। वन वन टू मत कर देना बेटा, वन वन टू मत कर देना, ठीक है जी। हाँ, तो जीरो जीरो का आंसर जीरो है, अगर दोनों में से एक भी वन है तो आंसर वन होगा, दोनों में से एक भी हाई है तो आंसर हाई होगा। क्लियर है? ओके। इसका बुलियन अलजेब्रा होता है ए प्लस बी। इसमें एक्चुअल में प्लस नहीं करना होता, ये बुलियन अलजेब्रा का प्लस है। इस प्लस का मतलब होता है और, और गेट। इस प्लस का मतलब होता है और गेट। समझ गए भाई? बोलो भाई। सर लॉजिक गेट मतलब क्या? अरे लॉजिक गेट बेटा वो होते हैं जो कुछ ना कुछ लॉजिक लगा के आपको इनपुट की मदद से आउटपुट दे देते हैं, ठीक है जी। कुछ ना कुछ इनपुट दी होती है, उसके रिस्पेक्ट में आउटपुट आपको चाहिए होती है। कई बार आपको दो इनपुट की जगह एक आउटपुट चाहिए होती है, कई बार आपको एक इनपुट की जगह एक ही आउटपुट चाहिए होती है। तो वो जो चीजें ऐसा करती हैं उनको लॉजिक गेट्स कहा जाता है। तीसरा गेट है एंड गेट। एंड गेट का सिंबल ऐसा होता है बेटा, इसमें देखो और गेट में ये लाइन थोड़ी सी मुड़ी हुई होती है, एंड गेट में ये लाइन सीधी होती है। देखो ये वाली लाइन सीधी होती है बेटा, ए बी, और इसका आउटपुट क्या है, एक्स। तो x is equals to A dot B होता है। ये इसका बुलियन अलजेब्रा होता है। डॉट होता है बेटा, इसमें क्या होता है, डॉट, प्लस नहीं होता, क्या होता है, डॉट होता है। इसका सच्चाई का टेबल, इसका सच्चाई का टेबल देखो zero zero one zero zero one one one. इसमें आउटपुट वन सिर्फ लास्ट केस में होती है, सिर्फ और सिर्फ लास्ट केस में आउटपुट वन आती है, यानी कि अगर दोनों वन होंगे ना तो ही आंसर वन आएगा, अगर दोनों वन होंगे तो ही आंसर वन आएगा, वरना जीरो होगा, ठीक है जी। और गेट में क्या था, और गेट और एंड गेट में फर्क समझो। और गेट में क्या था, अगर एक भी वन हो गया तो आंसर वन होगा। एंड गेट में क्या आया कि अगर दोनों वन होंगे तो आंसर वन होगा। क्लियर? बहुत बढ़िया। This is and gate, this is and gate. अगला गेट नॉर गेट। जी हाँ, अगला गेट कौन सा है जी, नॉर गेट है। ये था एंड गेट, एंड गेट के बाद आ गया नॉर गेट। नॉर एक्चुअल में नॉट प्लस और का कॉम्बिनेशन है, और और नॉट का कॉम्बिनेशन है, इसको कहते हैं नॉर गेट। ये कैसा सिंबल होता है, ये देखो, ये इसका सिंबल है बेटा।
और गेट के आगे फर्क क्या है और गेट से इसका? और गेट के आगे ये कुंडी सी लगाई होती है, और गेट के आगे ये कुंडी सी लगाई होती है भाई, ठीक है जी, और गेट के आगे ये कुंडी लगाई होती है, क्लियर है? हाँ, तो ये और गेट प्लस नॉट है भाई। तो देखो this is the combination of OR plus not, ठीक है जी, दिस इज नॉर, इसको दो हिस्सों में तोड़ दिया, not sorry OR plus not, OR plus not. अभी इसके सवाल करवाऊंगा तो आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो यहां पे हमारे पास दो इनपुट है, ए और बी, आउटपुट चाहिए एक्स, ठीक है जी, दो इनपुट है और आउटपुट चाहिए एक्स, ये दो इनपुट दिखाई, फाइनल आउटपुट एक्स है। तो ये बेटा बीच की मैंने इसको क्या किया ना, नॉर गेट को दो हिस्सों में तोड़ लिया और प्लस नॉट कर दिया, तो ये इनपुट है, ये आउटपुट है। यहां पे मैं ये इंटरमीडिएट आउटपुट दिखा देता हूं, इसको मैं इंटरमीडिएट आउटपुट बोल देता हूं और इसको वाई बोल देता हूं। ये इंटरमीडिएट आउटपुट है। अभी ए और बी पे और गेट लगा है, फिर और के बाद अभी नॉट लगाया नहीं है, ठीक है जी, तो ये बीच की आउटपुट है, ये फाइनल आउटपुट है, ठीक है जी। अब इसका ट्रूथ टेबल बनाएंगे, ए बी साथ में वाई भी दिखाएंगे बीच में, और यहां पे एक्स भी दिखाएंगे, ठीक है जी, वाई भी दिखाएंगे और साथ में एक्स भी दिखाएंगे, फाइनल आउटपुट। तो ए और बी कॉम्बिनेशन 0 0 1 0 0 1 1 1। सबसे पहले तो आप इनका और करो, और में अगर एक भी वन है तो आंसर वन हो जाएगा, ठीक जी, और उसका फिर नॉट करना है, इसका नॉट करो भाई उल्टा, समझ रहे हो? फाइनल रिजल्ट क्या आ गया, जहां पे वन था वहां पे जीरो हो गया, जहां पे जीरो था वहां पे वन हो गया। आप देख रहे हो सिर्फ जीरो जीरो का रिजल्ट जो है वन आ रहा है, सिर्फ जीरो जीरो का रिजल्ट वन आ रहा है, बाकी हर केस में आंसर जीरो है। यानी कि अगर दोनों जीरो हैं, दोनों लो वोल्टेज हैं, तो आंसर हाई वोल्टेज मिलेगा, वरना लो वोल्टेज। अगर दोनों जीरो हैं तो आंसर वन मिलेगा। इसका सिंबल होता है x is equals to A plus B का बार, क्योंकि और के ऊपर नॉट लगाया है ना, और के ऊपर नॉट लगाया है, और के ऊपर नॉट लगाया है मेरे भाई मुन्ना भाई, और के ऊपर नॉट लगाया है।
तो ए प्लस बी का बार है, ठीक है जी, ए प्लस बी का बार है और के ऊपर नॉट लगाया है, नॉर गेट। उसके बाद है नैंड गेट, पता नहीं सर क्या क्या है ये, एंड प्लस नॉट या नॉट प्लस एंड, समझ गए भाई? हाँ, तो अब देखो एंड नैंड गेट, ये सिंबल है, एंड गेट के आगे ये कुंडी सी लगा दी है, एंड गेट के आगे ये कुंडी सी लगा दी है भाई। हाँ, इसको हमारे पंजाबी में कुंडी बोलते हैं जी, हाँ जी कुंडी बोलते हैं, ये गोल चक्कर सा है ना, कुंडी बोलते हैं इसको। हाँ, तो ये कुंडी सी लगा दी है यहाँ पे, तो ए बी एक्स और ये है वाई, इंटरमीडिएट आउटपुट वाई, ठीक है जी, एंड प्लस नॉट हो गया। चलो अब इसका सच्चाई का टेबल बनाओ, ए बी वाई और एक्स, तो zero zero one zero zero one one one. And करो पहले इसका, एंड करो, एंड में क्या होता है, सिर्फ वन वन के केस में आंसर वन आता है। अब इसका उल्टा करना है, तो पहले तीनों केसेस में आंसर वन, लास्ट में जीरो, यानी कि दोनों वन है था, मतलब दोनों वन है तो आंसर जीरो होगा, नहीं तो वन है। समझ पा रहे हो? अगर दोनों हाई है तो आंसर लो आएगा, वरना वन आएगा, वरना हाई आएगा। क्लियर हुआ? तो दैट इज एंड गेट। तो ए डॉट बी का बार है ये, ये ए डॉट बी का बार है मेरे भाई, ए डॉट बी का बार है। क्लियर हो रहा है? ए डॉट बी का बार, ए डॉट बी का बार, समझ में आया? नैंड गेट क्या है ये? नैंड गेट क्या है ये? NAND gate. चलो भाई, ये बेसिक गेट तो कंप्लीट हो गए। दो फॉर्मूले हैं जो आपके काम आएंगे, जी हाँ, दो फॉर्मूले हैं जो आपके काम आएंगे, बुलियन अलजेब्रा के फॉर्मूले हैं। अगर आपके सामने ए प्लस बी का बार लिखा हुआ है, ये नॉर गेट का एक्सप्रेशन है, ये नॉर गेट का एक्सप्रेशन है, इसको आप अलग-अलग कर सकते हो, इनके बार को आप अलग-अलग करके बीच में डॉट लगा सकते हो। अगर आपके सामने ए प्लस बी का बार लिखा हुआ है तो इनको, इनके बार को आप अलग-अलग करके बीच में डॉट लगा सकते हो। और अगर आपके सामने बीच में डॉट लगा हुआ है तो आप इनको अलग-अलग करके बीच में प्लस लगा सकते हो। देखो, अगर आपके सामने बीच में प्लस लगा हुआ है तो इनको अलग-अलग करके बीच में डॉट लगा सकते हो। अगर बीच में डॉट लगा हुआ है तो बार को अलग-अलग करके बीच में प्लस लगा सकते हो। इनको कहते हैं डी मॉर्गन्स थ्योरम। इन दो फॉर्मूले को कहते हैं डी मॉर्गन्स थ्योरम। ये बस याद रखनी है, अभी मैं आपको इसका यूज किसी ना किसी क्वेश्चन में दिखा दूंगा। मैं ऐसा बिल्कुल नहीं कह रहा, देखो ध्यान से सुनो, हो सकता है किसी ने ये चीज ना पढ़ी हो कभी, हो सकता है किसी ने ये चीज कभी ना पढ़ी हो। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि इसके बिना क्वेश्चन नहीं हो सकता, इसको पढ़े बिना भी क्वेश्चन हो सकता है। बुलियन अलजेब्रा को पढ़े बिना भी आप गेट बता सकते हो कौन सा है। हालांकि क्वेश्चन ही बुलियन अलजेब्रा से रिलेटेड हो फिर बात अलग है, अगर क्वेश्चन में ही बुलियन अलजेब्रा पूछा हो फिर तो आप कुछ कर ही नहीं सकते, फिर तो आपको आना चाहिए। लेकिन उसके बिना आप ट्रुथ टेबल का यूज करके बता सकते हो कि गेट कौन सा है। जरूरी नहीं है कि आप बुलियन अलजेब्रा यूज करो, ठीक है जी, उसके बिना भी हो सकता है, लेकिन कई बार इससे इजी रहता है, वो आगे हम बात करेंगे कि कैसे, ठीक। फिलहाल मैं आपको टीबी स्पेशल पॉइंट, जी हाँ टीबी स्पेशल, जो लोग मेरे लेक्चर रेगुलरली देखते हैं उन्हें पता होगा, टीबी स्पेशल का मतलब है तनुज बंसल स्पेशल। पॉइंट क्या है कि ये जो नैंड और नॉर गेट्स हैं ना, इनको बिल्डिंग ब्लॉक्स कहा जाता है डिजिटल सर्किट्स का। ये जो नैंड और नॉर गेट्स हैं इनको डिजिटल सर्किट के बिल्डिंग ब्लॉक्स कहा जाता है। All the other gates can be made using the combination of these two gates. सिर्फ नैंड और नॉर का प्रयोग करके, सिर्फ नैंड और नॉर का प्रयोग करके मैं बाकी के गेट बना सकता हूं, जैसे कि और, नॉट, एंड, ये बाकी के गेट भी मैं नैंड और नॉर का प्रयोग करके बना सकता हूं। इसीलिए नैंड और नॉर को यूनिवर्सल गेट्स कहा जाता है, ठीक है जी। इसीलिए नैंड और नॉर को यूनिवर्सल गेट्स कहा जाता है क्योंकि ये बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं डिजिटल सर्किट्स के। सर जो आप बात कह रहे हो कि नैंड और नॉर का प्रयोग करके आप बाकी गेट्स बना सकते हो, क्या आप इस बात को प्रूव कर सकते हो? जी हाँ, मैं बिल्कुल कर सकता हूं, आइए करते हैं। इस सवाल पे आने से पहले एक सवाल मैं आपको करवाता हूं। जी हाँ, अब सवालों का सिलसिला शुरू होता है, एग्जाम्पल करते हैं। सुनिएगा, बात बताइएगा, ये कौन सा गेट है?
कौन सा गेट है? सोचो अपने दिमाग में। नैंड गेट, ठीक है जी। दो इनपुट है, एक आउटपुट है, दो इनपुट है, एक आउटपुट है, नैंड गेट है। मैंने आपको क्या बताया कि नैंड और नॉर का प्रयोग करके मैं सारे गेट बना सकता हूं, जितने भी हैं सारे गेट बना सकता हूं नैंड और नॉर का प्रयोग करके। जो हमारे सिलेबस में है वो तो बना ही सकते हैं, जो नहीं भी है वो भी बन जाते हैं इनसे, ठीक है जी। खैर, तो अब मैं क्या कर रहा हूं, नैंड के जो दो इनपुट्स हैं इनको ना कंबाइन कर रहा हूं, इनको जोड़ रहा हूं और जोड़ के एक ही इनपुट दे दे रहा हूं। इनको मैंने जोड़ के एक ही इनपुट दे दी, इनकी दो इनपुट्स को जोड़ के मैंने एक ही इनपुट दे दी। अब बताओ कि ये कौन सा गेट है, अब बताओ कि ये कौन सा गेट है। जब तक मैंने इसको नहीं जोड़ा था, जब तक मैंने इसको नहीं जोड़ा था ये कौन सा गेट था? NAND gate. अब बता दो कि ये कौन सा गेट है। चलिए भाई करते हैं। सुनो, बहुत सिंपल थ्योरी है, बहुत सिंपल, ठीक। सुनो, सॉल्यूशन कर रहा हूं इस चीज का। इसको ऐसे लिख सकते हो क्या? ये कुंडी को अलग लिख के नॉट लिख सकते हो, ठीक है जी, ओके। मान लो कि आपकी अब एक ही इनपुट है, सपोज करो ये जीरो है, एक ही इनपुट आगे दो हिस्सों में डिवाइड हो रही है, एक ही इनपुट आगे दो हिस्सों में पहुंच रही है, तो अगर ये जीरो है तो ये भी दोनों जीरो जीरो होंगे, ठीक है जी। ध्यान से सुनो, एक ही इनपुट आगे दोनों तारों से कनेक्ट है, तो अगर जीरो इनपुट है तो ये दोनों जीरो होंगी, तो इनका एंड भी क्या बनेगा? जीरो। जीरो जीरो का एंड, जीरो जीरो का एंड जीरो, और उसका नॉट वन। ध्यान से सुन लो मेरी बात, जीरो इनपुट है तो उस इनपुट की दो इनपुट क्रिएट हो गई, जीरो जीरो का एंड जीरो, उसका नॉट वन। क्लियर हो रहा है? ये इसको मैंने खोला है, इसको मैंने ओपन किया है, ठीक है जी। ये कुंडी जो थी ना, इसको अलग कर दिया, ठीक। उसके बाद अगला स्टेप, अगर इनपुट वन है तो, अगर इनपुट वन है तो, तो यहां पे दोनों इनपुट वन हो जाएंगी, वन वन का एंड भी वन होता है, वन वन का एंड भी वन होता है, और उसका नॉट क्या होता है? जीरो। उसका नॉट क्या होता है? जीरो। उसका नॉट क्या होता है? जीरो। तो आप देख रहे हो इनपुट क्या है? जीरो वन, आउटपुट क्या है? वन जीरो। इनपुट क्या है? जीरो वन, आउटपुट क्या है? वन जीरो। कौन सा गेट है ये? Not gate. कौन सा गेट है ये? नॉट गेट है भाई। तो आप देख पा रहे हो नैंड गेट का प्रयोग करके, नैंड गेट का प्रयोग करके क्या मैंने नॉट गेट बना दिया? नैंड गेट का प्रयोग करके क्या मैंने नॉट गेट बना दिया? बहुत अच्छे। सिमिलरली इसमें भी आ जाता है, ठीक है जी। सिमिलरली अगर ऐसा बना हो, ध्यान दो ना, ये बताना अब ये कौन सा गेट है बेटा, कौन सा गेट है, दिमाग में सोचो, क्योंकि आपके कमेंट्स तो लेट आएंगे, ठीक है जी। थोड़ा सा बीस तीस मिनट, बीस तीस सेकंड का थोड़ा फर्क चल रहा है मेरे बोलने में और आपके सुनने में, ठीक है जी। आपके कमेंट्स तो लेट आएंगे, लेकिन दिमाग में सोचो ये कौन सा गेट है, नॉर गेट। इसका सिंगल, सिंगल इनपुट कर दो, सिंगल इनपुट कर दो भाई, ठीक है जी, सिंगल इनपुट कर दो। अब बताओ गेट कौन सा है ये, क्या आना चाहिए? नॉट गेट आना चाहिए ना भाई। वैसे भी आप सोचो सिंगल इनपुट है, सिंगल इनपुट किस में होती है आप सोचो, भूल जाओ सारी चीजों को, सिंगल इनपुट किस में होती है? नॉट गेट में। सिंगल इनपुट किस में होती है? नॉट गेट में होती है। देखो नॉट आएगा ये, अब देखो इसको ऐसे बना लो, फर्क नहीं है कोई, ठीक है जी, फर्क नहीं है, बस अब और प्लस नॉट आई, अब ये इसके ये कुंडी अलग कर दी मैंने, ठीक है। देखो मान लो ये जीरो है तो दोनों इनपुट जीरो जीरो होंगी, दोनों इनपुट जीरो जीरो होंगी, जीरो जीरो का एंड भी जीरो होता है। देखो यहां पे जीरो जीरो का एंड भी जीरो था और जीरो जीरो का और भी जीरो ही होता है, ठीक है जी, जीरो जीरो का और भी जीरो ही होता है बेटा, और उसका नॉट लगा तो वन। सिमिलरली अगर वन है तो दोनों इनपुट वन हो गई, वन वन का एंड भी वन होता है और वन वन का और भी वन होता है, और उसका नॉट हुआ तो जीरो। तो ये भी नॉट गेट ही है बेटा, ये भी नॉट गेट ही है। This is also not gate, this is also not gate भाई, ये भी क्या है, नॉट गेट ही है। पता क्यों हो रहा है ऐसा दोनों केसेस में, ऐसा पता क्यों हो रहा है? क्योंकि जीरो जीरो का एंड भी जीरो है। आप देखो ज़ीरो प्लस ज़ीरो भी ज़ीरो है और ज़ीरो डॉट ज़ीरो भी ज़ीरो है, कोई फर्क नहीं है। वन और वन का और भी वन है और वन डॉट वन भी वन है, कोई फर्क नहीं है। ज़ीरो ज़ीरो का और भी ज़ीरो है, वन वन का और भी वन है, ज़ीरो ज़ीरो का डॉट भी ज़ीरो है और वन डॉट वन भी वन है, दोनों में कोई फर्क नहीं है। ये भी नॉट गेट है, ये भी नॉट गेट है। अब टीबी स्पेशल याद रखो, ऐसी फिगर दिख जाए कहीं पे, ऐसी फिगर दिख जाए जिसमें इनपुट को एक ही बना रखा हो, ऐसी फिगर दिख जाए कहीं पे जहां पे इनपुट को एक ही बना रखा हो, ये दोनों नॉट गेट हैं बेटा। ये इसको रिप्लेस कर दो सीधा नॉट गेट से। अगर ऐसी फिगर दिख जाए जिसमें इनपुट को एक ही बना रखा हो, नैंड और नॉर में, जिसमें नैंड और नॉर में इनपुट को एक ही बना रखा हो, तो वो पक्का नॉट गेट है। वो पक्का क्या है? नॉट गेट है, याद रखना। जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था कि मैं आपको बताऊंगा कि ये इन गेट्स की मदद से, इन गेट्स की मदद से हम कैसे बाकी गेट बना सकते हैं। किसकी मदद से? नैंड और नॉर से। जी हाँ, नैंड और नॉर से ही बना देंगे सारे भाई, नैंड और नॉर से ही बना देंगे सारे, ठीक है जी। नैंड और नॉर से सारे बन जाते हैं। कौन से गेट दिख रहे हैं आपको सारे? ये देखो फिगर बताओ, ये कौन सी दिख रही है आपको? सारे गेट कौन से दिख रहे हैं यहाँ पे? बता दो, बता दो, बता दो। सारे नैंड दिख रहे हैं, सारे नैंड है, ये भी नैंड है, ये भी नैंड है, ये भी नैंड है, सारे नैंड गेट दिख रहे हैं। नैंड गेट दिख रहे हैं कि नहीं? हाँ, तो इनसे जो बना है आइडेंटिफाई करो गेट, कौन सा गेट है आइडेंटिफाई करो भैया। गेट आइडेंटिफाई करोगे कि नहीं करोगे? हाँ, गेट तो आइडेंटिफाई करना पड़ेगा ना। हाँ चलो फिर, चलो गेट आइडेंटिफाई करते हैं। मैंने आपको क्या बताया? ये फिगर अभी अभी बताया, ये नॉट गेट है, अभी अभी बताया ये नॉट गेट है। नैंड को सिंगल इनपुट से कन्वर्ट कर दिया, सिंगल इनपुट में कनेक्ट कर दिया, तो ये नॉट गेट है बेटा ये दोनों। तो एक्चुअल में ये फिगर ऐसे है, एक्चुअल में ये फिगर ऐसे है भाई, देख लो, ये दोनों नॉट है, ये दोनों नॉट है। यहाँ पे नैंड को मैंने दो हिस्सों में तोड़ दिया, यहाँ पे नैंड को मैंने दो हिस्सों में तोड़ दिया, तोड़ दिया भाई, क्लियर है।
चलो अब मैं दो तरीकों से समझाऊंगा इस क्वेश्चन को, ठीक है जी। एक तो बुलियन अलजेब्रा, एक तो बुलियन अलजेब्रा, एक ट्रुथ टेबल। आपको जो इजी लगे उससे कर लेना, आपको जो इजी लगे उससे कर लेना। एक बुलियन अलजेब्रा, एक ट्रुथ टेबल, दोनों से समझाऊंगा मैं, ठीक है जी, डोंट वरी। ये समझ गए, ये दोनों नॉट हैं, ये नैंड को दो हिस्सों में तोड़ लिया, एंड प्लस नॉट, ठीक। अब इनपुट ए और बी, नॉट लगा है तो ये बन गया ए का बार, ए के आगे नॉट लग गया ए का बार, बी के आगे नॉट लग गया बी का बार, ठीक है जी। फाइनल इनपुट को मैं क्या, फाइनल आउटपुट को मैं एक्स कह देता हूं, और बीच में ये जो बन रही है इसको वाई कह देता हूं, बीच में ये जो बन रही है इसको वाई कह देता हूं, ठीक है। चलो पहले मैं ट्रुथ टेबल से करवा रहा हूं, पहले मैं ट्रुथ टेबल से करवा रहा हूं। ट्रुथ टेबल में पंगा यह है कि सारी चीजें लिखनी पड़ेंगी आपको, बहुत सारी। ए बी, फिर ए का बार बी का बार भी लिखना पड़ेगा, फिर वाई भी लिखना पड़ेगा, फिर एक्स भी लिखना पड़ेगा। तो ट्रुथ टेबल में छह चीजें लिखनी पड़ेंगी बेटा, ए बी, ए का बार, बी का बार, फिर वाई और एक्स, ठीक है जी। किसी को अगर पता चल रहा है, ठीक है जी, किसी को अगर पता चल रहा है कि कौन सा गेट है तो बता सकते हो, ठीक है जी, कमेंट बॉक्स में लिख के बता सकते हो अगर पहले ही पता चल रहा है कि ये कौन सा गेट है। ओके, तो ए बी लिखो zero zero one zero zero one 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 लिख दिया। अब इनका बार करो, सबसे पहले ए का बार करो भाई, ए का बार करो, जीरो वन जीरो वन है, देखो ए में देखो जीरो वन जीरो वन है, तो ए का बार होगा वन जीरो वन जीरो। ए में देखो जीरो वन जीरो वन तो वन जीरो वन जीरो। बी में देखो जीरो जीरो वन वन तो बी का बार होगा वन वन जीरो जीरो, ठीक है जी, बी का बार होगा वन वन जीरो जीरो। क्लियर हो रहा है? बोलो भाई मेरे। हम्म, अब उसके बाद उनका क्या हो रहा है मेरे भाई, एंड हो रहा है। मुन्ना भाई इनका क्या हो रहा है अब, एंड हो रहा है। ए बार और बी बार का क्या हो रहा है, एंड। ए बार और बी बार का क्या हो रहा है, एंड हो रहा है भाई, एंड हो रहा है। चलो एंड करो, ए बार और बी बार का एंड करो, वन वन का वन, बाकी सब में जीरो, जीरो वन का जीरो, वन जीरो का जीरो, जीरो जीरो का जीरो, ठीक है जी। सिर्फ वन वन का आंसर वन आता है एंड गेट में। फिर अब इसका नॉट हो गया, अब इसका क्या हो गया, नॉट हो गया, तो जीरो वन वन वन, बस। फाइनल रिजल्ट देखो भाई, फाइनली देखा करो कि क्या से क्या बना। आप देखो इनिशियली ये देखो इनपुट कितनी थी, जीरो जीरो, फाइनल रिजल्ट जीरो। बाकी तीनों केसेस में आंसर वन है। अगर दोनों में से एक भी वन है तो आंसर वन है। मतलब फाइनली ये कौन सा गेट है बेटा, और गेट। कौन सा गेट है ये, और गेट है मेरे भाई। कौन सा गेट है, और गेट है।
क्लियर हो रहा है? This is और गेट। बोलो भाई ये क्या है? और गेट है। क्या है? और गेट है। बहुत अच्छे। जीरो, फिर इनपुट और आउटपुट को देखा करो भाई, जो शुरू की इनपुट है, ए बार बी बार नहीं देखने, शुरू की इनपुट देखो, उसके रिस्पेक्ट में आउटपुट देखो कहां गई है। बाकी केसेस में आंसर वन, सिर्फ जीरो जीरो का जीरो है, तो इसका मतलब और गेट है। अब सुनो दोबारा दूसरा तरीका, यहां पे हुआ क्या है, सबसे पहले ए बार और बी बार का एंड हुआ है और फिर उसका नॉट हुआ है। ध्यान से सुनो, दूसरा method, method number two, TB special, Tanuj Bansal special method. कुछ नहीं करना, डायरेक्ट रिजल्ट आएगा बिना ट्रुथ टेबल के। ए बार और बी बार का क्या हुआ है? एंड। ए बार और बी बार का एंड हुआ है, ठीक है जी, फिर उसका नॉट हुआ है, फिर उसका नॉट हुआ है, ठीक है जी। ए बार और बी बार का एंड हुआ है, फिर उसका नॉट हुआ है। ए बार और बी बार का एंड हुआ है, फिर नॉट हुआ है। अब डी मॉर्गन थ्योरम देखो, डी मॉर्गन थ्योरम कहां गया? ए बार और बी बार जब अलग अलग लिखे हों तो उसे ए प्लस बी का होल बार लिख सकते हैं। ए बार और बी बार जब अलग अलग लिखे हों तो उसे ए प्लस बी का होल बार लिख सकते हैं। लिखो भाई, उसे ए प्लस बी का होल बार लिखो। ए प्लस बी का whole bar, A dot A bar dot B bar को ए प्लस बी का होल बार, और बार एक और पहले से लगा ही हुआ है, एक और बार तो भाई देखो A bar dot B bar को मैंने लिखा ए प्लस बी का होल बार, और एक बार पहले से लगा हुआ है। अब एक बार जो पहले से लगा हुआ है ना भाई, बार का मतलब क्या होता है? इनवर्स। अब मेरी बात सुनो आप भाई, ए का बार है मतलब ए का उल्टा, उसका फिर उल्टा, तो वो तो दोबारा ए बन जाएगा ना। बोलो समझ में आ रहा है? तीसरा पॉइंट लिख रहा हूं यहां पे आपके सामने भाई, ए का बार है, उसका फिर बार कर दो, मतलब ए का नॉट है फिर नॉट कर दो, तो वो तो कैंसिल हो गया भाई। जीरो का वन, वन का फिर जीरो, क्या कोई फर्क बचा है भाई? जीरो का वन हुआ, वन का फिर जीरो हो गया, सेम चीज आ गई। तो दो बार कर, दो बार अगर आप बार लिखते हो, दो बार अगर आप बार लिखते हो तो वो चीज कट जाती है, यानी कि वो ए प्लस बी का बार आ गया, खत्म। आंसर है, यही आंसर है, ए प्लस बी यानी कि और गेट, ए प्लस बी यानी कि कौन सा गेट? और गेट भाई, और गेट। अबे क्या चैटिंग चल रही है यार, ये गुस्सा हो गई क्या, तुम बात नहीं कर रही हो? अरे मतलब यार हद है यार, हद है। मतलब कौन सी कौन सी जगह ढूंढते हो यार आस्की करने का, हैं? कैसी कैसी जगह ढूंढते हो? कोई जगह है ये और कोई टाइम है ये? हद ही हो गई है भाई, हद हो गई है। मैंने पबजी में सुना था पबजी में भी चैटिंग होती है, यहाँ पे इधर चैटिंग कर रहे हैं लोग यार। चलो ये क्लियर हुआ, दो बार बार कट गया और गेट आ गया, खत्म। लो बस यही करना था, ट्रुथ टेबल की कोई जरूरत नहीं है, समझ गए? हाँ <clears throat> हाँ, 2020 का सवाल है ये, 2020 का सवाल है, ट्रुथ टेबल से मत करना, ठीक है जी। हाँ, ट्रुथ टेबल की फॉर्म में आंसर गिवन है, ट्रुथ टेबल की फॉर्म में आंसर गिवन है, लेकिन इसको बिना ट्रुथ टेबल के करो। हाँ, और गेट बता दो पहले कौन सा है, फिर हम अपने आप सेलेक्ट कर लेंगे ऑप्शन, ठीक है। गेट बता दो कौन सा है, गेट बता दो कौन सा है। ये इनपुट है और फाइनल आउटपुट को वाई बोल रखा है इन्होंने, फाइनल आउटपुट को इन्होंने वाई बोल रखा है बेटा, क्या बोल रखा है? वाई। चलो अब देखो यहां पे नॉट लगा है तो ए का बार, यहां पे बी का बार, ए का बार, बी का बार, फिर उसका नॉर है ये, ठीक है जी। देखो ध्यान से, ये सिम, ये क्या बना हुआ है उसको समझो। इसके आगे और लगा हुआ है, फिर उसका दोबारा नॉट है, ऐसा है ये, समझ पा रहे हो? ये क्लियर हो रही है बात? ए है, ये बी है, ये बन गया ए बार, ये बन गया बी बार, और ये है वाई। सबसे पहले देखो ए बार बस प्लस बी बार, पहले तो और है इसका, क्या किया हुआ है? और किया हुआ है, फिर उसका नॉट है, ठीक है जी, और के बाद नॉट है। बता दो कौन सा गेट बन रहा है, अरे बता दो कौन सा गेट बन रहा है मेरे भाई। अरे यार चैटिंग बाद में। A bar plus B bar और हो गया, ए और बी बार का और हो गया, फिर उसका नॉट, ठीक है जी, फिर उसका not, A bar plus B bar, फिर उसका नॉट। अब देखो जब दोनों बार अलग अलग लिखे हो प्लस में, तो इनको इकट्ठा करके इकट्ठा करके डॉट में लिखा जा सकता है, De Morgan's theorem. Slide number 75 खोलते हैं। डी मॉर्गन थ्योरम ये कहती है कि अगर प्लस में अलग अलग लिख रखा हो तो डॉट में इकट्ठा लिख सकते हैं, अगर प्लस में इकट्ठा लिख रखा हो तो डॉट में अलग अलग लिख सकते हैं, और अगर प्लस में अलग अलग लिख रखा हो तो डॉट में इकट्ठा लिख सकते हैं। ठीक है जी, तो ये बन गया हमारे पास क्या, अरे मुन्ना भाई क्या बन गया भाई, देखो ए बार प्लस बी बार वो बन गया ए डॉट बी का बार, फिर उसका डबल बार, तो ए डॉट बी बन गया, ये बार बार उड़ गया। एंड गेट, अरे भैया एंड गेट है। अब एंड गेट का ट्रुथ टेबल चेक कर लो कौन सा है, नहीं तो फिर ट्रुथ टेबल बना के चेक कर लो, ऐसा भी कर सकते हो, नहीं तो फिर ट्रुथ टेबल बना के चेक कर लो भाई। एंड गेट में क्या होता है, अब देखो जीरो जीरो का जीरो, ये बात तो सही है, जीरो वन का वन नहीं होता, एंड गेट में नहीं होता, जीरो वन का आंसर वन नहीं होता। बी ऑप्शन चेक करो, जीरो जीरो का वन दे रखा है, यही गलत है, जीरो जीरो का वन दे रखा है, यही गलत है, जीरो जीरो का जीरो, जीरो वन का जीरो, वन जीरो का जीरो, वन वन का वन, यही आंसर है। ये एंड गेट है बेटा। डी ऑप्शन क्या है, एंड गेट है भाई, एंड बन रहा है भाई ये, और नहीं बन रहा, और नहीं बन रहा। किसने कहा ये आ रहा है? ये दिखने में लग रहा है कि अरे ये तो नॉर लगा रखा है तो और होगा सर, ना ना भाई, कतई और नहीं है ये, ये तो एंड है, ये तो एंड है भाई। चलो हाँ भाई, ये बहुत आसान क्वेश्चन है, तीन बार आ चुका है ये क्वेश्चन, 2017, 2006 और 2000 में तीन बार आ चुका है क्वेश्चन। बेहद आसान क्वेश्चन है, बेहद, मतलब मैं बिना पेन चलाए इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकता हूं, पता है, मैं बिना पेन चलाए इसको क्वेश्चन को सॉल्व कर सकता हूं, बिना पेन चलाए, बिना पेन चलाए, सच में। हाँ अरे भैया देखो ना, देखो देखो देखो, ये नॉर है, देखते जाओ, ये नॉर है। अभी अभी मैंने क्या बताया था टीबी स्पेशल की ये नॉट गेट है, क्या आपको दिख रहा है ये नॉट गेट है? और क्या ये भी नॉट गेट है? ये तो नॉट गेट दिखाई रखा है, ये तो नॉट गेट है, ये बताया था मैंने टीबी स्पेशल। और ये नॉर है, नॉर नॉट नॉट। देखो दो, एक इनपुट से दो इनपुट बन रही हैं, एक इनपुट से दो इनपुट बन रही है, नॉट गेट है। दो बार नॉट लिखा है तो वो कैंसिल हो जाता है। मेरे को बात बताओ भाई, दो बार एक के बार का बार कर दें तो ए बार हो जाता है कि नहीं? तो दो बार नॉट लिखा है तो वो उड़ गया, तो बचा क्या? NOR gate, NOR gate is the answer, खत्म।
बोलो भैया, बी फॉर बम्बे आंसर है। अरे भैया मेरे भाई, दो बार नॉट लिखा हुआ है, दो बार नॉट उड़ा दिया है एक दूसरे को, ये दोनों कैंसिल करेंगे एक दूसरे को, तो बचा क्या, नॉर गेट। खत्म करो, आंसर लिखो, टिक। <laughs> वाह, बोलो भैया, ये पूछ रहे हैं आप बायो से हो क्या? अरे भैया मैं physics से हूं, इधर देख लो। वो बायो से है या केमिस्ट्री से है, वो कहीं से भी है, मैं physics से हूं, इधर देखो, इधर देखो यार, मैं physics से हूं, इधर देखो, मेरी तरफ देखो, इधर तो देखो, इधर तो देखो। उसके बायो में, वो बायो से है इस बात की पड़ी है, मैं physics से, उससे कोई कुछ लेना देना नहीं है। ये देख लो अब, ये देख लो, अब गलत मत कर देना, वहीं आके मारूंगा मैं, वहीं आके मारूंगा अगर ये गलत हो गया तो। 2013 का सवाल है। हाँ बच्चे भी लिख रहे हैं मैं भी physics से हूं। अरे भैया हम सब physics से हैं यार, हाँ बायो से भी है, लेकिन अभी समय थोड़ी है यार बायो का, अभी physics का समय है यार। देखो जरा, हाँ ये एंड है, नहीं नैंड है, ये नैंड, ये नैंड है, है ना, कुंडी लगी हुई है आगे, प्लस नॉट, नॉट, ठीक है। तो नैंड को आप लिख सकते हो and plus not, and plus not और फिर नॉट, मतलब दो बार नॉट है। आप देख रहे हो ये एक्चुअल में ये है, ये एंड फिर नॉट फिर दोबारा फिर नॉट, एंड प्लस नॉट और फिर not, and not not cut गए, दो बार नॉट कट गया, क्या बचा, एंड गेट, एंड गेट ये रहा डी ऑप्शन, एंड गेट है बेटा ये। आप देख रहे हो कितनी आसानी से सॉल्व हो रहे हैं क्वेश्चन, बस टीबी स्पेशल, टीबी स्पेशल याद रखो। हाँ ये कह रहे हैं मैं संस्कृति से हूं, मैं पंजाब से हूं, मैं भी पंजाब से हूं भैया, मैं physics से भी हूं, P for physics, P for Punjab, हाँ लेकिन मैं भारतीय हूं, उससे पहले मैं भारतीय हूं भाई, ठीक है जी, हम भारत से हैं, बिल्कुल हम इंडिया से हैं, हम भारत से हैं, और हमारा जो रैंक भी आएगा वो भारत से आएगा, है ना। हाँ चलिए और physics से तो है ही, है ना, physics से है। आ, इससे अच्छा आप ये कह सकते हो हम नीट से हैं, मैं नीट से हूँ। हाँ, अब ये कोई ऐसा मत लिख देना कि मैं जेई से हूँ सर, जेई वाला यहाँ पे क्या कर रहा सर, physics पढ़ने आए हैं सर आपसे, हैं। हाँ चलो, इसके बाद आई थिंक क्वेश्चन है नहीं और, है ना। हाँ तो लास्ट क्वेश्चन है बेटा, लास्ट क्वेश्चन लो। ये अलग टाइप का क्वेश्चन है, इसमें वेव फॉर्म सा बना हुआ है, बताना आपको कौन सा गेट है। लास्ट क्वेश्चन है भाई, लास्ट क्वेश्चन आ गया है ये। हम्म, देख लो जरा, ये ना आपको इनपुट और दो इनपुट के ग्राफ दे रखे हैं और उसका रिजल्टेंट का ग्राफ दे रखा है, ठीक है जी। दो इनपुट के ग्राफ दे रखे हैं और उसका रिजल्टेंट का ग्राफ दे रखा है आपको। ये देखो, ये अब ध्यान से देखना है, शायद इसमें <clears throat> आपको देखने में दिक्कत आएगी कि इनपुट आउटपुट कैसे हैं। मैं आपके सामने इसको थोड़ा सा वो कर देता हूँ, मोटा कर देता हूँ, ठीक है। देखना आपको अभी दिखेगा। ये ए है, दिस इज ए, दिख रहा है? ओके, दूसरा दिखाता हूँ, this is B, this is B, और इनका रिजल्टेंट सी या सी जो मर्जी कह लो, एक्स कह लो, ठीक है जी। अब देखो, देखो भैया इधर देखो भाई, इधर देखो, इधर देखो, इधर देखने का, हाँ देखो देखो देखो, हाँ देखो, इसमें क्या होता है, जीरो और वन होता है। मतलब अगर देखो सिंपल सी बात है, अगर नीचे है तो जीरो, ऊपर है तो वन। अगर वोल्टेज नीचे है, अब इसमें ग्राफ दे रखा है तो ग्राफ में पहचानना बड़ा आसान है, अगर नीचे है तो जीरो, ऊपर है तो वन। बहुत सारे लोगों ने आंसर देना भी शुरू कर दिया, सी ऑप्शन बता रहे हैं वो, कुछ लोग कह रहे हैं और गेट है ये, और एंड गेट के भी, अ, जो है दावेदार आ रहे हैं। तो देखते हैं क्या है ये। देखो सिंपल सी बात, देखो यहाँ पे दोनों नीचे हैं, ए और बी दोनों नीचे हैं, देखो दोनों नीचे हैं, ए भी नीचे बी भी नीचे, तो इसका रिजल्टेंट भी नीचे आ रहा है, जीरो जीरो का रिजल्ट जीरो आ रहा है, ठीक है। इसमें देखो ए ऊपर था, बी नीचे था, फिर भी रिजल्ट नीचे जा रहा है, फिर भी रिजल्ट नीचे जा रहा है। ए वन है, बी जीरो है, फिर भी रिजल्ट जीरो जा रहा है। ए वन है, बी वन है, तो रिजल्ट वन आ रहा है। मुझे वैसे पता तो चल गया कि ये कौन सा गेट है भाई। जीरो जीरो का रिजल्ट जीरो आ रहा है, ठीक है जी, वन जीरो का रिजल्ट जीरो आ रहा है और वन वन का रिजल्ट वन आ रहा है। मुझे पता चल चुका है कौन सा गेट है ये, मुझे पता चल चुका है कौन सा गेट है। क्या आपको पता चल चुका है? <clears throat> हाँ मुझे पता चल चुका है। ये देखो फिर से ये दोनों जीरो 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 आंसर, ये दोनों वन आंसर वन, ये जीरो ये वन और आंसर फिर जीरो।
कौन सा गेट है ये? जीरो वन का आंसर भी जीरो है। कौन सा गेट है ये? एंड गेट है ये। कौन सा गेट है ये? एंड गेट है भाई, एंड गेट है। जी हाँ, टीबी स्पेशल लॉजिक गेट्स में समझ में आया बेटा? एक तो डी मॉर्गन की थ्योरम, एक तो ये चीज कि ये नॉट गेट होते हैं, ये याद रखना, और उसके बाद डी मॉर्गन अंकल की थ्योरम, डी मॉर्गन अंकल की थ्योरम कहाँ गया ये? ए प्लस बी अलग अलग करके डॉट में, डॉट में इकट्ठे हैं तो प्लस करके अलग अलग में, और दो बार बार कर दो तो वही बन जाता है। ठीक है जी, ये चीज़ें अगर आप याद रख लोगे तो आपके गेट के क्वेश्चन होने से कोई नहीं रोक सकता, आपके गेट के क्वेश्चन होने से कोई नहीं रोक सकता, मैं भी नहीं, और इस लेक्चर को ख़त्म होने से कोई नहीं रोक सकता। ग्यारह बज के चालीस मिनट के करीब हो चुके हैं, है ना, तकरीबन साढ़े पाँच घंटे का हमारा लेक्चर रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोगों ने इतना लेक्चर देखा, इतनी घंटे मेरे को झेला, तो उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। मैं जितनी बार भी आपको पढ़ाऊँगा तो कुछ ना कुछ टीवी स्पेशल आपके लिए ज़रूर लेके आऊँगा, ठीक है जी, और आपके लिए आएगा ही आएगा। खैर, ये आपका लास्ट चैप्टर था मेरे हिसाब से, जितना मुझे पता है कि UMMEED का जो आपका कोर्स है, है ना, UMMEED का जो क्रैश कोर्स है यहीं पे समाप्त होता है, ये लास्ट चैप्टर ही था। और ठीक है, तो आप यहाँ तक बने रहे तो उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ध्यान ये रखिएगा कि आपने जितने भी जो है चैप्टर्स देखे हैं या जो भी आपने किया है, तो आपको शॉर्ट नोट्स ज़रूर बनाने हैं भाई। देखो, नोट्स बनाने का समय नहीं है, पहली बात तो ये क्लियर होनी चाहिए। शॉर्ट नोट्स आपको बनाने हैं, ठीक है। अगर इस चैप्टर के अभी नहीं बनाए तो पहले से बने हुए हैं तो अच्छी बात है, ठीक है जी, वो अच्छी बात है, दोबारा नहीं बनाने फिर। और अगर नहीं बने हुए तो फिर बना लो इसी लेक्चर को अभी इसी वक्त, क्योंकि इस वक्त सबसे ज़्यादा याद रहेगा आपको, है ना। वीडियो जैसे ही ख़त्म होगी तो वीडियो के ख़त्म होने के बाद थोड़ा ब्रेक ले लेना, दस पंद्रह मिनट, पानी वानी खाना वाना जो भी खाना है खा लेना, अगर नहीं खाया तो। उसके बाद शॉर्ट नोट्स बनाओ, आधा घंटा आधा पौना घंटा लगेगा, पूरा लेक्चर रिवाइज हो जाएगा, ठीक है। और उस शॉर्ट नोट्स आपके, उससे होगा क्या ना, आपके दिमाग में चीज़ें अरेंज हो जाएंगी लेयर वाइज। मैं सच बताता हूँ, जैसे आपने कभी फोल्डर बनाए हैं कंप्यूटर के अंदर, सॉन्ग का फोल्डर अलग, मूवीज़ का फोल्डर अलग, है ना, स्टडी का फोल्डर अलग बनाए हैं ना ऐसे, बस वैसे ही अपने दिमाग के अंदर भी फोल्डर्स अरेंज करने होते हैं बेटा। आपको कंप्यूटर में चीज़ इजीली मिल जाती है अगर आप वो को फोल्डर वाइज अरेंज हो। जैसे सॉन्ग के फोल्डर में अगर सॉन्ग है तो इजीली मिल जाएंगे, अगर पढ़ाई के फोल्डर में सॉन्ग डाल रखे हैं तो इजीली नहीं मिलेंगे।
वही चीज़ यहाँ पे होती है। शॉर्ट नोट्स बनाने से, चीज़ों को रिवाइज करने से आपके दिमाग में वो लेयर वाइज चीज़ें अरेंज हो जाती हैं। जब वो आपके दिमाग में चीज़ें लेयर वाइज अरेंज हो जाती हैं तो फिर उनको निकालना जब आपको उनकी ज़रूरत है तब वो ईजिली आपके दिमाग में स्ट्राइक करती हैं। नहीं तो आप कहते हो ना कि यार मेरे को चीज़ पढ़ी तो थी मैंने, लेकिन मेरे को स्ट्राइक नहीं करी। पता क्यों? क्योंकि आपके दिमाग में वो फोल्डर वाइज अरेंज नहीं थी, तो स्ट्राइक करेगी नहीं, क्योंकि वो दिमाग के अंदर के अंदर अंदर के अंदर फोल्डर में घुसी हुई है। तो आपको उसको निकालने के लिए आपको रास्ता पता होना चाहिए कि इस फोल्डर से इस फोल्डर में ऐसे ऐसे जाना है। तो उसके लिए रिवीजन बड़ी इंपॉर्टेंट है। फोल्डर वाइज चीज़ें अरेंज करो, है ना। सॉन्ग्स के फोल्डर में सॉन्ग, मूवीज़ के फोल्डर में मूवीज़ और पढ़ाई के फोल्डर में पढ़ाई, तो चीज़ें इजीली मिल जाएंगी भाई। उसके लिए शॉर्ट नोट्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक। एक बात तो ये, और दूसरी बात, ठीक है जी, काफ़ी सारी टिप्स आपको मिलती होंगी और काफ़ी सारी वीडियोस चैनल पे अपलोड हो रही हैं, लेकिन एक बात का ख्याल रखना, जो मेन चीज़ है यार, नीट का पेपर आपका है, कॉन्फिडेंस ज़रूर रखिएगा, कॉन्फिडेंस ज़रूर रखिएगा, कॉन्फिडेंस बेहद आवश्यक है। कई बार क्या होता है, हमारे से शुरू के क्वेश्चन नहीं होंगे, एक दो क्वेश्चन नहीं होंगे, तो हम ना हताश हो जाएंगे, हमारा कॉन्फिडेंस डाउन हो जाएगा। और जैसे ही हमारा कॉन्फिडेंस डाउन हुआ, हमसे बाकी के क्वेश्चन भी थोड़े कम होने लगेंगे। मतलब जो क्वेश्चन हमसे इजीली हो जाना चाहिए था वो भी नहीं होगा। कारण बड़ा स्पष्ट है, बड़ा साफ है कि कॉन्फिडेंस मैटर करता है। तो इसीलिए ये कॉन्फिडेंस आएगा कैसे? पेपर देने से, है ना। Paper, test paper, test paper देने से कॉन्फिडेंस आएगा। टेस्ट पेपर देने से होगा क्या, आपके अंदर ये क्षमता आएगी कि आप सेटबैक्स को झेल पाओगे। अगर आपने टेस्ट पेपर दे रखे होंगे तो आपको पता होगा कि यार एक या दो क्वेश्चन ना होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, अगर आप आगे के क्वेश्चन सही कर दोगे तो सब सही हो जाएगा। लेकिन अगर आपने टेस्ट पेपर की प्रैक्टिस नहीं कर रखी और आपके एक दो क्वेश्चन पहले ही नहीं हुए सपोज करो, तो आप घबरा जाओगे। समझ पा रहे हो? तो इसलिए टेस्ट पेपर की प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो कॉन्फिडेंस उससे आ जाएगा। हाँ, ये बात ज़रूर है कि टेस्ट पेपर करने के लिए आपको पढ़ा तो होना चाहिए। ऐसा नहीं कि मैंने तो कुछ भी नहीं पढ़ा सर, मैंने तो सिर्फ फोर्टी परसेंट सिलेबस पढ़ा है तो मैं टेस्ट पेपर करूँगा, नहीं। फिर आप टेस्ट पेपर मत करो, फिर आप पहले पढ़ाई करो, ठीक है जी। ये उनके लिए है जिन्होंने अच्छी तैयारी कर रखी है, सत्तर अस्सी परसेंट तैयारी कर रखी है, तो आप टेस्ट पेपर दे सकते हो, ठीक है जी। तो कॉन्फिडेंस मेंटेन करके आपको रखना है। बाकी सारी बातें तो फिर आपके साथ जो है वो चलती रहती हैं, होती रहती हैं, ठीक है जी, उसमें आपको कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। तो आज के लिए हम इतना ही रखते हैं, ठीक है जी। बाय बाय, अपना ख्याल रखिएगा और ऑल दी वेरी बेस्ट मेरी तरफ से, ठीक है जी। आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं।
पूरा अपना ध्यान रखिएगा। इस टाइम पे सेहत का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है क्योंकि कुछ ही दिन में पेपर है, तो अगर आप सेहत का ध्यान नहीं रखोगे तो आप उस टाइम पे बीमार पड़ जाओगे जिस टाइम पे आपको बीमार नहीं पड़ना चाहिए। और ये मौसम भी आजकल ऐसा सही चल रहा है भाई, है ना, बड़ा अनप्रडिक्टेबल मौसम है और उसके लिए भी खैर हम ही जिम्मेदार हैं, हम ही ग्लोबल वार्मिंग कर रहे हैं। तो ऑल दी वेरी बेस्ट, अपना ख्याल रखिएगा और पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए, हंसते रहिए और मेहनत करते रहिए। बाय बाय, टेक केयर। मैं तनुज बंसल आपको फिर कभी मिलूंगा। आज के लिए तो बस इतना ही। Bye bye, take care.